Student Indian Succession Act पे directly जाने से पहले मैं चाहूंगी आपको introduce कराऊं कुछ basic topics जो की है Hindu Joint Family, Coparsnery and Partition. One by one मैं आपको overview दूंगी इन तीनों topics का. Let's start with the first topic which is Hindu Joint Family. Right? Okay. Hindu Joint Family. Can anybody tell me layman language में अभी Succession Act को भूल जाओ? Property के भारे में भूल जाओ? ये सोचो, सिर्फ हम जैसे EBS में बढ़ा करते थे ना, अपनी Family के बारे में, अभी हम वो बढ़ रहे हैं. ठीक है? तो अभी Property भूल जाओ, Succession Act भूल जाओ, Coparsnery भूल जाओ, सिर्फ और सिर्फ अभी हम Hindu Joint Family के बारे में बात करते हैं. तो ले मैं लाग जाओ बताओ, बिलकुली, Hindu Joint Family कौन होती है? कोई बता सकता है? माम, family where many members of the family live together, eat together. ठीक है. अच्छा, अलग-अलग family इसके लोग जो है, एक साथ रहें, एक साथ लिफ करें, तो क्या Hindu Joint Family होगी? नो माम. तो इसके लिए क्या जरूरे है? पर्निस्स्ट फॉव बदें, कामन चिस्टर कॉन चीए. ठीक है. पर्सपी कई पर्सड़र जो साथ जो जो एक सपता है? हाइस कोई ये पी है, ठीक है? इस पी की वाइफ होगी, ठीक है? इनके सन होंगे इनके सन होंगे इनकी अगर डॉर्टर होगी ऐसे करके होती है हमारी हिंदू जॉइन फामिली अब ये डॉर्टर कब होगी अगर ये अन्मारिड है क्या ये एक हिंदू जॉइन फामिली है ये इस वाम ठीक देखो कॉमान इंसेस्टर है यह कॉमन है इसी की पिढ़ियां चल रही है ना आगे इसका बेटा फिर इसका पोता तो एक तरीके से क्या है Hindu joint family है क्या है Hindu joint family देखिए अब क्योंकि ये Hindu joint family बनी रहे तो इसमें क्या होना ज़रूरी है दो male person का होना ज़रूरी है राइट देखिए कि अगर ये और सिर्फ ये होते क्या ये Hindu joint family है सिर्फ ये है पी है और इसकी wife है सिर्फ एक male है अभी क्या अभी ये joint family है मैम as long as there is possibility of adding a new member by adoption और by birth ठीक है देखो अभी क्या हो सकता है husband wife है हो सकता है इनको S हो जाए ठीक है तो अभी creation हो सकता है अभी creation हो सकता है Hindu joint family existence में आ सकती है ठीक है as long as ये फिर इनकी wife हो जाएगी फिर इनका son हो जाएगा ठीक है अब देखिए कभी मैने कहा कि common male and sister होता है तब ही joint family होती है अगर P के death हो जाए अगर common male and sister था उसकी death हो जाए जिसे किये तो क्या अभी भी existence में रहेगी Hindu joint family येस माम ठीक है क्यूंकि आप देखिए common and sister ये हो गया तो इसकी family चल रही है ठीक तो Hindu joint family basically क्या है कि एक तो common male and sister हो इसकी wife हो mothers हो और अगर जैसे ये P है ये P है ये alive है लेकिन ये P है ये alive है लेकिन इसके sun की death हो जाती है तो इसकी जो widow होगी ये भी part होगी और ये जो daughter है ये अगर unmarried है तो अपनी father की Hindu joint family का हिस्सा होगी लेकिन अगर इस daughter की शादी हो जाती है तो ये कहाँ चली जाएगी ये हमें generally भी पता है बेटी जो daughter है वो वहाँ की family की member हो जाएगी कहाँ की अपने husband ठीक है लेकिन by chance इसका कोई divorce हो गया desertion कर भी इसके husband नहीं या कुछ भी ऐसे circumstances हुए जिसमें daughter वापिस अपनी family में आ जाती है अन्मारिड वाला सीन तो पहले भी आपको clear हो गया पहले वले act में से ठीक है अभी तक कोई डाउट अगर सिर्फ विडोज है कोई male member नहीं है देखो अभी तक इतना clear है ना वो हम आगे चलेंगे अलग-अलग position देखेंगे जिसमें खाली एक member बच्चा है, male member, जिसमें दो male member बच्चे है, जिसमें खाली females बच्ची है ठीक है? तो उसको हम one by one करके देखेंगे सारे चीजों अभी तक इतना समझाया है Hindu joint family होता क्या है? Yes ma'am ठीक है? Okay, मैं इसको एरेस कर देती हूँ Hindu joint family के बारे में आप लिख सकते हो, अगर आपको इसके defined लिखनी है students तो आप लिख सकते हो, it consists of all male members descendants linearly from a common male ancestor सारे male members जो की एक common male ancestor से आते हैं together with mother, wives, ठीक, widows, unmarried daughters तो ये सब मिलके क्या बनाते हैं? एक Hindu joint family बनाते हैं, ठीक है? अब इतने सारे members हो लेए, क्या ये हमीशा के लिए Hindu joint family का हिस्सा रहेंगे? जैसे कि मैंने आपको बताया, unmarried daughter है, तब तक ही अपने father की जो family है, उसका हिस्सा है लेकिन जैसे ही, जैसे ही इसकी शादी हो जाती है, तो ये अपने husband की family का हिस्सा, husband की Hindu joint family का हिस्सा बन जाएगी, father की Hindu joint family का हिस्सा ये नहीं रहेगी, so इसकी seize हो जाएगी, she ceases to be a member of Hindu joint family, ऐसे ही और कुछ conditions होते हैं, और क्या conditions होते हैं कोई बता सकता है? और कोई conditions? अभी किसकी बात करें, Hindu joint family की? अगर आप Hindu ही नहीं रहे, अगर आप Hindu ही नहीं रहे, अगर आप Hindu ही नहीं रहे, अगर आपने conversion करा लिया किसी और religion में, तो आप Hindu joint family का भी part नहीं रहोगे, ठीक है? इसके बाद आता है कि भाई, आप Hindu नहीं रहे, ये तो हमने देखी है, जैसे ये son है, और ये marriage करा लेता है किसी non-Hindu के साथ है, non-Hindu के साथ चला, शादी कर लेता है, special marriage act के अंदर आ जाता है, तो फिर इसको भी हम उठाके निकाल देंगे family से, ये Hindu joint family का हिस्सा नहीं रहेगा, ठीक है? ये तब हो रहा था जब इसने non-Hindu से शादी करी है, ठीक है? अगर इसने Hindu से ही शादी करी होती, special marriage, तब तो कोई effect नहीं होता, ठीक है? कि इसने non-Hindu से शादी किया, इसने ये effect आ रहा है, ठीक है? और जहां तक बात है, विडियो की अगर उसने remarry कर लिया, तो आप तो यहां की member रही नहीं है, ठीक है? वो husband की family की हो गई है, तो ये पर कुछ conditions होती है, जिससे आपका outster हो जाता है, Hindu joint family से आपको निकाल दिया जाता है, आपको नहीं माना जाता है कि अब से आप खिस्सा नहीं हो, Hindu joint family का, ठीक है? मैं बार-बार बोल रही हूँ, property succession के बारे में सब कुछ बूर रही है, सोचल ला, आपकी छोटी classes में, जो EVS चल रही थी, वो चल रही है, कि हम family के बारे बतड़ रहे हैं, कि family है, और family का हिस्सा कौन-कौन होगा, कौन-कौन नहीं होगा, तो एक ancestor से जितने भी males आ रहे हैं, जितने भी उनकी wife हैं, widow हैं, ठीक है, mothers हैं, unmarried daughters हैं, पूरे परिवार, वो एक Hindu join family होगा, और उस Hindu join family में से, हम किसी को भी निकाल सकते हैं, जैसे कईयों की तो automatically seize हो जाती है, जैसे unmarried daughter ने marry कर ली, तो seize हो गई, दूसरी बात conversion कर लीगा, किसी भी member ने, किसी दूसरे धर्म के अंदर, तो आप वो Hindu ही निडा, तो Hindu join family का भी partner नहीं रहेगा, या फिर किसी भी member ने, किसी non-Hindu से शादी कर ली, तो वो भी seize हो जाएगा, उसकी membership भी seize हो जाएगी, in Hindu join family, ठीक है, अब बात आती है, ये तो Hindu join family, ठीक, अब ये Hindu join family, कब तक existence में रहेगी, कब तक existence में रहेगी, कर दो जाएगी, अब एग्जिस्टेंस और continuous की बात करते हैं, जैसे कि अभी आपने भी बोला कि माम, अगर एक member, male member है जाएगा, या फिर एक female member है जाएगी, या फिर all males अगर है जाएगी, या फिर all females अगर है जाएगी, देखें, इन सब का न, एक ही जवाब, ठीक है, की भाई, creation को देखें, creation क्या देखेंगे, फॉर से अगर ये female है, तो हो सकता है, इसके husband के death से पहले, ये pregnant हो, इसकी husband से पहले, ये pregnant हो, ठीक है, तो भई, आगे जो है family बढ़ जाएगी, तो फिर continuance हो जाएगी, Hindu joint family की, ठीक है, या फिर adoption से भी हो सकता है, ठीक है, सारे male members रह गए, हो सकता है, कि ये शादी कर लें, और फिर जो आगे है, इनके children हो जाए, all females है, तो females की capacity चेक करेंगे, that whether वो birth भी दे सकती है, child को, या adopt भी कर सकती है, males को, family में males आजाएगे, जब तक इनके पास power है, कि family में किसी male को ला सकती है, तब तक ये जो है, existence और continuance रहेगी, Hindu joint family की, ठीक है, कोई female है, इसके पास capacity है, family के अंदर, किसी male को लाने की, by birth, ठीक है, by birth, फॉर से अगर ये pregnant थी, या फिर कोई एकी female बची है, तो इसने adoption कर लिया, by adoption, तो it depends, कि whether इनके पास capacity है, family के अंदर, Hindu male लाने की, या नहीं ला सकती, generations आगे बढ़ाने की capacity है, या नहीं है, ठीक है, तो वो depend कर सकता है, ऐसे तो male भी आगे बढ़ा सकता है, family को, और अगर सारी females रह गई, तब भी उनके पास capacity है, हो सकता है, वो pregnant हो, हो सकता है, वो child को birth दे दे, हो सकता है, वो adoption कर ले, ऐसे करके, कि वो किसी male को ला सकती है, family में, और फिर family उससे आगे भड़ेगी, तो वो ये बात होती है, existence and continuance of Hindu joint family की, अब कभी भी confuse मत हो, अगर इस से related कोई भी question है, तो आप chart में लिख दो, you can write it in the chart itself, ठीक है, अभी तो अगर ने, property की बात ही नहीं करी, हमने समझा हिंदू undivided, जो joint family होती है, वो क्या होती है, ठीक है, जो joint family क्या होती है, और उसके बाद हमने देखा, कि अगर male रह जाएगा, ठीक है, देखिए अगर ये daughter है, इनकी family में, unmarried daughter है, unmarried daughter है, और father है, तो अगर unmarried daughter भी है न, अगर ये किसी child को adopt भी कर ले, child को adopt भी कर ले, तो वो father की family का ही, हिस्सा माना जाते है, ठीक है, according to Hindu joint family, अगर ये unmarried है, और ये single mother है, और ये bachelor है, तो adopt कर सकती है न child, अगर ये child को adopt करेगी न, तो माना जाएगा, ये father की family का ही member है, ठीक है, अब देखो, अब ये जो topics है, इसमें जादा logic मत लगा, जो rule है, वो है, अगर आप ये सोचने में बैठोगे, क्यों है, क्या है, क्या relevance है इस बात का, तो कोई logic नी हुआ, तो आपको चीजें और confusing होती रहेंगी, तो जो rules है, आप उसी के according चलो, हिंदू undivided family में यही रूल है, कि यह यह members होंगे, और कब-कब इनकी सीज हो जाती है membership, वो एक concept है, और एक concept जो मैंना आपको अभी पढ़ाया है, कि सारी females रहे गई, तब भी continuation हो सकती है, हिंदू undivided family की, जब तक उन females के पास capacity है, कि वो बर्थ दे दे या फिर किसी male member को family में ला सके, तब तक वो continue हो सकती है, या फिर अगर दो male members है, तब भी capacity है कि भाई वो शादी कर लें, और फिर आगे उनकी जो Hindu undivided family वो चलती है, तो it depends, ठीक है, उसकी continuous depends करती है, capacity of the females, तो यह बहुत ही simple सा concept है, ठीक है, I hope यह आपको समझाया होगा, Hindu undivided family, ठीक है, लिकिन देखिए, पहले के concept है, अब इतना सब कुछ clear है, आगे point में चलू, इतना clear है, ओके लिखिये चाट में, पहले क्या होता था, Hindu undivided family, Hindu joint family जो हम बोलते थे न, वो हम कहते थे, यह लोग food भी एक साथ खाते हैं, यह लोग worship भी एक साथ करते हैं, इनकी estate भी एक साथ ही है, तो यह एक Hindu, Hindu joint family, family है, लेकिन अभी अगर आप देखो, तो हो सकता है, वो लोग food एक साथ ना खाते हों, worship एक साथ ना करते हों, लेकिन उनकी estate एक साथ है, ठीक है, तो यानि की वो Hindu joint family ही है, ठीक है, या फिर, या फिर, Hindu joint family तो थी, जैसे यह father है, इनके son है, लेगा है, यह जो है, यह है, गोवा चले गए, यह वही रहते हैं, वही रहते हैं, वही खाते हैं, वही worship करते हैं, यह भी अलग, यह भी गोवा रहते हैं, वही food खाते हैं, वही worship करते हैं, ठीक है, तो बताएए, क्या अभी हिंदु जॉइन फैमली है लिखिये जाट में यस और नो बताईए क्या ये हिंदु जॉइन फैमली है प्लीज रिस्पॉण फास्ट अभी बस्टि जॉइन है क्या भी बी अट प्रेजट हाँ इनकी एस्टेट जॉइन फैमली है तो आइ तिंग यस दे बी कंसड़ेअज जॉइन फैमली ठीक है इनकी जश्ट बिकाउज अब ये अलग रहते हैं अलग वस्चिप करते हैं अलग food मैंने आपको पहले के concept में क्या था कि भाई माना जाता था कि लोग जो आपने देखा भी होगा अब तो बहुत कम ऐसी joint families पर आप देख सकते हैं अभी भी कुछ ऐसी joint family है जो एक साथ रहते हैं एक साथ food खाते हैं एक साथ worship होती है बिल्कुल ही joint family देखियोंगी अभी भी होती है अब इसका मतलब यह नहीं है कि अगर यह अलग-अलग रह रहे हैं अलग-अलग worship करे हैं तो हम presume कर ले कि यह Hindu joint family नहीं रही है हम इनको प्रिजूम करेंगे कि भाई यह Hindu joint family ही है unless the contrary to this is proved ठीक है चाहिए अलग रह रहे हैं चाहिए अलग worship कर रहे हैं हम इनको Hindu joint family ह नहीं मानेंगे unless इसका contrary proof हो जाता है ठीक है जरूरी नहीं है तीन essential conditions fulfill हो ठीक है इतनी सी बात clear है okay लिखो आगे चलते है ठीक है तो this was all about Hindu joint family जो आपको पढ़ना है आपको पहले पढ़ना है कि इसके members कौन-कौन होते हैं ठीक है members कौन-कौन होते है membership seas कब होती है membership seas कब होती है और Hindu joint family के existence and continuance के बारे में भी देखना है कि अगर females बची है लेकिन हमके पास capacity है किसी male को family में ले आने की तो आगे चल सकता है अगर दो males है तो भी आगे family भढ़ सकती है ठीक है तो capacity को देखते हुए हम आगे पता चलाएंगे कि continuance रहेगी या अभी existence में है Hindu joint family या नहीं है ठीक है और at the end हमने ये तीनों वाला concept देखा कि food, worship और estate तीनों में से अगर estate भी है ना उनके पास तो माना जाएगा कि भाई at least वो एक Hindu joint family है ठीक है although जब इनका partition हो जाता है state का तब अलग circumstances हो जाते हैं अलग situations हो जाती है बट अभी हम partition के बारे में नहीं बढ़ रहे हैं ठीक है इतनी सी बात clear है चार्ट बॉक्स में लिखा ओके फिर चलते हम आगे देखो अभी तक तो हमने Hindu joint family पढ़ी थी बस मैंने आपको family के बारे में बता है एक Hindu joint जो joint family में रहते हैं उसके members कौन-कौन होते हैं ठीक है joint family कब तक मानी जाती है existence में है कब तक मानी जाती है ठीक है या फिर किसी member को family से निकाल के बाहर कब fact दिया जाता है वो मैंने आपको बताया है अब उस concept को भूल जाओ उस Hindu joint family के concept को अलग रखो अब आते हैं co-personary जो मारे second topic था ठीक है अब देखिए Hindu joint family की जब मैं बात करूँगी तब मैंने कहा property की मैं बात नहीं कर रही पर जहां जहां मैं co-personary की बात करें हूँ that means I am talking about the property ठीक है I am talking about the property as well ठीक है को पार्सनरी देखिए अभी भी succession को अपने दिमाग से अलग रखो सिर्फ और सिर्फ प्रॉपर्टी बोला है मैंने यह नहीं बोला succession मैं आपको succession की बात करें सिर्फ मैंने कहा जहां मैं co-personary की बात करें हूँ अब मैं property की बात करें हूँ लेकिन इस्टे भेले मैं इस आपको family का concept समझा रही थी property नहीं बता करें लेकिन जब-जब मैं co-personary की बात करूंगी that means तब तक मैं property की बात करें हूँ ठीक है, अब कोई पार्सनरी बेसे के लिए होते है कोई बता सकता है, लेवैन लांगुज में गताईये बिल्कॉल, हम लोग के लांगुज में नहीं जा रहे हैं मैम इसके अलगुज में अजे आपकी रीपीट कीजिए और से लाओडली it consists only sons or male members but after 2005 daughters are also included in Kupar देखिए Hindu joint family जो हमने पढ़ा वो बहुत broad concept था, वो सकते है father हो, inke son हो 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 ये सारे जितनी भी पीडियां है इस सारी है Hindu joint family है ना लेकिन coparsnery एक narrow concept है इससे बहुत narrow है coparsnery सिर्फ इनके चार generations पी खतम हो जाता ठीक है लेकिन Hindu joint family बहुत ही broad concept है, पहला difference तो यही हो गया, ठीक है वो जो हमने Hindu joint family बताया था ना, उसमें कोई limit नहीं है कितने भी generation तक members आप हमार साथ रहो आप joint ही हो, लेकिन यह जो coparsnery है ना यहाँ पे four generations rule है यहाँ पे four generation rule है अब देखिए yes, हर्षना ने जो बोला, बिल्कुल सही बोला coparsners, पहले property के बारे में बात करते coparsnery जब भी भी बोलू, that means property तो उसमें सर्फ sons का अधिकार होता था, लेकिन 2005 के बाद इसमें daughters का भी अधिकार है तो coparsners, अब daughters भी है 2000 के बाद ठीक है, पहली बात तो यही थी अब यह जब यह four generation rule है, तो कहां तक होगा जैसे यह कोई father है, तो इनका बेटा, पोता और परपोता, कितनी generations हो गई, one, two, three, four, ठीक है, यह चार generations हो गई, तो देखिए, यहां तक यह coparsners है, लेकिन इसका क्योंकि यह fifth generation है, तो यह coparsner नहीं है, यह इसमें, यह coparsner कब बनेगा, जब f की death हो जाएगी, ठीक है, फिर counting यहां से start होगी, देखिए, मैं इसका आपको example देते हूँ, इतना आपको समझा है, four generation rule है यह, और four generation को आप count कहां से करोगे हमेशा, जो first alive है न, वहां से आप हमेशा इसे count करोगे, इससे पहले मैं आपको बहुत सारे examples अब आपको समझाऊंगी, confuse मत होना, ठीक है, जो मैंने आपको बोला न, जो चार जनरेशन तक हमारे co-partners हैं तो अब बताएए, को पार्सनर ही कहां तक है, को पार्सनर कहां तक है, अब टू ट्रिपल एस, ठीक, क्यूं, क्यूंकि यह हो गया, first generation, second generation, third generation, और four generation, ठीक है, अब यह जो person है, अगर इसको four generations के अंदर आना है, तो वो कब आएगा, तो वो कब आएगा, when f dies, अगर बीच में से s की death हो जाती है, इसकी death हो जाती है, तो क्या ही यह आजाएगा, no, क्यूंकि generation has to be consecutively, four generations consecutively, ठीक, अब हर्षना बताएगी, इसी example के अंदर मैं आपको बताती हूं, दिखिए यह भी death हो गई, इसकी भी death हो गई हर्षना, और इसकी भी death हो गई, F और SS बच्चे हैं, और मैंने आपको कहता, चार generation आती हूं, तो बताएए, generations count कीजिए, कौन-कौन सी बच्च गई हमारे पास, कौन-कौन आ जाएगा को पार्षन दरीगा, मैं, तो भी S and triple S ही होएंगी, ना, यानि कि यहां तक रहेगा, येस मैं, S Q हैं? मैं, जो यानि ने बोला, consecutive होना चाहिए, उसलिए, चीक है, देखे, जबी भी हम count करेंगे न, generations को, तो हम वहीं से count करेंगे, जहां से first member जो है, वह alive है, जैसी ये father alive है, तो first generation हम इधर से ही count करेंगे, और beach में, इनकी death हो गई है, लेकिन इनकी death हो गई है, का ये मतलब नहीं है, कि beach में आ रहे हैं न, ये, तो हम इनको count नहीं करेंगे, तो one, two, three, four, तो अभी तो ये नहीं आ सकता, लेकिन कभी अगर ऐसा हो जाए, लेकिन, लेकिन कभी अगर ऐसा हो जाए, कि death हो जाए, तो आप बताइए, कहां तक generations आए, कहां से count करोगे, मैं double S से लेकर 5S, ठीक है, तो देखिए, मैंने आपको कहाता है, first alive है, इनसे उपर तो कोई alive ही नहीं है न, तो इसलिए ये दोनों count नहीं हो रहे, otherwise अगर इनके उपर कोई alive होता, ठीक है, तो वहाँ से start होती है, और बीच में फिर हम इनको भी count करते हैं, बट अभी कोई उपर alive नहीं है, तो first alive member यहीं है, तो इससे count करेंगे, one, two, three, and four, ठीक है, तो ये हमारा four generation rule होता है, इतनी सी बात समझ आई, और हम count कहां से करेंगे, जो first alive member होगा, वहाँ से count करेंगे, बीच में अगर कोई हमारे diseased है, उनको भी हम count करेंगे, क्योंकि वो in between आ रहे, कहां से, जहां से alive, alive जो हमारा member है, वो था, I hope example से आपको समझ आ गया हो, लेकिन देखिए, अगर कभी ऐसा हो, कि इसकी भी death हो जाती है, इसकी भी death हो जाती है, इसकी भी death हो जाती है, तो generations कहां से count करो गया, हर्षना आप बताओगे, मैं SS and SSS से, पर F तो alive है, तो F, S, SSS and SSS, इनकी दो death हो गई है, situation जिस पर मैंने bracket लगा दी है, ना, bracket का मतलब है, उनकी death हो गई, तो कहां से count करो गया, आप generations, क्या ये आएगा generation में, या नहीं आएगा, बताइए हर्षना, देखें, मैंने आपको कहा था, कि जब भी भी आप, ठीक है, देखें, मैंने आपको कहा था, जब भी आप count करोगे, तो first alive जो person है, उससे count करोगे, और अगर in between इसके बाद आ रहे है को disease person, तो उसको भी आप count करोगे, अब देखिए, ये चार generations में आ रहे हैं, और तो कोई coparsners है नहीं, ये भी नहीं रहे, ये भी नहीं रहे, तो अब क्या होगा इस case में, F जो है, वो अकेले ही soul owner बन जाएंगे, और coparsner ही हमारी इधर खतम हो जाएगी, ठीक है, coparsner ही हमारी क्यों खतम हो गई, क्योंकि second generation, third generation, fourth generation, तीन में से कोई नहीं रहा, सिर्फ और सिर्फ फादर रहे हैं, और add भी नहीं हो सकते कोई, क्योंकि father alive है, उसके बाद जो disease है, उसको भी हम count करते हैं, तो कोई add भी नहीं हो सकता अभी तो, अब father की death होगी, फिर यहां से और generations जो हैं, वो होगी, हाना, बट अभी के लिए और कोई नहीं है, father है, soul owner है, मैंने आपको कहा था, जब भी मैं को पार्सनरी की बात करी हूँ, that means मैं प्रॉपर्टी की बात कर रही हूँ, तो यह soul owner हो जाएंगे प्रॉपर्टी के, और को पार्सनरी जो है, वो end हो जाती है, अगर हम इस example की बात करेंदे, ठीक है, इतनी स effect है कि ये soul owner हो जाएंगे, soul owner हो जाएंगे, यानि कि ये बता रहा है, rule of survivorship को ये दर्शार है ठीक है, ये कि rule और survivorship में भी अब changes हो गए है, ठीक है, बट ये पहले का role model है ठीक है, आपको ये समझना होगा कि जैसे कि मैंने आपको बताया कि जब तक पहला बंदा alive है, आप वही से first generation count करोगे और दूसरी जो diseased है, उनको भी आपको count करना पड़ेगा, तो इस situation में और कोई तो add ही नहीं हो सकता आगे, अब ये भी नहीं बचे, ये भी नहीं बचे, ये भी नहीं बचे, और property है है ना, चारी co-parsners थे किसी property के, अब सिर्फ तीनों के death हो गई, सिर्फ यहीं बचे, तो ये soul owner हो जाते थे property के, और co-parsnery जो है, वो end हो जाती थी, effect तो यही हुआ कि ये सारी property आ गई, फादर के पार्सनरी के हिसाब से, अभी हम succession का नहीं देख रहे है ठीक है, co-parsnery के हिसाब से, अभी ये point लेके चलो ये चारो में बटवारा होना था तीन मर गए, तो जो एक जो बचा है उसको फायदा हो गया, सारी property का soul owner हो गए वो, क्योंकि co-parsnery खतम हो गए, बाकी तीनो जनरेशन्स खतम हो गए, ठीक है इतनी सी पार्स Can we say के as long as F is alive, ये जो SSSS है he cannot claim partition वो co-parsner ही नहीं है तो partition कैसे claim करेगा क्योंकि जब तक F जिंदा है तब तक नहीं करेगा क्योंकि वो co-parsner ही नहीं है, उसका तो कोई रोल ही नहीं है अब ठीक है, अगर वो co-parsner होता है देखो अभी partition की बात नहीं है जब हम partition करेंगे तब वो मैं आपको आगे पढ़ाऊंगी ठीक है, कौन मांग सकता है कौन-कौन entitled है, कौन नहीं पूछा तो मैंने बता दिया कि जो co-parsners है, सिर्फ और सिर्फ वही partition claim कर सकते है यह जिन्दा होता तो यह partition claim कर सकता था यह कर सकता था क्योंकि यह co-parsners है ठीक है, अब partnership को हटा दीजिए भूल जाए यह rule था यह क्या था? rule था, rule क्या था को parsnery के अंदर? rule of survivorship था, कि जो survive करेगा property उसको मिलेगी, अगर s survive कर जाता, तो f और s को property मिलती, ss और ॥ुपल s की death हो गई थी, है ना? rule of survivorship चलता था, survivorship का मतलब समझे है? जो survive करेगा property उसको मिलेगी कैसे? rule of survivorship का मतलब यह है students, इसको भी मैं थोड़ा ही raise कर लेती हूँ जैसे हमने इस लेवल एक्जामबल में देखा father survive कर गए, father को मिल गई property, बाकी सारे survive कर गए होते, उचारों में बढ़ती property, है ना? अद देखे, क्या हुआ ना? father की death हो गई, तो यह है, यह है, यह है अब first generation, second generation third generation, fourth generation में अब यह आ गए, ठीक है? तो as long as आप survive करोगे, तब तक आपका right है, तब तक आपको partner हो, जैसे ही आपकी death हो गई, property पे आपका right ही, आप देखे, चार generations यह है इनके अंदर बीच में third वाले की death हो गई, फिर भी कोई add तो हो नहीं सकता क्योंकि हम गिनेंगे तो इससे first alive सही, अब add हो नहीं सकता, अब इनकी death आ गई, तो जो तीन, जो survive कर गए, उनके अंदर बटवारा हो जाएगा property का, ठीक है? तो rule of survivorship है, rule of survivorship लेकिन लेकिन क्या हुआ कि अब, अब क्या हुआ इस rule of survivorship को coparsnery से हटा दिया, ठीक है? भाई, coparsnery में तो यही देखा गया था ना, कि जो triple S है, अगर इसके death हो गई, तो गया इसका हिस्सा इसको कुछ नहीं मिलेगा, अब जो आगे इसके बेटे हैं ठीक है, उनको क्या मिलेगा, इसकी wife हो सकता है, इसकी wife हो, उनको क्या मिलेगा? तो इसलिए, यह कहा, कि भाई, जो बीच में से जो member की, किसी के death हो रही है, अगर बीच में से किसी member की death हो रही है, तो यहाँ पे rule of survivorship को हटा के, कहा, कि Indian succession के हिसाब से, जो है, उसका हिस्सा आगे dispose होगा, अगर यह third member है, मैंने आपको कहा, कि rule of survivorship पहले चलता था, कि अब यह तीसरे वाले को कुछ नहीं मिलेगा, इस, इन तीनों में बट जाएगा, तो इसके हिस्से का क्या, गया loss होगा, लेकिन एक amendment हुई, तो इस rule of survivorship को भी हटा दिया, और कहा कि इसका हिस्सा अब जो है, वो succession के हिसाब से जाएगा, अब मैं succession को नहीं बता रही, बट rule of survivorship के बारे में आपको बताना ज़रूरी था, कि को पार्सनरी में पहले ऐसा चलता था, जो survive करेगा, उसे property मिलेगी, जो मर गया, मर गया, उसकी को हिस्सेदारी नहीं है property में, ठीक है, लेकिन बाद में ऐसा हुआ, इस चीज को हटा दिया और कहा, कि जिसकी death हो गई है, उसका जो हिस्सा है, वो succession के हिसाब से आगे dispose होगा, ठीक है, इतनी सी बात है इसके अंदर, clear है, ओक्के लिख दो चाट बोक्स में, आगे चलते हैं फिर, तेखो, students, मैं बार-बार repeat करें, topics को आप जितना mix करोगे, उतनी चीज़े complex हों, just understand the rules, आज की lecture की हिसाब से आप अपने bullets बनाईए, read it, आपको सब कुछ clear होगा, ठीक है, ओक क्या आगे है, वैसे सारे students का, clear होगा, को पार्सनरी, मैंने आपको बता ही, चार जेनरेशन तक होती है, कौन-कौन होता है, 2000 के बार, daughters भी आने लोगी, अब हम देखते हैं, essentials क्या होते हैं, essential characteristics क्या है, को पार्सनरी की, देखे, सबसे पहली बात तो, कि existence होनी चाहिए, किसी property की, मैंने आपको कहा था, को पार्सनरी की बात, हम तब ही करेंगे, जब property होगी, तो जबी भी मैं को पार्सनरी बोल रही हूँ, that means property, तो property कौन सी, ancestral property, की क्या है, एक होती है, ancestral property, और एक होती है, self-acquired property, ठीक है, तो self-acquired property नहीं, यहाँ पर हम ancestral property की बात करेंगे, जो पीडियों से आ रही है, दादा, पर दादा, से चली वी आ रही है, तो उसमें को पार्सनर्स होते हैं, तो ऐसी ancestral property की existence होनी चाहिए, पहली बात तो तभी को पार्सनरी आएगी, जब आपके बस property नहीं है, तो पार्सनरी का क्या करना है, इससे धारों का क्या करेंगे, जब property नहीं है, इट्स लाइक पेट्रोल है कार नहीं है ना तो प्रॉपर्टी होनी चाहिए तब ही को पार्शनरी वाली बात हाएगी तो पॉइंट नमबर वान इस खिर दूसरी बात मैंने आपको कहा था कि मैंने आपको कहा था कि बहुत सारे जो है इस में को पार्शनर्स कौन कौन है तो प्रॉपर्टी का पार्टीशन सिर्फ यह चार लोग ही डिमांड कर सकते हैं ठीक है क्लेम कर सकते हैं ел सकते हैं थिक घृचिए एसा नहीं कि यह चारत शानकि बोले पार्टीशन गरो क्यों भाई क्या लेना डेना बेगानी शादी में अब्दुल् Metro तुम अपना तुम जाओ ना को कार्सनर भी नहीं हो तुमें क्या करना तो राइट आफ पार्टीशन City को को पार्सनर ही क्लेम कर सकते हैं सेकिंड करेक्टरिस्टिक यही है तीसरी करेक्टरिस्टिक वही जो आपको याद करने की भी जुरत निये कि 2005 के अमेंडमेंट के बाद जो डॉटर्टर है उसको भी को पार्सनर्शिप बना दिया गया उससे पहले नहीं होती थी फॉर्थ जो है फॉर्थ वही है कि फॉर गैनरेशन रूल होगा को पार्सनरी में फिफ्थ जो है वो यही है कि को पार्सनर्श जो है प्रॉपर्टी का चारो का हिस्सा है तो चारो कलेक्टिव इंजॉयमेंट करेंगे जब तक पार्टिशन नहीं होता चारो का हिस्सा है चार फिर आजाता है rule of survivorship जो मैंने आपको बहुत अच्छे से explain किया students क्योंकि important है कि जो survive करेगा उसका हिसाब लेकिन इसमें कुछ changes किये गए इसमें कहा कि भाई ये rule of survivorship है ये अब खतम हो गया है अब जो person disease है जो उसका हिस्सा है वो succession के हिसाब से जाएगा ठीक है तो पहले rule of survivorship था लेकिन rule of survivorship को खतम कर दिया और कहा कि succession act के हिसाब से हिस्सा जाएगा अगर कोई person की death हो गई है ठीक है उसका हिस्सा है उसका अपना हिस्सा है ठीक है वो सिर्फ इस वज़े से खतम नहीं हो जाएगी कि उसकी death हो गई पहले तो हो जाता था ऐसा लेक उसका हिस्सा succession के हिसाब से हम बांट है ठीक है अगर करें कि एक person का बर्त होता है joint family के अंदर joint family के अंदर जैसे एक person का birth होता है उसका interest आजाता है ठीक है इस चीज को मैं आपको यहां नहीं लिख रही हूँ इस चीज को मैं आगे explain करूगी जब मैं आपको मिताक्ष्रा और दया भागा पढ़ाऊंगी तीक है अब ये जो है ये जो sun है ये जो sun है ये जो sun है ये चार generations तक है ये partition claim कर सकते हैं ठीक है अब मैंने SS लिखा इसका मतलब यह नहीं है कि daughters involved नहीं है ये सिर्फ मैंने आपको generations उखाने के लिए किया है 2005 के amendment के बाद daughters भी co-partners है ठीक है अब ये चारो हिस्तदार है तो ये इस property का collective enjoyment करेंगे ठीक है अब rule of survivorship हट किया है यानि कि अगर SS की अगर death हो गई है तो इसका हिस्सा जो है इसी का रहेगा अगर ये will करके गया है तो या तो succession के हिसाब से चला जाएगा otherwise पहले ऐसा था कि ये मर गया तो इसका हिस्सा भी खताम तीन में बटवारा कर लेगी चार की जगा ठीक है लेकिन अब ऐसा नहीं है चार है को पार्सनर तो ये मर भी गया है तो चार ही हिस्से बटेंगे लेकिन तो इसका हिस्सा है ये मर गया है तो इसकी will के हिसाब से इसकी succession के हिसाब से डिस्पोज आफ कर देंगे इतनी सी बात क्लियर है स्टुडेंट्स ओके लिखिये चैट में कि कुछ भी टेकनिकल नहीं है जब तक आप succession को अपने दिमाग से बहार रखोगे सब कुछ सिंपल है हिंदु जॉइंट फैमिली अलग है वो पीडियों दर्पेडियों चले जा रहे एक साथ रहे खा रहे हैं वर्शिप करें अगर नहीं बगार कर रहे हैं एक साथ उनकेस्ट चारी तब लेकिन कोई पोर्सन सीज डू बी हिंदू हो जाता है या फिर उन्मारिदट डॉट्टर मारेज पर लेती है या फिर जो है कोई पोर्सन नौन हिंदू से शादी कर लिए तो उठाकर हम उसे जॉइन फामिली से बाहर फेंटे कि वो है अलग पूस है यह है कि हमारी कोई पूर्वजो की प्रॉपर्टी है तो अब जो हमारी चार जेनरेशन है पहली कोपार्सनर्स वो है उनको बटवारा ढल दिया जाएगा थीक है चार जो हमारी पीडिया है वही उसकी को पार्सनर से अगर किसी कि डेता गोई है तो अगली जनरेशन को भी हमको पार्सनर बना ले लेकिन सारी बात आपको समझ आ गो अब यह जो चार PD की जनरेशन हैं सिर्फ यहीं पार्टिशन क्लेम कर सकती हैं, अदर दन दार्ट जो नीचे मैंने आपको यह बनाए हैं, जो कि को पार्टिशन क्लेम नहीं कर सकते हैं, इतनी सी बात क्लियर हैं, और पहले जो था, गुल अफ सर्वाइवर्शिप चलता था, कि चार जनरेशन हैं, एक जनरेशन नहीं रही, तो इसका हिस्सा जो है, उड़ा दो, अब जो प्रॉपर्टी है, तीन हिस्सों में बाटी जाएगी, लेकिन अब ऐसा नहीं होता, सर्वाइवर्शिप का कॉंसेप्ट हटा दिया गया है, और कहा कि चार हिस्सों में बाटो, जो मर गया है, उसका हिस्सा जो है, उसकी विल या सक्सेशन की हिसाब से कर देंगे, ठीक है, इतनी सी बात क्लियर, इतनी सी बात क्लियर, ठीक है, स्टुडेंस में कोशिश करूँगी, असान से असान भाष्णा में आपको समझाने की, ठीक है, क्योंकि बहुत थोड़ा सा कॉंप्लिकेटिड टॉपिक है, आगे को, बट अभी ये समझ जाओगे ना, बेस क्लियर हो जाएगा, तो आपको बहुत असानी हो अब मैंने आपको कहा, चार जनरेशन है, ठीक है, तो चारो जनरेशन का बटवारा न, एक साथ नहीं हो जाएगा, दो जनरेशन का होगा, अट अ टाइम, फर्स है, ये कोई फादर है, इनके बेटे हैं, इनके आग फादर बेटे हैं, फिर से बनाती हूँ है, डाइग्राम थोड़ा होच-पोच हो गया है, तो ये हो गई पहली जनरेशन, ये हो गई दूसरी जनरेशन, ये हो गई तीसरी जनरेशन, ठीक है, अब ये नहीं है, कि बटवारा होगा, तो तीनो जनरेशन को बराबर-बराबर मिल जाएगा, या एक साथ पाट देंगे, एक ही प्रॉपर्टी उठा के उसके तीन इससे अगर यह नहीं पहले उपर की दो जनरेशन में होगा और फिर नीचे की जनरेशन में कैसे जैसे कि यह कोई प्रॉपर्टी है co-partners तो ये भी है चार generation तक होते हैं यह दूसरी generation हो गई यह फादर के तीन बेटे हैं तो यह दूसरी generation हो गई अब इनके बेटों के बेटे हैं तीसरी generation हो गई तो although ये भी co-partners है लेकिन जब इस property का बटवारा होगा दो-दो generations का होगा जैसे ये father है, इन्होंने property के 4 हिससे गढ़ी, 1, 2, 3, और 4, ठीक है, अब 2 generation थी है, 2 generation के बीच में एक time पर बटवारा होगा, ठीक है, तो इनका बटवारा हो गया, इसके बाद एक अपनी family इनकी अलग-अलग होगी, देखिए, इसकी family ये अलग जा रही है, अब देखिए, 2 generation के बीच में एक time पर बटवारा होगा, father ने अपनी property के 4 हिससे करे, 1, 2, 3, 4, 2 generation के बीच में खतम, अब S2 के पास अपना हिससे है, S3 के पास अपना हिससे है, S1 के पास अपना हिससे है, तो S2 का further ये अपनी 2 generation के बीच में हो जाएगा, S2 अपनी property के 3 हिससे क इखुद रखेगा, एक अपने इस बेटे को देगा, एक अपने इस बेटे को देगा. फर्दर देखो, दो जनरेशन में हो गई बत्वारा एक ये जनरेशन हो गई, इस सेकन्न जनरेशन हो गई. अब फर्दर क्या होगा, फर्दर अगर एक को अपना बटवारा करना है, यह पहली जनरेशन हो गई, इसकी दूसरी जनरेशन कौन होगी, इसके बच्चे, तो अगर इसके दो बच्चे हैं, वन और टू, तो यह अपनी प्रॉपर्टी के तीन हिस्से कर देगा, एक खुद, देदी, दूसरी जनरेशन को भी देदी, तीसरी जनरेशन को भी देदी, चौती, बहुत कन्फीजन हो जाएगा, तो सिंपल सा रख़ा है, की भाई, को पार्सनर यानि की प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी होगी, दो जनरेशन के बीच में, एक टाइम पे, दो दो जनरेशन के बीच में बाठी जाएगी I hope यह बहुत easy clear हो गया होगा clear okay लिखिये चाट में आगे चलते हैं कि बहुत असानी से समझ आया अब देखिए मैंने कहा कि मिताक्ष्रा जब हमने Hindu मैंज़ा के Hindu law start किया था मैंने आपको दो तरीके के schools बताये थे देखिए जो कोपार्स्नरी का concept है न यह सिर्फ मिताक्ष्रा में है यह दाया भागा में नहीं है ठीक है सिर्फ और सिर्फ मिताक्ष्रा में है कि मिताक्ष्रा में क्या है जैसे ही किसी person का birth होता है वैसे ही वो कोपार्स्नर बन जाता है छीक है लेकिन इसमें क्या हो रहा है इसमें father ही soul owner रहेगा इस father की death होगी तो इसके बेटे को मिल जाएगी property अब इस बेटे के अगर बेटे भी है तो hold जो रहता है ना दया भागा में वहमिश्या father का ही रहता है लेकिन इसमें देख रहे हैं जैसे ही बेटे का birth होगा तो राइट आ जाता है ठीक है लेकिन दया भागा में ऐसा नहीं होता सिर्फ father के पास रहती है चायों की कितने भी बेटे है यह कभी भी नहीं बनता यह तब ही बनेगा जब father की death हो जाएगी ठीक है तो दया भागा में को पार्सनरी का concept नहीं है मिताक्ष्रा में है ठीक है मिताक्ष्रा में को पार्सनरी का concept है ठीक है राइट आ जाता है बड़ से और जितने भी लोग है उनका जितने भी लोग है वो joint possession में रहते हैं jointly enjoy करते हैं property को अभी मैंने आपको essential characteristics में भी बताया ठीक है अब यह देखे इनका जो share होता है वो unpredictable होता है और fluctuating होता है जैसे कि मैंने आपको बताया था जैसे कि पहले rule of survivorship चलता था है न तो भाई अगर चार generation है तो चारो alive है तो इनको चार में बत्वारा होगा लेकिन मैंने आपको कहा था कि भाई दो की death हो जाए तो property का खाली दो में ही बत्वारा होगा ठीक है क्योंकि rule of survivorship था तो यह भी कहा गया मिताक्षरा के हिसाब से कि जो coparsnery है इसका बहुत ही fluctuating और unpredictable है ठीक है हो सक 10 के death ही ना हो तो आगे वालों को कभी मौका ही ना मिले है ना तो यह point है तो इसमें क्या होता है कि यह fluctuating होता है और unpredictable होता है पता नहीं है कितना हिस्सा आना है कितना हिस्सा नहीं आना यह point I hope आपको clear हो जाता है ठीक है right of partition सिर्फ और सिफ coparsners का होता है लिकिन कोई coparsner अग अगर कोई insane है तो उसके बास right of partition नहीं है और वो खुद से partition claim नहीं कर सकता लेकिन जब partition होगा obviously उसको हिस्सा दिया जाएगा उसका लेकिन वो पार्टिशन खुद से claim नहीं कर सकता क्योंकि वो insane है ठीक है देखें और बाद आती है कि भाई illegitimate child जो है illegitimate child जो है वो coparsner हो सकता है या नहीं हो सकता student illegitimate child का कभी भी ancestral property में कोई भी अधिकार नहीं होता है यह तो मैं आपको बता चुकी जब उसका ancestral property में कोई भी अधिकार नहीं होता वो coparsner भी नहीं बन सकता अब जब वो coparsner नहीं बन सकता तो वो partition भी claim नहीं कर सकता तो हो सकता आपसे directly यह ना पूछें कि भई ancestral property पर illegitimate का अधिकार है या नहीं हो सकता है आपसे यह भी ना पूछें कि को पार्सनर है या कर आपसे यह पूछ लेंगे कि illegitimate जो चाइड है वो partition claim कर सकता है या नहीं तो इसमें आप बोकला जाओगे और confused हो जाओगे कि उन्होंने तो सिर्फ ये पूछा illegitimate partition claim कर सकता है या नहीं पर confused मत होना हमेशा याद रखना illegitimate का ancestral property पर कोई अधिकार नहीं है जब अधिकार ही नहीं है तो ये co-parsner कभी हो ही नहीं सकता और अभी अभी मैंने आपको बताया था सिर्फ co-parsner ही partition claim कर सकते हैं तो जब ये co-parsner ही नहीं है तो ये partition claim नहीं कर सकता तो illegitimate child के case में कभी confused मत होना ठीक है इतनी सी बात क्लियर है और insane जो है इसका अधिकार रहता है ये co-parsner रहता है लेकिन खुद से ये partition claim नहीं कर सकता क्योंकि ये insane है हाँ जब partition होगा इसका हिस्सा दिया जाएगा क्योंकि ने खुद से भढ़ चड़के बोल नहीं सकता कि पागल है इंसेन है ठीक है इतनी सी बात क्लियर इतनी सी बात क्लियर अब देखिए अलग अलग तरीके की property होती है जो मैं आपको पहले ही बता चुकि हूं एक joint family property होती है joint family property और एक self acquired property होती है तो इसमें आप self acquired property का बटवारा नहीं कर रहें वह आपकी स्वयार जित property है उस इसका फैसला आप खुद करोगे कैसे आप dispose करना चाते हो या का विल करके गए हो तो विल के हिसाब से होगी आपकी स्वयार जित आपकी self acquired property है आपने खुद earn करी है आपने खुद कमाई है आपका personal जो है personal property है आपको कहीं और से गिफ्ट में आई है आपकी self acquired property है आप है joint family property ठीक है joint family property जो आपकी ancestral property होती है unobstructed heritage आपको कोई रोक नहीं सकता उसको self acquired property है उस पर जो है portion का खुद का अधिकार भी होता है ठीक है इसी बात क्लियर है और self acquired property यह नहीं है कि students आप फॉर से खुद से ही आप जो acquire कर रहे हो एर्न कर रहे हो for example आपको जो property gift में भी आ रही है ना कहीं से गो भी आपकी self acquired property ही है तो यह classification भी दे रखे हैं इसी chapter के अं co-personary वाला concept clear है आपको इसके अंदर जो बात याद रखने है basically वो यह रखने है four generation rule है survivorship rule पहले था अब खतम कर दिये कहा है जो person की death हो गई है उसका भी हिससा आप निकालोगे उसका हिससा succession के हिसाब से जाएगा really a succession जैसे भी जाने जाएगा पर उसका हिससा just because वो survive नहीं क बीच में बटवारा होगा इती सी बात क्लियर है कोई confusion है तो chat box में लिखो otherwise आगे चलते हैं कि क्लियर हो रहे हैं चलो मुझे भी अच्छा लगता है जब आप क्लियर लिखते हो कि मैं कोशिश करते हैं आपको समझाओं और आपको समझ आए at least असान से असान भाशम अब देखें हिंदू अंडिवाइड़ फैमली अलग था समझ रहत है यह यह फैमली का हिस्सा है कौन-कौन फैमली का हिस्सा नहीं होगा तब उसे कब निकाल के सैकना है वो अलग था फिर हमने पड़ा हमारे पास एक पूरवजो की ancestral property बची है उसका हिस्सा एक टाइम पे क होता रहे गा धीग है दूसरी बाग अब चलते हैं पार्टी हम मिलीं हमने देख लिया क़ पार्टीम ओन न है जाइन फैमली देख लिया अब चलते हैं पार्टी शन पこの partition क्या होता है law case आप से नहीं पूछ रही बहुत simple English में पूछ रही हूँ partition का मतलब क्या होता है unmute करके बोल सकते हो some division of shares ठीक है और कुछ देखिए आप कह सकते हैं separate units में बाट रहा है छोटे छोटे separate units में independence units में बाट रहा है आप Hindu joint family को है न जैसे पहले तो father एक साथ रह रह रहे थे sons भी एक साथ रह रहे थे पोते पर पोते एक साथ रह रहे थे पर partition क्या है हमने उनको बाट दिया अलग-अलग छोटे-छोटे segments में ठीक है यह है partition का general मतलग अगर आप लिखना चाहते हो मैं dictate कर देती हो आप लिख सकते हो it means to divide into parts to divide into parts और to separate ठीक है क्या आपने divide कर दिया parts में या आपने separate कर दिया ठीक है and under Hindu law Hindu law में इसका क्या मतलब है यह तो हमने general English का मतलब बताया Hindu law में इसका मतलब है and under Hindu law it generally means division or splitting of joint Hindu family in Hindu law it generally means division or splitting of joint Hindu family into smaller into smaller separate and independent units with conformant of separate status on the undivided co-partners ठीक है पहले तो undivided co-partners है लेकिन अब क्या हो गए वो divide हो गए वो separate हो गए उनका बतवारा कर दिया हमने partition कर दिया Hindu joint family को break कर दिया तोड़ दिया parts में सब अब separate separate हो गए तिसी बात दिया अब देखो मैंने आपको कहा था कि partition कौन claim कर सकता है co-partners co-partners कौन है चार जनेरेशन सिर्फ यही भड़ चड़के आगे हिस्सा ले सकते है ठीक है fall to main के नीचे वाली generation आके ड्रामा नहीं कर सकते क्योंकि वो को पार्सनर जीनिया सिर्फ को पार्सनर ही claim कर सकते है partition की partition किया जाए अब देखे one two three four इन चारों जनेरेशन में किसी को भी अगर partition करना है तो partition के तीन ingredients है पहली बात तो आपको formation करनी होगी intention की ठीक है formation of intention आपको formation करनी होगी intention की अब आपने formation कर ली intention की दिमाग मुझे की भई आज तो मैं बोल के रहूँगा कि मेरे को partition कराना है लेकिन आपने बोला ही नहीं तो दूसरी बात यह है declare करना भी जरूरी है declare करना भी जरूरी है declaration of his intention जो person जो कराना चाहता है partition सबसे पहले उसका अपनी intention मनानी होगी कि मैं partition कराना चाहता हूँ उसके बाद उसे declaration करानी होगी declare करना होगा कि हाँ भई मैं कराना चाहता हूँ पार्टिशन उसके बाद उसे अपनी इस इंटेंशन का इस डिकलेरेशन का कॉमिनिकेशन भी करना पड़ेगा और कॉमिनिकेट करना पड़ेगा उसे ठीक है अब देखिए अगर सामने और जो को पार्सनल्स है करता खड़ा है और हमने बोला कि भाई मुझ से बोल के बताया ओरली बोला कि भाई पार्टिशन करा तो डिकलेर भी उसी टाइम हो गया और कॉमिनिकेशन भी उसी टाइम एक साथ हो गया लेकिन अगर हम लेटर की बात कर रहे हैं लेटर की बात कर रहे हैं तो इंटेंशन तो बनी गया अगर हमने जिस दिन हमने लेटर लिखा उस दिन ह हमारा जो second stage है declaration का वो complete हो गया दूसरी बात करता को जब ये letter मिला जब उसको reach हुआ इस दिन तो हमने लिखा तो हमने declare कर दिया लेकिन जब मिला करता को वो letter यानि की हमने communication कर दिया तो तीनो stages fulfill हो गई जैसे ही करता को letter मिला तीनो stages fulfill हो गई हमारी partition की ठीक है अब partition का effect उसी date से माना जाएगा जिस दिन आपने declare किया था यानि कि जिस दिन आपने letter लिखा था भेजा था उसी दिन से आपका माना जाएगा कि आपका partition जो है हो या था इतनी सी बात clear लेकिन ये ज़रूरी है कि communication हो ये तीनो stages fulfill हो अगर आपने सिर्फ formation कर लिया intention का और आपने declare कर दिया letter लिखके छोड़ दिया और आपकी death हो पर आपकी death हो गई और communication तो हो नहीं पाई तो communication जब आप कर रहे हो partition का तो तब आप alive होने चाहिए तभी proper partition पूरा होगा communication होने से पहले ही आपकी death हो गई तो partition नहीं होगा तो ये ज़रूरी है जो communication हो रहा है आपकी partition वाली intention का तब आप alive होने चाहिए ठीक है उस दिन से तभी माना जाएगा कि partition होगा अदर्वाइस आपने ये stage और ये stage सो fulfill की लेकिन communication होने से पहले आपकी death हो गई तो फिर partition नहीं माना जाएगा ठीक है इतनी सी बात clear हाई है इतनी सी बात clear हो गई है कि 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 देखिए मैं आपको इसको एक्जामपल देके समझाती हूं कि जैसे आपने contract पड़ा था उसके अंदर आपने लेटर वाला देखा था कि कि आपकी acceptance कब complete होगी जिस दिन आपने भेजा उस दिन नहीं बल्कि जब सामने वाले को reach हो गया communication हो गई तब communication complete होगी तो इसी तरीके से यह है जिस दिन आपने letter लिग दिया उस दिन आपने declare कर दिया और communication तब complete होगी जब करता को आपका letter पहुच जाएगा उसने पढ़ लिया communication तब complete हो जाएगी लेकिन अब जिए communication होगी तब आप alive होने चाहिए यह भी एक essential condition है जैसे आपने letter भेजाता 10 तारीक को और यह letter जो है मिला reach महां पर पहुचा पंदरा तारीक को तो क्या माना जाएगा कि partition किस तारीक को हुआ इस पंदरा को यह 10 को तो माना जाएगा इस 10 को partition हो ठीक है यह समझा रही थी मैं आपको तारीक से इफेक्ट का मतलब यह था समझाया है क्लियर हर्षना क्लियर चार्ट में लिखिए ओके फिर आगे चलते हैं अब देखे मैंने कहां कि communication जब तक आप जिन्दा हो जब होना जरूरी है आपने खाली declare कर दिया formation करके रख दिया that doesn't mean partition हो गया ठीक है तो इसी से related एक leading case है राघमा राघमा वर्सिस अचन्चमा ठीक है एया यार इस case में क्या हुआ students यह brother थे दो ब्रदर थे ब्रदर वन और ब्रदर टू ब्रदर टू की एक widow भी थी और फिर इस brother वन की कौन थी daughter और son son जो है उसकी death हो गई है तो son की है widow अब इस son का जो है ठीक है यानि की B1 की यह दो भाई है और इसका जो B1 जो यह वला भाई है इसकी बेटी है एक बेटा है बेटे की death हो गई है इसकी इसकी वीडियो है पर बेटे का एक बेटा है और बेटी की बेटी facts clear है facts clear है देखिए अब यह case है partition through will through will क्यों है क्योंकि मैंने आपको कहा था कि आपको intention declare करनी चाहिए आपको intention form करनी चाहिए फिर उसे declare कर लो आप लिखोगे जिस दिन अगर आपने लिख दी है वो चीज तो आप उसको communicate भी करोगे तो इसमें क्या हुआ B1 ने क्या हुआ intention उसकी first जो है वो तो fulfill होगे intention बना लिया उसने वो लिख कर गया कि मेरे मरने के बात मेरी property जो है equally DD को और SS को जो है जाएगी DD को और SS को जाएगी लेकिन क्योंकि अभी ये दोनो minor है अभी क्योंकि ये दोनो minor है तो मेरी property का ध्यान मेरी भाबी रखेगी मेरी property का ध्यान रखेगी क्या हुरह रहा है मेरी property का ध्यान मेरी भाबी रखेगी fact समझ है इसमें कहा कि मेरे मरने के बाद जो मेरी property है वो equally बात दी जाएगी Equality skilled TD को और SS को लेकिन कि अभी minor तो जब तक ये major नहीं उस जाते मेरी property का ध्यान मेरी भावी रखी, ठीक है ये W, क्योंकि ये विडियो, ये एक विडियो है, ठीक है, B2 की देट हो गई है, उनकी ये विडियो है, ठीक है तो इसने ये करा, ठीक है लेकिन इन केस, अगर DD और SS अपनी Minority के दोरान ही मर जाते हैं, तो Property चली जाएगी W, Fact समझ है, उसने कहा मेरी नातिन और मेरा जो पोता है, उसको मेरी प्रॉपर्टी के मेरी प्रॉपर्टी का बटवारा कर दिया जाए इस दोनों के बीच, ठीक है और क्योंकि अब ये Minor है, तो इस दोरान मेरी प्रॉपर्टी का ध्यान रखेगी मेरे भाई की विड़ो, लेकिन अगर मेरी नातिन और जो मेरा पोता है, अगर उनके डेथ हो जाती है during their Minority, तो उनका हिस्सा चला जाएगा मेरी भावी को ही, ठीक है देखे, इसमें क्या हुआ ऐसा हिवा, SS की ना डेथ हो गई, during Minority ही SS की डेथ हो गई तो क्या हुआ, W ने क्लेम कर दिया, कि अब जो इसका हिस्सा है, ये तो मेरा है क्योंकि उसने कहा था, B1 ने कि अगर during Minority, SS का जो है, जो during Minority अगर SS की डेथ हो जाती है तो W जो जो हिस्सा है, वो मुझे मिल जाएगा, ठीक है अब क्या हुआ, दिखिए इसने लिख तो दिया ये सब कुछ, इसने लिख तो दिया ये सब कुछ, इसने लिखा इसने लिखा, पर मैंने आपको क्या कहा था कि जैसे आपने intention बना ली, उसके बाद आपने declare भी कर दिया, यानि कि आपने letter लिख भी दिया, लेकिन उसके बाद, उसकी जो communication है, वो भी आपको करनी है, वो भी कब, अगर आप जब alive हो, तब अब ये मर गया मर गया, तो लिखेवे facts की पता चली, communication तो मरने के बाद हो, तेकिन essential क्या था, partition का essential था, communication होनी चाहिए जब ये बीवन alive था तो तीनो essential ingredients में से तीसरा essential ingredient जो है partition का, वो तो fulfill ही नहीं हुआ, यानि कि जो partition है वो तो हुआ ही नहीं, जो partition है, वो तो हुआ ही नहीं, चीक है, तो तो court ने क्या कहा, क्योंकि ये video जो है, ये claim कर रही थी, कि भाई partition हो गया, अब इसके हिसाब से जो भी है मेरे को property मेरी, दे दो, तो court ने कहा, since communication हुआ ही नहीं था, इस चीज का, जब बीवन alive था, तब communication हुआ ही नहीं था, और जब communication नहीं हुआ, इस केस में, पार्टीशन हुआ ही नहीं, ठीक है, तो court ने हैल किया, no partition, since there is no communication, since there is no communication, तो ये जो भी property है, ये succession के हिसाब से, जाएगी, उन्होंने कहा, video को, आपको नहीं दिया जाएगा, क्योंकि, partition तो, हुआ ही नहीं, तो अब partition नहीं हुआ, तो आब जो भी property है, वो succession के हिसाब से जाए झायदी। यानि कि इसका भी हिस्टा होगा। विडो है इसका भी हिस्टा होगा। और यह जो डॉर्टर है इसका भी हिस्टा होगा। ठीक है। इतनी सी बात clear है? माम लेकिन Will में भी Partition की बात कहां कहीं गही है। Will में देख्ये यह partition through will था, वो लिखकर चले गए, यानि कि उन्होंने लिख दिया, लेकिन communicate नहीं हुआ, communicate नहीं हुआ, उसमें लिखा कि partition होगा मेरा, इसस के according होगा मेरा, यह will through partition है, सिर्फ partition यह, partition through will है, sorry, partition through will है, ठीक है, I know थोड़े complicated है, बट आपको सिर्फ और सिर्फ इसी point पे focus करना है, बाकि facts आप understand करो, ठीक है, सिर्फ इस point पे focus किये, मैंने कहा था कि declaration भी होनी चाहिए, communication भी होनी चाहिए, और intention होना चाहिए, तो intention उसका था, declare भी उसने कर दिया, जब उसने लिख दिया, लेकिन वो communicate नहीं कर पाया, ठीक है, communicate आपको करना है, वो भी तब जब आप alive हो, तब ही partition possible है, otherwise नहीं होगा, otherwise court कह देगा, कि यह जो तीसरी essential condition है, यह fulfill ही नहीं हुई, तो यह partition है ही नहीं, तो जब यह partition है ही नहीं, तो यह succession के हिसाब से ही जाए गए, ठीक है, माम, will में partition किस-किस की बीच में हो रहा था, will में partition में आपको facts दुबारा बता देते हैं, जिस पे मैं bracket लगाती हूँ, समझ जा है, करो उनकी death हो गई है, ठीक है, ठीक है, केस यह partition का ही है, will आप सुनके confuse मत होना, partition होना था, इनके और इनके बीच में, ठीक है, इनके और इनके बीच में, ठीक है, इनके और इनके बीच में, और जब तक यह minor है, इनकी property का ध्यान रखने वाली थी, यह, इनकी property का ध्यान रखने वाली थी, यह, लेकिन अगर यह minority के दोरान मर जाते हैं, minority के दोरान अगर यह मर जाते हैं, तो इनकी property चली जाएगी इसको, और यही हुआ, कि यह मर गए minority के दोरान, और जो भाबी थी वीवन की, उन्होंने क्लेम कर दिया कि property मेरी है, ठीक है, तो इस case में क्या हुआ, court ने कहा, पहली बात तो partition ही नहीं हुआ था, क्योंकि जो उनकी will है, वो तो communicate ही नहीं हुए थी, जब वो alive थे, तो वो communicate ही नहीं हुए थी, तो इसका कोई भी effect नहीं होगा, अब जो भी है, वो अब जो भी property है, हो जाएगी succession के according, ठीक है, simple सी बात है, कि भाई पहले इन्होंने अपनी will के अंदर लिखा कि partition ऐसे होगा, ठीक है, इस तरीके से partition होगा, और अगर अब ये minor है, तो इसलिए इनकी property को संभालेगी, ये मेरी भाबी, अगर इन दोनों बच्चों की death हो जाती है, minority के दोराहनी, तो इनका हिस्सा चला जाएगा, इनको, और सच में ऐसा ही होता है, कि भाई इसकी death हो जाती है, तो ये भाबी है, ये claim कर लेती है, अब इसका SS का हिस्सा मेरा हो गया, अब इसके पर मेरा right है, लेकिन जब ये claim करने के बाद court इसको देखती है, तो court देखती है कि जो communication है, वो तो हुआ ही नहीं था, when B1 was alive, तो इसमें, वो जो will लिख कर गया है, उसके अंदर वो तो कभी communicate ही नहीं हुई, और ये partition का तीसर essential भी था, कि भाई, जब आप communicate कर रहे हो, तब आप alive होने जए, इस case में B1 alive ही नहीं था, तो उसका कुछ भी effect नहीं माना, court ने, court ने माना, आप जो B1 की property है, वो succession के हिसाब से ही जाएगी, कोई बटवारा, कोई will, कुछ काम नहीं आएगी, क्योंकि communication नहीं हुई, जब ये alive होगा, अब आप will को देखके, इसमें confuse मत होना, ठीक है, इसके अंदर partition through will था, बट उससे आप confuse मत होना, और सिर्फ जो मैंने आपको तीन पॉइंट बताएं हैं, वो हमेशा याद रखना, पहली बात तो अगर आपका intention है, जैसे आपको, आप खुद को partner हो, अब आपको जो है, अपने फादर के पास, पार्टिशन क्लेम करने, अब फॉर एक्जामपल, एक्जामपल है, बस ठीक है, पर्सनल मत है, जैसे कोई लड़की है, अब क्या होता है, सीरल का इक्जामपल, उसको समझा रहे है, उसकी वाइफ या हस्बंड समझा रहे है, पार्टिशन लो, पार्टिशन करवा, अब उसे सुन लिया, रूम के अंदर, उसके माइंड में, और पापा के सामने जाकर डरवर जाती है, कुछ बोलती नहीं, अब उसके इंटेंशन यहीं पे है, फर्स्ट तो हो गया, उसने इंटेंशन तो बना ली, पर इंटेंशन डिकलेर ही नहीं करी, ना कॉम्मिनिकेट करी, तो पार्टिशन कैसे होगा, तो आपको इंटेंशन, इंटेंशन फॉर्म भी करनी है, डिकलेर भी करनी है और communicate भी करनी है और वो भी कब जब आप alive अगर आपकी depth के बाद communication हो रहा है ना आपकी intention का तो उसका कोई effect नहीं होगा, माना जाएगा partition हुआ ही नहीं, ठीक है? तो यही इस case में हुआ था, अब जो facts है, वो है, logic में नहीं बता सकती, ठीक है? अब यही इसके facts थे और तीसरे point पर आप focus करो और याद कर लो, इनके facts को, ठीक है? कि हमने तीन essentials देखे, first is formation of intention, second is declaration, ठीक, and third is communication, ठीक, और communication भी तब, जब वो person alive, ठीक है? क्योंकि after his death अगर पता चल रहा है, तो वो partition नहीं माना जाएगा, क्योंकि third essential तो partition का fulfill हुआ ही नहीं, जैसे कि हमने case law भी देखा था, और उसके बाद मैंने आपको partition का effect भी बताया था, for say, कि अगर कोई person ने letter लिखा, तो जिस दिन letter उस person ने लिखा for partition, उसने लिखा 10 तारि को, right, यानि कि declaration जो थी, उसने 10 तारिक को दे दी, लेकिन वो जो letter उसके father के पास पहुचा, पर्ता के पास पहुचा, वो पहुचा 15 तारिक को, तो partition इस तारिक को माना जाएगा, when the communication is complete, या फिर इस तारिक को माना जाएगा, जब declaration हो, तो माना जाएगा, जो effect होगा partition का, वो उसी date से होगा, जिस दिन से declaration होई है, यानि कि, although partition complete यहाँ पे हुई, बट उसका effect यहीं से आ गया था, कि माना जाएगा, 10th को ही आपकी partition हो गए थी, पर इसमें बहुत सारे doubts आ झाल, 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 यह फादर है, S1 है, S2 है, अब इनके पास 9 acres land है, ठीक, 9 acres इनके पास land है, तो students, S2 ने अपना declaration, यानि की S2 ने एक letter लिखा, ठीक है, यानि की 10 तारीक को इसने letter लिखा, ठीक है, मन्त भी हटा देते हैं, चलो, 10 तारीक को इसने letter लिख दिया, अब यह letter उसके father के पास पहुचा, 15 तारीक, मैंने आपको कहा था, कि जिस दिन, जिस दिन letter का, यानि की declaration होगा, although communication यहाँ complete हुई, partition यहाँ complete हुआ, लेकिन जो इसका effect है, हम मानेंगे, जैसे कि 10 को ही partition हो गया था, तो 9 एकर land है, तो 10 को ही अगर हम effect मान रहे हैं, तो उसकी साब से, इसके पास भी 3 acres land आ गई, इसके पास भी 3 acres land आ गई, और इसके पास भी 3 acres land आ गई, यह तो simple सी situation, clear, okay, लिखिये चाट में, लेकिन होता क्या है, due to some necessity के लिए, यह person F क्या करता है, इस दोरान 12 तारीख, फादर को तो 15 को लेटर मिला न, लिख इसने 10 को दिया था, अभी तो लेटर फादर के पास पहुचा ही नहीं, अब इस फादर ने 12 तारीख को कुछ land sell कर दी, necessities पूरी करने के लिए family की या कुछ भी, ठीक है, तो इसने sell कर दी 12 तारीख को 3 acres land, ठीक है, 9 में से 3 acres land हो गई, बची कितनी, अभ फादर के पास 6 acres लेटर ये land बची, अब इसका लेटर आ जाते है 15 को, कि भाई partition करना है, यह कह रहा है ठीक है, हो जाएगा, अब यह कह रहा है कि मैंने तो 10 को ही declare कर दिया था, पर receive तो 15 को हुआ, communication तो 15 को हुआ, ठीक है, तो declaration करने के बाद, और communication से पहले, अगर इस person ने कोई भी necessity expenses कर दिये, communication से पहले, फादर को पता नहीं था, communication अब हुई नहीं थी, लेकिन declaration के बाद, communication से पहले, अगर कोई भी necessary expenses कर दिये हैं, तो फिर ये जो expenses होंगे, ये binding होंगे S2 पे भी, S2 ये नहीं कह सकता कि मैं तो 10 को ही अपना partition करा लिया था, मुझे तो 3 एकर ही land देना पड़ेगा, ये binding है, ये खर्चे binding है, इस पर इसे मानना ही होगा, ठीक है, अब क्यूकि 6 एकर land बज गई है, 15 तारिक के हिसाब से, तो इसको भी 2 एकर land ही मिलेगी, इसको भी 2 एकर land ही मिलेगी, इसको भी 2 एकर land ही मिलेगी, ठीक है, लेकिन, फादर, अगर फादर ने ये expenses, 12 की जगा, इस communication के बाद की होगे, communication हो गई 15 को communication के बाद father expenses कर देता for example 20 तारिक को कर देता ठीक है फिर नहीं हो सकता था यह फिर नहीं वो बाद में बोल सकता था फिर तो father का अपना personal loss होगा ठीक है क्योंकि communication के बाद नहीं कर सकता माना जाएगा communication हो गया declaration हो गया उतना ही रहेगा ठीक है फिर तो इसे three acre land ही मिलेगा लेकिन communication से पहले इसने कोई necessary expenses कर दिये family के लिए ठीक है family के लिए तो वो binding हो गया अब यह नहीं कह सकता कि मैं तो धस्तारिक कोई दे दिया था तो मुझे तो उस दिन के हिसाब से three acre ही मिलने चाहिए उसक के बाद हुए I don't care मुझे तीवी दूनो यह चीज बाइंडिंग होगी इस पर क्योंकि वो communication से पहले कर दूगी है I hope यह बात clear होगी ठीक है चैट में लिखो ओक्ये ठीक है क्लियर है ना सबको काफी इजी तो यही हमारे concept था ठीक है बहुत असान concept है इसमें कन्फ्यूज होने की नीड नहीं है ठीक है ओके देखिए मैंने आपको अब कहा था जब मैंने आपको मिताक्षर स्कूल पढ़ाया था कि राइट आ जाता है बाइबर्थ है ना बाइबर्थ हो जैसे ही बर्थ हुआ उसका राइट आ गया ठीक है अगर वो जैनरेशन में आ रहा है तो कोपार्सनर बन गया अब मैंने आपको कहा था कोपार्सनर सिर्फ कोपार्सनर ही पार्टिशन क्लेम कर सकते हैं पर अभी तो यह एजस पैदा हुआ है पैदा होते के साथ ही यह क्या बन गया कोपार्सनर बन गया और कोपार्सनर बन गया तो यह पार्टिशन क्लेम भी कर सकता है लेकिन अभी क्या है यह माइनर है तो क्या यह माइनर पार्टिशन क्लेम कर सकता है तो हां बिलकुल कर सकता है लेकिन यह माइनर सूट तो फाइल कर ही नहीं सकता तो यह CPC के according जो है suit file करें through next friend जो suit file करते हैं उस तरीके से ये suit file कर सकता है तो ये एक छोटा सा concept था I guess ये भी clear होगा ठीक है right in the chat minor भी partition claim कर सकता है पर ये suit नहीं file कर सकता तो ये CPC के according जो next friend है उसके through suit file कर सकता है ठीक है इसी तो बात clear होगी तो बात कर सकता है डिक होगी के साया ठीक है इस case में students क्या हुआ कि first जानवरी को suit file किया गया by the minor ठीक है दस फैब को समन receive भी हो गए by करता partition के लिए हो रहा है ठीक है ये लेकिन बारा फैब को माइनर की death हो जाती है ठीक है तो इसमें question ही आया कि जब माइनर की death हुई माइनर की death हुई तो इस माइनर का status क्या था क्या ये joint family का member होकर इसकी death हुई थी इसका status है या फिर separate status है इसका ठीक है या फिर separate status है इसका ठीक है अब देखिए मैंने आपको तीन essentials बताये थे formation of intention, declaration and communication तो इस माइनर ने ठीक है या मिनिया और answer is right क्या logic लगाया आपने unmute करके बताई माम क्योंकि इसी केसमें ये head हुआ था कि जो partition हुआ आप में को facts की साब से logic बता दो माम partition will be माम it will be deemed that partition became effective on the date when the suit was instituted that is 1st January ये steps पताये ये steps तब कभू है इस में दिख रहा हुआ माम 1st January को partition मतलब दीम करिया जाएगा तो यानि की that minor became or he got separated from his family he got his separate share on 1st January communication किस दिन पूरा वा? communication ये जिजिन समन्स करता हूँ रिसीव हुए और ये declaration कभ हो गया? माम declaration भी जिजिन ने तो सूपाइल किया आपका अंसर सही है औल दो पट में को थोड़े एक्स्पेंड करना पड़ेगा दूसरे स्टूडेंस में है देखे स्टूडेंस जैसे कि मैंने आपको बताया था तीन असेंशल होते हैं पार्टीशन के यानि कि तीसरा स्टेप भी पूरा हो गया तो जब तीनों स्टेप पूरे हो जाते हैं यानि कि क्या हो जाता है पार्टीशन कंप्लीट हो जाते है और पार्टीशन कंप्लीट हो जाते है तो उसका इफेक्ट किस देट से होता है जिस दिन को declaration हुई थी यानि कि 1 Jan को तो अब इसके status की बात है क्योंकि इसकी death से पहले ही communication हो गया था when he was alive ये भी important है ना communication तब होना चाहिए जब वो alive हो तो communication तब हुआ जब वो alive था और ये तीनो essentials जो है fulfill हो गया यानि कि partition हो गया तो minor की जब death हुई तो इसका status क्या था separate था क्योंकि इसकी death से पहले ही partition जो है complete हो गया था right clear, okay लिकिए चार्ट में clear हो गया थो तो ऑपुल, तो में झाल वोगर्वार्य पहुल जिए ... कि एक बार अगर आपने डिमांड कर लिया पाटिशन तो क्या पसको विड्रों कर सकते हो वापिस ले सकते हो अगर ले सकते हो तो कब तक कोई बता सकता है Ma'am, until the communication of intention has been made the partition can be revoked, demand for partition can be revoked Before the communication is complete. ठीक है? Yes. Okay? जैसे ही जो contract वाला concept होता है, almost cases में, वही वाला जो चीज़े है, withdrawal की, communication का बुआ, वही आगे से जादा concept इसमें लग रहे हैं, तो आपकी जो demand है, partition की, वो withdraw भी की जा सकती है, before communication वाली stage is complete, right? अब हमने partition, Hindu joint family का concept देख लिया, को पार्सनर ही हमने देखा, उसके बाद हमने partition का concept भी देख लिया, finally, right, now, finally, अगर हम succession पर जाते हैं, students, तो आपको base clear होना जरूरी था, इसलिए मैं आपको ये तीन concepts कराएं, और मैं बार बार रिपीट कर रहे हूं, don't go before logic, logic के पीछे नहीं जाना आपको, अगर आपको succession समझना है, तो आपको law के पीछे जाना है, आपको rules के पीछे जाना है, आप rules याद कर लीजिए, right, okay, now, next topic पर चलते हैं, दिखे, partition है, अब partition में बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है, कुछ property ऐसी हैं, जो असानी से divide हो जाती है, पर कुछ property ऐसी हैं, जो असानी से divide नहीं होती, इन divisible property हैं वो, ठीक है, तो court कहता है, कि भाई, अगर वो divisible property हैं, जिनने divide किया जा सकता है, तो आप उसे divide कर दो, for example, कोई land है, तो ये land आपकी है, ये land आपकी है, ये land आपकी है, ठीक है, लेकिन कुछ property indivisible होती हैं, जैसे भी कर थे, उनका बटवारा किया ही नहीं जा सकता, अगर बटवारा किया भी जाएगा, तो उस property की value जो है, कम हो जाएगी, या तो वो property ही destroy हो जाएगी, तो इस condition में partition अब होगा कैसे उस चीज़ का, उस property का partition कैसे जाएगा, ठीक है, ये तो ऐसा हो सकता है, कि वो जो property है, for example, ये a है, ये s1 है, और ये s2 है, ठीक है, अगर अब partition होना है, वो property ऐसी है, ठीक है, दो भाईयों का example ले लेते हैं, दो brothers हैं, आप practically सोच के देखिए, दो brothers हैं, इनके वीच में कोई भी property का जो है बटवारा होना है, पर वो property ऐसी है, जो बटी नहीं सकती, तो क्या होगा, इस एक property को हम कहेंगे, कि इस बेटे को दे दो, और इसको क्या दे दो, इसको compensation दे दो, जितने की वो property है, जैसे ये 1 लाग की property है कोई, ठीक है, अब 1 लाग की property इसको दे दी, ठीक है, अगर हम इसको बाट देते, तो 50K और 50K की property आ जाती दोनों के पास, लेकिन क्यूंकि ये बठी नहीं सकती, तो हम क्या कर देंगे, ये property किसी एक को दे देंगे, अब इसके पास 1 लाग की property आ गई, तो 50K ये इसको इसको दे देगा, ठीक है, S1, 50K, S2 को दे देगा, इसी बाट clear है, चार्ट में उक्ये लिखिए, फटा-फट, ठीक है, ठीक है, या तो इस तरीके से कर लेंगे, डिवाइड हो रही है, तो डिवाइड करेंगे, डिवाइड नहीं हो रही है, तो इस तरीके का कोई agreement बन रहा है, कि भई, एक भाई property ले ले, और उसमें से आधा जो value है उसका, अपने दूसरे ब्रादर को दे दे, ठीक है, इस तरीके से भी अगर partition नहीं हो रहा है, इस तरीके से भी अगर partition नहीं हो रहा है, तो हम इस तरीके से कर लेंगे, कोई बात नी, ठीक है, प्रॉपटी का बटवारा जो है, किसी साब से कर देंगे किन वह कोई ऐसी चीज है पूरी फैमिली के लिए इंपॉर्टेंट है जैसे कि मंदिर हो गया रहा है तो उसमें हम कर देंगे कोई बात नी जो प्रॉपर्टी रहेगी करता के अंदर ही रहेगी या कोई भी जो पॉर्सन है प्रॉटिकुलर पॉर्सन इसके अंडर ही रहेगी ना इसको यूज कर लेंगे ठीक है टॉम बइटा इसके राइट आजेंगे एक बार ये ब्रदर एक बार फिर थोड़े टाइम के लिए ये ब्रदर बार तॉम उसको । यूज को कोई ऐसी चीजह मंदिर हो गया रहा है जो या फिर जो है कर्था व अगरिमेंट्स फैंबली बना सकती है यह कुछ सॉलीशन दे दियेगा ओविसली इंडिविसिबल है वो प्रॉप्टी अब कुछ तो गना पड़ेगा या तो उसको भाट दो जो पहले वाला यह तो चीज है मैंने आपको आरड़ी बता दी थी कि हिंडू जो आपकी फैमिली है अगर कोई पोसन उसको से कनवर्ट कर गया है अगर रिलीजन में तो हम उसे फैमिली में से जो मेंबर है वो निकाल देंगा वो जब पैंबर ही नहीं रहा तो को पार्सनर भी नहीं रहा पर इसका यह मतलब भी है हम उसको उसका हिस्ता नहीं देंगे हम उसका उसका हिस्ता देंगे और फिर उसको निकाल देंगे ठीक है ऐसा ही मैरिज के केस में किसी ने मैरी किया नॉन हिंदू पोर्सन से तो ऐसा नहीं कि हम उसको निकाल देंगे फिर उसको निकाल देंगे ठीक ह चाइल्ड इन वूम है उसका भी बता चुकी हूँ शायद ना आपको चाइल्ड इन वूम है उसका भी स्टुडेंस में आपको बता चुकी हूँ ठीक है यानि कि जब partition था partition हो रहा था तब वो in womb था उसका भी birth नहीं हुआ है ठीक है उसका भी birth नहीं हुआ है उसका share हम अलग से reserve करके रख लेगे उसका share हम अलग से reserve करके रख देंगे अगर ये reserve करके नहीं रखा गया है, तो जब इसका birth होगा, जब इसका birth होगा, तो ये reopen करा सकता है partition, ठीक है? ओके. इतनी सी बाते clear हैं? अब finally, अगर हम summary देखें, तो कौन-कौन से persons होते हैं, जो entitled होते हैं? ओके. ठीक है, child in womb का मैं आपको पहले समझाते हैं, तो देखिए, जो child है, womb में है. ठीक है, उस time पे, उस time पे अगर partition हो रहा है, जब वो अपने mother के womb में है, उस time पे partition हो रहा है, तो हमें already पता है, एक और child आने वाला है, womb में है, वो अभी, तो अगर इस दोरान जब ये womb में है, ठीक है, तब अगर हम partition कर रहे हैं, तब हम इसका अलग से share निकाल के रख दे ठीक है, फिर जब इसका birth हो जाएगा, तो ठीक है, इसको इसका share दे दिया जाएगा, लेकिन इसका birth हो गया, इसका birth हुआ, child ने देखा कि मेरा तो कोई share ही नहीं निकाल के रखा गया, मैं तो womb में था ना, जब partition हुआ, तो मेरा share क्यों नहीं निकाल के रखा गया, तो इस बाद के लिए यही open करा सकता है partition फिर से partition किया जाएगा और इसका शेर इसको दिया जाएगा ठीक है चाइल बॉन आफ्टर पार्टीशन पार्टीशन हो गया है ना चाइल बॉन होता है partition के बाद उसका कोई effect नहीं है वो वूम में होना चाहिए उस time जिस time partition हुआ या तो वो existence में है या तो वो वूम में है ठीक है? अपनी मदर की कोख में है वो उस time को ठीक है? उसका existence होना जरूरी है यह नहीं है कि future में तो पैदा होगा तो पहले ही निकाल के रखतो है ना वूम में होना जरूरी है अगर partition हो गया, सब कुछ हो गया, उसके बाद वो lady, partition के बाद वो lady pregnant हो रही है, उसके womb में उसके बाद आ रहे है, तो उसका भी कोई effect नहीं होगा, ठीक है, उसको मिलेगा तब, जो वो पहले से ही अपनी मदर की womb में हो, जिस time पे partition हो रहा है, अब clear है? ठीक है? यानि की कौन कौन से persons होंगे, जो entitled है, to get a share, at the time of partition, सबसे पहली बात तो co-partners, को-partners है क्योंकि, तो उनको उनका share मिला जाएगा, दिया जाएगा, entitled है, ठीक है? दूसरी बात, जो sunborn होते हैं, जो child born होते हैं, void, या voidable marriage के अंदर, ठीक है? जिनको अंदर section 16 Hindu marriage act के अंदर, डीम किया जाता है, legitimate होते नहीं है वो, लिकिन डीम किया जाता है legitimate, उनकी just or just protection के लिए, तो इनका भी ancestral property में, ancestral property में कोई भी right नहीं होता है, यानि कि जब partition होगा ancestral property का, तब इनका कोई भी right नहीं होगा, इनका right कब होता है, सिर्फ और सिर्फ अपने father की separate property में, चीक है? उसके अंदर इन्हें मिलेगा, लेकिन जब ये को पार्सनर्स के बीच में partition हो रहा है, तब इन्हें कुछ भी नहीं मिलेगा, क्योंकि ये legitimate नहीं, deemed legitimate है, समझ गए, understood? तीसरी बात, ये तो हो गए deemed legitimate, इसके अंदर ये एक और point था, तीसरे तो हो गए बिल्कुल ही illegitimate, जिनके under section 7 हमने बोला था न, ceremonies तक नहीं हुई और वो, void or voidable के अंदर तो आते ही है, ceremonies तक नहीं उनकी complete हुई, है ना? तो उनको बिल्कुल हमने कहा था, कि उनको तो बिल्कुल कोई protection भी नहीं दी गए, उनको तो बिल्कुल bastards ही कहा गया है, तो उनका तो कोई भी right ही नहीं बनता है, तो claim ही नहीं कर सकते हैं father से, although माता तो उनकी legitimate ही है, है ना? Mother से वो inherit कर सकते हैं, लेकिन father से वो claim नहीं कर सकते हैं, although जो उनके father होंगे, qualitative father वो देना चाहते हैं, तो ठीक है, पट वो claim नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वो illegitimate हैं, कोई भी protection भी नहीं दिया गया, लेकिन माता तो उनकी legitimate ही होगी न, उसकी kok से जनम लिया, तो mother की जो inheritance है, उस पे वो inherit कर सकते हैं, इतनी सी बात clear है, और चौती बात, जो child in womb है, जो मैंने आपको अभी अभी समझाया, child in womb जो है, वो भी entitled है partition दिले, वो भी कब, जब वो existence में हो, जब partition हो रहा हो, वो अपनी माता की kok में हो, वो वो में हो, तब ही वो claim कर सकता है partition, ठीक है, यह points clear है, यह points clear है, अब देखे कुछ ladies भी होती हैं, कुछ women's भी होती हैं family में, जिनके पास right तो नहीं है partition का, जिनके पास right तो नहीं है partition का, वो claim नहीं कर सकते tohe that. Partition कुरो, partition करो, थैना वो claim तो नहीं कर सकते लेकिन लेकिन जब भी partition होगा, the moment partition होगा, इनका automatically हिस्टा निकाल के, इन्हें दे दिया जाएगा. यह खुद नहीं बोल सक्ते कि partition करो, जब भी पार्टीशन होगा इप इनका हिस्सा निकालके दे दिया जाएगा किस किस को मदर को ठीग है मदर को वाइफ को ग्रान्ड मदर को अभी खुदनी कह सकती कि हमें हमारे हिस्सा दो लेकिन जब भी partition होगा, इनको इनका हिस्सा निकालके दे दिया जाएगा, ठीक है, इतनी सी बाइक क्लियर है, देखे, अब कभी यह हो सकता है कि more than one wife हो, more than one wife हो, तो हर wife का हिस्सा separate होगा, यैसे कि wife 1 है, wife 2 है, wife 3 है, है ना, तो इसका हिस्सा अलग होगा, इसका हिस्सा अलग होगा, इसका हिस्सा अलग होगा, according to the partition, ठीक है, लेकिन जब हम succession पढ़ेंगे, तो हम succession में देखेंगे, कि अगर किसी की wife जादा है, तो तीनों wife को एक हिस्सा दिया जाएगा, और वो फिर इसे एक हिस्से को बाटलेंगी आपस में, लेकिन partition में, अगर एक से जादा wife हैं, तो सबको अलग-अलग हिस्सा दिया जाएगा, इतनी सी बात क्लिया, write okay in the chart box, और partition होगा कैसे, partition होगा कैसे, दो जनरेशन को, दो-दो जनरेशन करके बाटा जाएगा, for example, ठीक है, तो कोई property है ये, तो पहले इन तीनों के बीच में बटेगी ये property, दो जनरेशन at a time, ठीक है, यानि कि 1 by 3, 1 by 3, 1 by 3, ठीक है, अब ये यहाँ से अलग हो गया, अब इन दोनों के बीच में बटवारा होगा इसको further, ठीक है, तो इस थरीके से, एक बार में, एक बार में, दो जनरेशन के बीच में ही property बटेगी, ये अपने बेटे को देदेगा आगे, अब इसको इससा मिल गया, दो जनरेशन के बीच में हो गई बटवारा, अब ये आगे अपने बेटे को देगा, फिर से दो जनरेशन के बीच में हो जाएगा, ठीक है, ऐसे दो जनरेशन के time पे, दो जनरेशन को एक टाइम पे बटवारा किया जगा ठीक है सब को एक साथ नहीं बाठ देंगे जब तो confusion हो जाएगा न clear इतनी सी बात ओके लिखिए जल्दी से आगे चलते हैं फिर ठीक है यह ऐसा अब क्योंकि हमारे सारे topics clear हो गया है हिंदू joint family coparsnery और partition ठीक है अब हम चलते हैं finally हिंदू succession app इसमें भी हम step by step चलेगे don't worry कोई भी doubt है सारे clear होते जाएंगे ठीक है कोई भी doubts है just wait next clause में हो सकता है वो clear हो जाए next clause में हो सकता है clear हो जाए तो once वो section complete हो जाए उसके बाद आप देखेगा आप को clear हो जाएंगे doubts में diagram बना के at the time आपको समझाती भी junk ठीक है और कुछ students को हो सकता है calculations करने भी problem हो calculation कैसे करनी है मैं वो भी बता दूंगी don't worry ठीक है देखें सबसे पहले तो होता है defines इसके अंदर कुछ words यूज किये गए है different जो अभी तक आप नहीं पढ़े होंगे सबसे पहले तो हम उनको ही देख लेते हैं सबसे पहले वर्ड है intestate इसका क्या मतलब होता है क्योई बता सकता है when a person who dies without making a will as to the disposition of his property देखें अगर कोई व्यक्ति बिना विल बनाए उसकी death हो जाती है ठीक है for example यह F है father है father के पास अपनी कोई separate property है ancestral वाले की बात नहीं कदीम है ancestral है तो co-personary है obviously तो वो कैसे कैसे जानी है वो already decided है अब लेकिन इसके father के separate हिस्से की बात कर रहे है इसका कोई हिस्सा है और इनकी death हो जाती है बिना कोई विल बनाए तो इनकी property आगे कैसे किसके बास जाएगी तो अगर विल है अगर यह विल बनाके गए है तो ठीक है वो अपलाए होगा but otherwise विल नहीं बनाके गए तो हिंदू सक्सेशन आप जो है अपलाए हो जाएगा हिंदू सक्सेशन आप पी आप से जो भी आपको class 1, class 2 agnates, cognates पहुत सारी classes दे रहे हैं उस हिसाब से जो है property आपकी dispose हो जाएगा इसी बात clear? तो interstate वो person है जो जिसकी death हो जाती है without making a will अगर वो will बनाके गए होते तो कोई दिक्कत होती नहीं उनकी property चली जाती जिसके नाम पे वो will बनाके गए थे पड़ वो will बनाके गए नहीं तो उनकी property का करे क्या क्या करे? वो ही बताया है हमें हिंदू सक्सेशन आप के अंदर ठीक है? इतनी सी बात clear है? अब इसके अंदर और क्या words है? टेस्टिमेंटरी टेस्टिमेंटरी क्या होता है? बताईए बता सक्ट्यों आप? माम सक्स डिस्पोजिशन बाई विल ठीक है तो डिस्पोजिशन बाई विल हो गई तो वो तुम्हें आपको अलड़ी बताई चुकिए हूँ विल कर दो अधर्वाइस हिंदो सक्सेशन आप भी साप से देखेंगे तो यह तो सिंपल सी चीज है थी दूसरा है एगनेट और कॉगनीट एगनेट कौन होते हैं? बता सकते है कोई? अन्म्यूट करके बोल सकते हूँ मैं बन टू परसंस आर रिलेटेड थू मेल्स अली ठीक है देखिये यह लाइन कौनसी है? एगनेट और यह लाइन कौनसी है? कॉगनेट सीधी सी बात यह है हमारे पास जो रिलेशन्स आ रहे है थू मेल थू मेल हमारे पास जो रिलेशन्स चले जा रहे है वो है एगनेट और थू फीमेल जो हमारे चल रहे है थू फीमेल थू फीमेल कैसे यह डॉटर है डॉटर के बच्चे हुए तो थू फीमेल जो रिलेशन्स आ रहे है वो होते हैं कॉगनी ठीक है इतनी सी बात क्लियर है अभी हम इसको और डीटेल में देखेंगे बट अभी के लिए आप यह समझ लीजिए एगनेट वो रिलेशन्स होते हैं जो थू मेल चले आ रहे हैं बेटा उसका बेटा पर कोता ठीक है और कॉगनेट वो रिलेशन होते हैं जो की फीमेल से आ रहे हैं जैसे बेटी उसकी बेटी ठीक है तो एगनेट और कॉगनेट में यही अंतर है और हम आगे डीटेल में देखेंगे अभी के लिए आप इतना ही इसको समझ लीजिए ठीक है उसके पहले इसमें class 1 class 2 के hairs भी है वो कौन है वो भी हम आगे देखें ठीक है यह terms अभी तक clear है इसके अंदर कुछ और defines है full blood half blood uterine blood यह तो हम अल्रेडी हिंदो मैरिज आपके दौरान भी पढ़ चुके है ना full blood क्या होगा कोई यह father है और यह mother है इनके दो वेटे है इन दोनों का relation क्या हुआ half blood और uterine blood बताईए uterine यानि की uterus यानि की mother यानि की mother common है और father अलग-अलग है तो यह दोनों भाईयों का रिष्टा अपस में क्या हुआ uterine blood का और similarly half blood है जिसके अंदर की mothers अलग-अलग है इनके father common है लिकिन mother अलग-अलग है तो इन दोनों के बीच का रिष्टा क्या हुआ यह चीजे समझ आई यह हम Hindu marriage act के अंदर भी पढ़ सुके हैं उसके बाद आ जाते हैं हमारा कस्टम्स कस्टम्स मैं और रिपीट नहीं करूंगा आप अ लेक्टर आकर देख सकते हूं कस्टम्स हमने बहुत ब्रीफ में डिसकस किया कि भई कस्टम्स जो है क्या होते हैं लॉंग टाइम से विदाउट इंटरवेंशन यूज किये गए हैं और हिंदू की definition मी हमने first lecture के अंदर जब हमनी introduction to Hindu law किया था फो भी हमने cover कर लिया था तो हिंदू की definition भी आप उस lecture के अंदर से देख सकते हूं now finally जो important है वो है devam section number six section number six हमको basically चार चीज़े बतारा है पहली बात तो ये कि जो डॉटर है वो भी को पार्सनर है दूसरी बात जो डॉटर है उसका भी absolute राइड है तीसरी बात नौशनल पार्टिशन क्या होता है और चौथी बात पायस ओब्लिगेशन पायस ओब्लिगेशन क्या होता है ठीक है पायस ओब्लिगेशन क्या होता है यह चार चीज़े हमें बताईए ना section 6 के अंदर राइड तो कोई बता सकता है नौशनल पार्टिशन क्या होता है Ma'am, when intestator dies it will be deemed that before his death a deemed partition has happened it is for the purpose of allocation of shares ठीक है ठीक है, मैंने आपको बताया था जब आपको आपको को पार्सनली का topic करा रही थी तो मैंने आपको रूल अफ सर्वाइवरशिप समझाया थी कि A, B, C, D ये चार जनरेशन है, उम्में से कोई एक जनरेशन मर गई, तो बतारा चार की हिसाब से नहीं होगा, अब बतारा तीन के हिसाब से होगा, जो सर्वाइव करेगा, उसी को बतारा मिलेगा उसकी प्रॉपर्टी का है ना, जो सर्वाइव नहीं करेगा, प्रॉपर्टी उसको नहीं मिलेगी, ठीक है, ये था रूल अफ सर्वाइवरश, जो की सक्सेशन के आने के बाद खत्म होगी, कहा गया, भई वो मर गया, तो मर गया, लेकिन उसका हिस्सा उसे ही दिया जाएगा, पहले क्या हो रहा था, बीच में से अगर किसी के डेथ हो गई, तो चार की जगा, तीन जनरेशन में बाटेंगे, और उसको कुछ नहीं मिलेगा, लेकिन इसके अंदर इसरूल को हटा दिया गया, जो डैथ हो गई, उस परसन का हिस्सा रिजर्व करके रखेंगे, फिर उस परसन का वो हिस्सा आगे कैसे जाता है, ठीक है, आगे सक्सेशन के हिसाब से उस परसन का लिच्सा दिया जाएगा, इतना सी बात क्लियर, तो ये होता है notional partition अब हो सकता है आपको नहीं समझ आयो तो हम इसके लिए इसके diagram से देखेंगे तो हम एके करके सारी clause को समझते हैं देखें सबसे पहले हम फिर्स सबसेक्शन को देखें दो का जो डांटर है हम दोजार पांच में कमेंडमेंट की गई ती यहां थो मैं आपको बहुत बार बता चुकि हो याद भी हो गयाओगा जो डांटर है स्पहले यो को पार्स्नर भी ओड़िया होती थी लेकिन मैंने आपको बताय था पो पार्सनर है तो उनके पास राइट भी होता है को पार्शन कब से हैं कि पोई搞 आपको बनगए ऑझ बस। को पार्शन बने गए हिसाब सभय को पार्शन पृट्व को पार्शन है कब से जैसे उनका बइर तुब उन को पार्शन बन जाथ कि है अब जैसे ही जैसे sons के पास right है उस property के अंदर वैसे ही daughters के पास सारे rights है सारे rights सारी liabilities son और daughter की अब equal है ठीक है son और daughter की अब equal है ठीक है पहले क्या होता था जो आपकी coparsnery property है उसके अंदर को हिस्सा नहीं दिया जाता था daughters को लेकिन अब उस rule को change कर दिया जो coparsnery property है आपकी उसमें से भी daughters को हिस्सा दिया जाएगा उसमें भी daughter को coparsnery बना दिया गया ठीक है देखिए मैं आपको एक diagram से समझाने की कोशिश करती हो पहले की situation ठीक देखिए ये एक situation है पहले क्या होता था for say कोई भी property है तो उसका बटवारा कर दिया जाता था जैसे charge अने है एक property है तो one two three four मैंने इसको क्यों नहीं गिना मैंने इसको क्यों नहीं गिना मैंने इसको इसले क्यों नहीं गिना कि जो wife mother या grand mother होती है ये partition claim नहीं कर सकती पर जब भी partition होता है इन्हें भी हिस्सा दिया जाता है तो अभी partition हो रहा है तो इसे हिस्सा दिया जाएगा न वाइफ है तो इस property के अब कौन हिस्सेदार हुए दोजाएट पांच से पहले one two three four तो one by four one by four one by four one by four ठीक है ये बाट दिया अभी हमने ancestral property को बाटा है ठीक है ancestral property को बाटा अब ये property ancestral वाली बटती अब ये है फादर की self acquired property ये है फादर की मतलब खुद की property separate हिस्सा है यानि की sorry इसका self acquired नी separate हिस्सा है इसका है अब फादर का separate हिस्सा ये आगया अब फादर की हो जाती है death अब फादर की जो one fourth property है फादर की जो one fourth property है ये किसके पास जाएगी ये किसके पास जाएगी ये जाएगी 1, 2, 3, 4 अब मैंने डॉटर को क्यों गिना मैंने डॉटर को इसले गिना क्योंकि कोपार्सनर नहीं है जो आपकी कोपार्सनरी की जो आपकी ancestral property है उसमें इसका को हिस्सा नहीं है लेकिन succession में तो although था ही न तो पहले जो बटवारा हुआ न वो उसकोपार्सनरी property का हुआ लेकिन अब जो पिता है उनके जो separate property है उनके मर जाने के बाद जो उनका हिस्सा है वो किसके पास दैगा ये decide हो रहा है तो ठीक है इनको तो इनका हिस्सा ancestral वाला पहले ही मिल चुका बेटी का लॉस हो गया तो ये पहले को पार्सनर नहीं ती अब ये जो one fourth हिस्सा है ये बटेगा चार one, two, three, four चार जने हैं तो four into four तो अब देखिए बेटी का लॉस हो गया न अगर ये को पार्सनर होती तो उसे ancestral property यानि की जो कोपार्सनरी property थी उसमें से भी हिस्सा मिलता one by fourth का जो इन सभी को मिला है लेकिन daughter जो है पहले नहीं होती थी कोपार्सनर तो उसे कोपार्सनरी property में से कोई भी हिस्सा नहीं मिला although succession के हिसाब से जब उसके father की death हो गई तो succession के हिसाब से जो father की separate property थी उसमें से इसे हिस्सा मिला ठीक है तो पहले इसे ये one by fourth हिस्सा जो का पार्सनरी property था वो नहीं दिया जाता था इतनी सी बाद clear है ये diagram clear हुआ इससे अब देखी after 2005 क्या होता है अब देखी अब देखी अब बेटी को भी हिस्सेदार बना दिया को पार्सनरी प्रॉपटी में जो ancestral प्रॉपटी है जिसका बटवारा किया जा रहे है उसमें बेटी का भी हिस्सा होगा तो calculation कैसे करनी है जैसे एक प्रॉपटी ये है तो कितने जने हैं पहले गिन लोगे 1, 2, 3, 4, 5 तो 1 upon में 5 लिख लो कि 5 possals है ठीक है ये तो हो गया ancestral property का अब सब के जो है हिस्से आगए अब ये father का 1 by 5 जो है father का separate हिस्सा है अब father की हो गई death और इन्होंने will भी नहीं बनाई थी कि जो मेरा हिस्सा है यी किसको जाएगा तो अब ये जो father का जो separate हिस्सा है ये succession की हिस्सा आप से जाएगा किसको जाएगा wife, daughter, s1, s2 तो कैसे हम इसको calculate करेंगे 1 by 5 इनकी जो है 1 by 5 इनकी जो है property है separate कितने जने है 1, 2, 3, 4 तो इस 5 को into 4 कर देगे ठीक है क्योंकि चार्जरनों के पास जने तो जितने लोगों में बाटना है तो इस 5 को उससे multiply कर देंगे तो 1 by 20 प्लस 1 by 20 प्लस ठीक है पहले जो है daughter को घाटा हो रहा था उससे ये वला हिस्सा नहीं मिल रहा था लेकिन अब उससे ये भी मिल रहा है और यानि कि जो पार्सनरी प्रॉप्टी है उसमें भी हिस्सा मिल रहा है और जो father की separate प्रॉप्टी है उसमें भी हिस्सा मिल रहा है इतनी सी बात clear calculation भी करना आ गया अगर किसी student को problem होती थी ठीक है कैसे करना है जितने लोग होंगे उतने को ही denominator से multiply कर दो देखिए second point कहता है कि absolute right after partition separate property हो गई थी ना father की अब after partition वो father की separate property है उसकी वर्जी वो अपना separate वाले हिस्सा किसको देना चाहते है मैं आपको और एक्जांपल कराऊंगी जब नोशनल पार्टिशन कराऊंगी अभी इनकी और जो पीडिया है जैसे sun को बट गया अब आगे करेंगे अभी सिर्फ इस वाले ग्राफ में आप सिर्फ डॉर्टर को समझो और यह समझो कि जो प्रॉपर्टी थी उसमें जो separate हिस्सा है पहले सिर्फ उसी के लिए मिल रहा था अंडर सक्सेशन डॉर्टर को फाइस्टर यह एंसेश्ट्र प्रॉपर्टी से कुछ नहीं मिल रहा था लेकिन अब 2005 की अमेंडमेंट के बाद डॉर्टर को एंसेश्ट्रल प्रॉपर्टी से भी मिल रहा है और फाडर का जो separate हिस्सा है उसमें से भी सक्सेशन के थुरू हो तो मिल पहले भी मिल रहा था अब भी मिल रहा है ठीक है इतनी सी बात क्लेम कर सकती है तो यानि कि प्रॉपर्टी को डिस्पोज कैसे करना है प्रॉपर्टी को डिस्पोज कैसे करना है वो भी वो अपने अकॉर्डिंग वो जो डॉटर है वो कर सकती है वो इसका राइट है उस प्रॉपर्टी के उपर उसका पार्टीशन हो गया उसको अपना सेपरेट पार्ट जो है वो उसका आ गया तो उसकी मर्जी है उसकी प्रॉ कर सकते हो इस प्रॉपर्टी दूसरा दूसरा जो पॉइंट है वो इतना टेक्निकल नहीं था इस बहुत क्लियर है तीसरे पर चलते हैं जो मेन है देखें पहले क्या था राई तो रूल ऑफ सर्वाइवर्शिप अब जो है रूल ऑफ सर्वाइवर्शिप हट गया था तो अब क्या हुआ जो पोसन की डैथ होगी जिस भी पोसन की डैथ होगी For example, ये है, फादर की डेथ हो गई, उनकी वाइफ है. अब देखे, फादर की डेथ हो गई, तो सक्सेशन कैसे करेंगे हम फादर की प्रॉपर्टी का, हमें तो यही नहीं पता फादर की सेपरेट प्रॉपर्टी कितनी है, क्योंकि जो एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी है, उसमें तो पूरी फादर की थोड़ी है, उसमें तो खुद तो separate property प्रोपर्टी पर अप्लाय हो रहा है ना युद्वाइज जो को पार्सनरी प्रोपर्टी है उसका तो partition होगा पहले, separate property निकाली जाएगी, फिर वो separate property जाएगी partition में कैसे मैं आपको बताती हूँ national partition पर ये मतलब है जैसे कि rule of survivorship पहले होता था जो जिन्दा है उसी को हिस्सा दिया जाएगा जो मर गया उसको नहीं दिया जाएगा तो ऐसा नहीं होगा जो फादर है को कवा सेस्सार हो गई लेकिन ।क सेसं लपी सब्धिक करेंगे पार्टिशन कैसे करेंगे मैंने आपको बोला था एक टाइम पर दो जन्रेशन के पीच में पार्टिशन होता है तो जो एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी है सबसे पहले हमने उसका पार्टिशन कर दिया क्यासे कर दिया एक property है ancestral उसके चार हिस्से करेगी क्योंकि एक बार में दो generations के बीच में होता है यह है न दो generations है न तो 1 by 4 1 by 4 1 by 4 and sun को भी मिलेगी 1 by 4 ठीक है यह हो गया अब क्या होगा जो father है इसका यह हिस्सा आ गया 1 by 4 इसका यह हिस्सा आ गया 1 by 4 ठीक नोशनल पार्टीशन का कंसेप्ट समझ रहे हो समझ आ रहे है न सबको इतना Is it clear to everyone नोशनल पार्टीशन आपको समझ आ रहा है ठीक है देखिए अगर यह पार्टीशन हो गया एक बार यहाँ पे तो अब यह family जो है न यह अलग होगी चलिए हम इसमें यह example देते हैं कि F अभी मरा नहीं है F अभी मरा नहीं है वो जिन्दा है तो अभी वो जिन्दा है तो separate part उसने अपने पास ही रखता है पर partition हो गया अब यहाँ से यह family cut हो गए क्योंकि दो generation में होते हैं दो generation में partition हो गए अब इसको जो one-fourth जो हिस्सा है यह ancestral property से आया है यानि कि इसकी मरदी नहीं चलेगी कि यह will बना दे इसका यह separate हिस्सा नहीं है इसमें इसके बेटों का ठीक है इसमें इसके बेटों का अगर generations का भी हिस्सा है तो अगर S को will बनानी है अपनी property के रिगार्ड़ी तो उसे इस property में से पहले अपना हिस्सा अलग करना होगा क्योंकि इस property में खुद बा खुद इसके बेटों का भी हिस्सा है जिससे वो अपने बेटे को अलग नहीं कर सकता क्यूंकि S की खुद की property नहीं है S को भी अपने ancestors से आई है तो 1 by 4 में से पहले S को अपना हिस्सा निकालना होगा है ना तो कैसे निकालेगा यह अब मैंने आपको बताया था कि भाई जब भी ancestral property का partition होगा तो wife को भी स्सा दिया जाएगा तो इसकी wife है है ना तो अब कितने लोगों में पटवारा करना है तो अगर S की debt भी हो गई है तो नोशनल पार्टिशन के हिसाब से ही माना जाएगा कि यह जिंदा है ठीक है तो पहले इसका हिस्सा दिया जाए तो इसे उसके बाद यह depth भी हो गई है तो इसका हिस्सा जो है succession के हिसाब से चला जाए तो S के पास आया 1 by 4 ठीक है कितना जाने है 1 2 3 और 4 तो 4 into 4 16 तो separate हिस्सा आया इस property में S का 16 ठीक है अब इतना हिस्सा जो है separate भज़ गया S का अब S की मर्जी है कि यह इसकी will कराना चाहता है मेरे मरने के बाद किसके पास जाएगी इसने will करार रखी थी तो ठीक है अगर नहीं करारी रखी थी तो यह 1 by 6 ठीक हिस्सा जो है यह कैसे जाएगा आगे यह कैसे जाएगा आगे वो हम देखते हैं अब 1 by 6 ठीक हिस्सा है यह इसने will नहीं करार रखी succession से जाएगी तो कैसे जाएगी कोई calculate करके बता सकता है 1 by 48 कैसे या मिनी कितने persons आपने consider किये मैं 1 by 48 नहीं होगा I think 1 upon 16 into 4 मतलब denominator में 4 की की उपर जो इसकी widow mother है उसको भी जाएगी ठीक है 1 by 64 होगा ठीक है clear हो सकता है कुछ students को problem आ रही हो देखे students जब तक आप rules याद नहीं करेंगे rules देखे आप याद कीजिए यामीनी को rule याद था कि mother और wife को भी हिस्सा देंगे जब भी बटवारा होगा mother और wife को भी हिस्सा देंगे देखे तो उसने याद रखा rules को तो वो answer बिल्कुल सही solve कर पाए तो इसी तरीके से आपको rules याद रखने आपको clear होगे अगर rule ये है कि पहले ancestral property है उसका बटवारा कीजी ठीक है आपका फिर separate हिस्सा जो है वो आ जाएगा separate हिस्सा आ गया फिर will बनानी है तो will बना दो आपका separate हिस्सा है वो या फिर वो succession के हिसाब से चला जाएगा तो इस case में भी यही हुआ I hope आपको clear हो गयाँ students बाकी students को भी clear हुआ otherwise मैं repeat भी कर सकती हूँ students बताइए हर्षना clear right in the chat अगर किसी को कोई doubt है तो should I proceed further ठीक है सभी को समझ आ गया good ठीक है अब इसकी subsection 4 क्या कहता है यह पहले क्या था before and after दोनों बताते है शपर सुर्ग रख्ग दिजब और का पहाँ Ohh झाल झाल देखिए कोई concept सुन जा सकते हैं इसका यह तो बहुत सिंपल है एक भी दिया में स्क्रीन पे जो हेडर है इसके पाइस obligation क्या होता है पाइस obligation यू कान जस्ट अन्मूट अन्स्पीक अन्मूट अन्स्पीक चाट में आप नहीं लिख पाएंगे इतना ओके देखिए मैं ही समझाती हूँ पाइस obligation यानि कि क्या कहा जाता था कि भई जब तक आप अपने ancient की हमारी theory क्या थी कि भई जो भी अपने कर्ज है मरने से पहले आप चुकता करके जाओ भर के जाओ अधरवाइस आपको मौक्ष नहीं विलेगा तो उस केस में क्या होता था कि भई जो सन है पोता है पर पोता है वो लग जाते थे इस काम में कि जो हमारे disease father या grandfather या great grandfather है उनके हम debts भर दें ठीक है कोई कर्जा ले रखा है कुछ भी ले रखा है लोन ले रखा है तो हम भर दें अधरवाइस उनको मुक्ती नहीं मिलेगा तो हिंदू लाओ में कही ना कहीं customs जो है वो है ही ठीक है उसी के according है codify हुआ है तो before 2005 हिंदू में भी क्या था ना कि भाई जो son grandson great grandson थे वो liable थे अपने father grandfather और great grandfather के करजे भरने के लिए उनके उपर personal liability ढाली जाती थी कि तुम भरो लेकिन after the amendment of 2005 ये कर दिया कि भाई इनकी personal liability नहीं है इनकी personal liability नहीं है जो करजा लिया था इनके father ने लिया था इनके great grandfather ने लिया था या great grandfather ने लिया था उसके लिया इनको इनके ऊपर personal liability ने ढाल सकते है ठीक है For example, अगर उन्होंने कोई लोन ले रखा है बैंक से, फादर ने कोई लोन ले रखा था बैंक से, अब फादर की डेथ हो गई और लोन तो भरा नहीं गया, लोन तो भरा नहीं गया, तो ऐसा हो सकता है कि first of all ये option दिया जाएगा, अगर सन के पास आती है वो property, तो सन जो है बैं manager of the court, वो property sell करके, अपनी जो है, rest of the loan का जो amount है, वो ले लेगा, लेकिन personal liability बैटे के उपर नहीं डाली जा सकती कि भई अपनी जेब से भरो, उसका घट जाओ, अब आएसा obligation होता क्या है, बता सकते है कोई, can just unmute yourself and speak up, son's moral obligation to pay off his father's or father's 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 dad, ठीक है, जो भी करजा लिया है, जो भी करजा लिया है, इस पे spiritual जो चीजे है, उसके benefit के लिए ऐसा कहा जाता था, कि जो sons है, उनको अपने father का करजा, जो की disease है, उनकी death हो चुकी है, तो देना पड़ेगा, otherwise उनको मोक्ष नहीं मिलेगा, हैना, यही theories होती थी हमारी पहले, तो उसी के basis पे यह codify होते गए, rules, regulation, laws, right, customs का भी एक बहुत बड़ा role है इसके अंदर, हैना, तो उसी से यह concept आया, तो लेकिन इसमें अब amendment हो चुका है, लेकिन पहले की जो situation थी, उससे काफी questions आते है, means मे before 2005, before 2005 क्या था, इससे मैं आपको last class में बिगताया, जो sun था, grand sun था, great grand sun था, इन्हें अपने जो father है, यानि कि इनके grandfather लगेंगे और उनके great grandfather, यानि कि बेटा, पोता, पर पोता, तो वो liable है, इनके depths भरने के लिए, इनकी personal liability भी रहती थी, before 2005 की बात कर रहा है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है, यह किसी भी चीज के लिए जो है, करजे लेते रहेंगे और यह चुकाते बना यह पागल थोड़ी करजे लेते रहें किसी भी चीज के लिए और यह बढ़ते रहें, तो कुछ rules थे, उन rules के according ही पता चलता था, अब यह वो depths पे करने के लिए liable है या नहीं liable, किसी को पता है यह rules? सब सब पहला question जो means में पूछा जाता है होता है, untainted okay, untainted depths क्या होते है, English word है, tainted, बता सकता है कोई? अगर आप चाते हैं, which is not touched, or which is not interfered with, देखें, यहाँ इसका बतलब है not immoral, अगर वो depths किसी immoral purpose के लिए लिए गए है, ठीक है? यानि की, for example, father ने अपने alcohol consumption के लिए वो कर्जे ले लिये हैं, या फिर addict हैं किसी चीज के, या concubine रखी हुई है, या किसी भी तरीके के immoral चीजों के लिए रखे गए हैं, right? तो वो हो जाते हैं आपकी, tainted depths, या फिर यहाँ word यूज किया गया है, तो जब वो immoral depths है, ठीक है, यह depths कौनते हैं, immoral depths हैं अब यह depths क्या हैं, students, यह tainted depths है, अब यह भारिका depths है, immoral depths है, तो इस case में, इस case में sun जो है liable नहीं होता, इस case में जो sun liable नहीं है, sun यानि कि तीनों की बात कर दिए हैं, ठीक है, क्योंकि वो tainted depths हैं, यह वली बात समझाई, अगर किसी ने किसी person को, अगर कोई person कहा रहा है कि sun मेरा debt जो भरेगा, grandson मेरा debt भरेगा, great grandson debt भरेगा, तो उनको proof करनी होगी, तीन चाल चीज़ें, सबसे पहली बात तो कि वो untainted debt है, immoral debt वो नहीं है, ठीक है, immoral debt जो होता है, वो होता है, tainted, तो सबसे बहला दिखाना पड़ेगा, कि वो untainted debt है, तभी son, grandson और great grandson जो है, libel हुआ करते थे, ठीक है, दूसरी बात यह, कि father जो थे, father जो थे, उन्होंने एप किया है as a prudent man, कि उस जगा पर कोई और भी समझदार रखती होता, तो वो debt लेता, दूसरी बात, यह आपको prove करनी होगी, और तीसरी बात, कुछ property alienate की गई है क्यों, क्यूंकि debt लिया था उसने, कोई कर्जा लिया था उसने, अगर यह सारी चीज़े आप दिखा दो, कि हाँ भई कर्जा लिया था, alienation कर रखा है property का, या फिर हाँ भई उस case में जो है, कोई prudent man दूसरा भी होता, तो वो भी कर्जा लेता, या फिर वो जो debt कर्जा लिया भी है, किस immoral purpose के लिया है, moral purpose के लिया है, है ना, तो यह जो सारी बाते दिखा दोगे, तो भई यह sun liable हो जाए, लेकिन sun क्या करेगा, अगर sun यह proof कर दे, obviously सामने वाली party तो करेगी, DJ से अपने debt से यह, अगर sun यह proof कर दे, कि भाई वो tainted debt से है, immoral debt से है, तो फिर sun liable नहीं होगा, पर यह बात कब की है, before 2005, I hope यह वाली बात clear होगी students, ओके लिखिये फटाफट, फिर मैं इसको erase करती हूं, ओके, चले, लेकिन after, इसको हटा दिया, sun की कोई भी personal liability नहीं है, sun की अब कोई भी personal liability नहीं है, ठीक है, sun की personal, sun अपने जेब से निकाल के नहीं देगा, father के लिए हुए debt, ठीक है, तो कहा गया कि जो repayment होगी, debt की, ठीक है, जो हिंदू debt लेगा, जो कर्जा लेगा, वो ही उसे भरेगा, otherwise और किसी की liability नहीं है, तो जो हिंदू कर्जा लेगा, उसी की duty है, उसी की अपनी personal liability है, उसे repay करने की, ठीक है, ये after 2005 की situation है, जिसने loan लिया, उसी की personal liability है, repayment करने की, बाकी कोई भी liable नहीं है, ठीक है, after 2005, ठीक? चलिए, ये तो छोटी सी बात है, अब आगे चलते हैं, देखे, इसको बताने से पहले, मैं आपको बताना चाहूंगी, classification कैसे रहती है, एक्स्प्लेइन कर सकते हैं, इन five points को मैं क्या खहना चाहती है, property की inheritance, property की succession किस order में हूँ, इनका क्या मतलब है, जैसे कि कोई A person है, या तो ये will बना देंगी, अब will नहीं बनाई, तो succession के हिसाब से जाएगी property, succession के हिसाब से students जाएगी अगर property, तो सबसे बहले ये property का हकदार कौन होगा, तो class 1 के अंदर जिन जिन लोगों के नाम है, पहले उनको दी जाएगी, अगर उसमें भी कोई नहीं है, तो class 2 के लोगों को दी जाएगी, इन दोनों में नहीं है कोई, फिर इनको देखेंगे, इनको देखेंगे, चारो classes में से कोई भी नहीं है, तो भई गई, गवर्मेंट के पास, ठीक है? इतने सी बात क्लियर है? तो भई अब वो लोग कौन है, जो class 1 में है, या class 2 में है, एगनेट और कॉगनेट, तो मैं आपको अल्रेड़ी बता चुकी होते क्या है, तो कौन-कौन से लोग, कौन-कौन सी classes में रखे गए हैं, जिसे कि A की कोई विडो भी होगी, एकी मदर भी होगी, एके फादर भी होगे, एके सन भी होगे, एके डॉर्टर भी होगे, इनके सन होगे, इनकी डॉर्टर होगी, इनके सन होगे, इनकी डॉर्टर होगी, ठीक है? इसकी विडो भी होगी, तो कैसे, कौन class 1 में रहेगा, कौन class 2 में रहेगा वो सब जानेंगे अब हम ठीक है इतनी सी बात clear तो सबसे पहले class 1 को देखते हैं सबसे पहले class 1 को देखते हैं तो I would say कि x schedule दिया होगा class 1 का तो आप वो जरूर खोल ले चली कोई बता सकता है वैसे in general class 1 में होते कौन कौन है अगर किसी ने पढ़ रखा हो पहले बताईए माम टोटल 16 एयर्स होते हैं जिसमें से की 11 फीमेल होती हैं 5 में होते हैं उसमें से कुछ प्राइमरी एयर्स हैं क्योंकि बहुत सारे हैं तो मैं कुछ प्राइमरी बता देती हूँ जैसे मदर विडो सन डॉटर फिर उन के प्रीडिजीज चिल्रेन के चिल्रेन टेक हैं जैसे स्केड्डीओल निकालीजी जैस्ट म्यूट योसेल्स एवरीवन टेक आ उट शेक्ड्यूल आप झाल झाल ना लिट जस्ट ट्रॉ विद्मी देखिए यह कोई पर्सन है इसको बहुत नीट आंड क्लीन ब्रॉ करना यह बहुत हेल्प करेगा मैं यह ना हेडिंग एरेस कर रही हूँ कॉस आप लॉट आफ लॉट आफ लॉट अफ स्पेस लॉट कि क्या है यह पी पर्सन है जिसकी डेथ हुई है ठीक है अब कौन कौन आएगा क्लास बन में सबसे बहली बात तो इनकी मदर ठीक इनकी विड़ उसके बाद पहिजा बनाए है कि एक सन मनाईए एक और सन मनाईए एक और सन मनाईए एक डॉर्टर बनाईए जिनके उपर मैं ब्रैक्टिट्स लगा रही हूं स्टुडेंस समझ जाए कि वो डिजीज़ है उनकी डैथ हो चुकी है तो डाइग्राम में तीन सन है वन इस लाइफ और डिजीज़ हैं और डॉर्टर भी ऐसे वन इस लाइफ और डिजीज़ है अब यह डिजी़ है इसकी व अब और कौन-कौन से रिलेशन आ जाएंगे देखिए इस से जो सारे रिलेशन्स चलेंगे स्टुडेंट्स और किसके चलेंगे पी के ठीक है यानि कि पी के प्री डिजीज सन यानि कि वो सन जिसकी ढहत हो चुकी है उसका बेटा या फिर डॉटर और प्री डिजीज सन और पी इतनी सी बात क्लियर यह क्या है अब इसकी एक डॉटर थी वो आपने अलाइव बनाई इनकी बात कर दी सन और प्री डिजीज सन डॉटर और प्री डिजीज सन यानि कि पी का बेटा बेटा जिसकी बेटी की विडेथ हो चुकाई है और इसकी बेटी की बेटी इतना क्लियर है ठीक यानि कि यह कौन है पी की पोती और पी की पोती की भी बेटी है ठीक प्री डिजीज सन की प्री डिजीज डॉटर की डॉटर ठीक उसके बाद यह प्री डिजीज सन है और इनके बेटे की भी डेथ हो चुकी है यानि कि पोते की भी डेथ हो चुकी है इनकी है विडो ठीक है अब एक परपोता है और एक परपोती ठीक है अब आ जाते हैं डॉटर पी अब ये एक डॉटर है जैसे एस है एसी डी है अब अगर प्री डीजीज डॉटर है तो उसके भी पीछे वो छोड़के गई होगी है ना या तो यह थोड़ा बड़ा डाइग्राम हो जाता है यहां पर प्री डीजीज डॉटर अपने पीछे या तो अपने सन को छोड़के गई होगी या तो अपनी डॉटर को छोड़के गई होगी ठीक उसके बाद अगर यह तो अलाइव वालों की बात होगी अगर इसके डॉटर के सन की डेथ हो चुकी है और इसकी कोई डॉटर है ठीक और डॉटर की डॉटर की डेथ हो चुकी है बट डॉटर को क्या है डॉटर के भी बच्चे अलाइव है यानि की इस प्री डीजीज डॉटर की pre-disease daughter की son है और daughter है clear हुआ chart बना लो ये once आपका chart complete हो जाए students, chat में आप ok लिखिए so that, आगे चलू so this is your chart of class 1 here's, इसके अंदर आपके 11 females है और 5 आपके males है right इसके अंदर आपके students 11 females है और 5 आपके males है, ठीक है अगर count करें तो आपके males कौन कौन से है कोई बता सकता है females count कीजिए चलिए अपने अपने चार्ट में कीजिए जो bracket वाली है वो count नहीं करनी है आपको उनकी तो death हो चुकी है न देखे तोटल 11 females है तो आपका diagram एकदम correct है और males आपके आने चाहिए 5 देखिए, males अगर आप count करोगे तो 1 इस ब्रांच में 2 3 4 और ये 5 सभी का okay diagram अगर 11 females आ जाती है और 5 males आ जाती है that means आपका diagram बिल्कुल correct है ठीक है आपने बनाना कैसे है exam में आपने ऐसी बनाना है diagram bear act तो आपको मिली जाती है ठीक है ठीक है उसके अंदर आप 2 disease sun बना देना ठीक है एक daughter alive एक son alive और एक daughter diseased अब इस sun ये diseased है तो इसकी video भी होगी इसके further आगे relations बनाना over the time जब आप questions करते रहोगे इस chart को देखके आपको ये chart mind में याद हो जाए ठीक है बट फिर भी चार्ट बनाने के बाद question solve करने से पहले हमेशा आप check कर लेना check कैसे करोगे आप 11 males होनी चाहिए और 5 males होनी चाहिए इतनी सी बात clear है लीखे कुछ persons ना पहले क्या थे इनमें से भी कुछ persons class 2 के अंदर थे पर उन्हे न class 2 के अंदर डाल दिया class 1 के अंदर डाल दिया class 2 से उठाके class 1 के अंदर डाल दिया 2005 की amendment के बाद ठीक है कौन-कौन से थे वो अब देखिए इस चार्ट के अंदर although आपको बहुत सारी inequalities दिखेंगी देखिए ये daughter है three disease daughter है of three disease son अब इस daughter का हो सकता है बेटा भी हो सकता है बड़ सिर्फ बेटी को first class में डाला गया इसके बेटे का क्या उसको तो डाला नहीं किया ठीक है ऐसी इसके साथ है ठीक है ऐसी इसके साथ है ठीक है इसमें भी son है जो Son of three disease daughter ठीक है अब ये भी डिसीज सन है, सन की सिर्फ डॉटर को डाला गया क्लास बन के अंदर इसका सन भी तो हो सकता था उसको तो डाला नहीं और तीसरी बात ये ये दोनों भी जो है पहले कहां थे क्लास टू में थे पर इन चारों रिलेशन्स को उठा कर अब क्लास बन में डाल दिया 2005 के बाद ठीक है, although amendment करके इसको हटाया नहीं गया है क्लास टू से, सिर्फ क्लास बन के अंदर आड कर दिया बढ़ क्योंकि ये क्लास बन में भी है, क्लास टू में भी है तो हम इनको क्लास बन का ही मान के चलेगे, ठीक है इतनी सी बात क्लियर है अब इस डाइग्राम में स्टुबेंट्स जो आप मदर देख रहे हैं यह कौन सी मदर है पी के मरने के बाद उसकी प्रॉपर्टी सक्सेशन में उसकी बायलोजिकल मदर को जाएगी उसकी अडॉप्टिव मदर को जाएगी या उसकी स्टेप मदर को भी जाएगी या फिर अगर उसकी मदर ने रीमयारी कर लिया है या फिर अपना हिंदु धर्ण से कोई और धर्ण की हो गई है या एडल्टरी कर लिया है या कुछ भी इस तरीकी की चीजे करी है तो फिर क्या मदर को मिलेगा क्या नहीं मिलेगा उसका share जुसको P से आने वाला था through succession तो हम यहीं देखेंगे Students, सबसे पहली बात तो यह याद रखो कि अभी हम सिर्फ class 1 की बात करें है अब आपको सबसे बड़ी equality तो यही दिख रही होगी कि P के मरने के बाद inequality यह दिख रही होगी कि P के मरने के बाद M को, यानि कि उसकी mother को दिया हुआ है पर father भी तो father भी तो है ना father का क्या? अगर father भी alive है, तो father को तो class 1 में रखा ही नहीं गया तो inequality तो है कहीं जगाओ पर पर आपको अपना खुद से मतलब morally कुछ भी नहीं देखना है कि भई पर father भी होता है equality है ना, पर आपको इसके rules के हिसाब से चलना है जैसे कि मैं आपको first class से कह रही हूँ ठीक है, चलिए, inequality की बाते चोड़ते हैं, mother के बारे में देखते हैं तो student जिस mother की बात की गई है सबसे पहली बात तो ये mother, biological mother की बात की गई है और adoptive mother भी इसके अंदर है ठीक है लेकिन जो step mother है जो step mother है वो नहीं है included वो included नहीं है इत्ती सी बात clear? ठीक, उसके आगे अब इस mother का ये child जो P है इस mother का ये P जो child है ये legitimate है या illegitimate है इससे कोई फरक नहीं पड़ता क्योंकि मदर के लिए तो legitimate ही है और बच्चा जो उसकी coke से जन्दा है तो illegitimacy ये legitimate का कोई भी effect मा के right पे नहीं पड़ता ये बच्चा चाहे legitimate हो illegitimate हो मा को succession में हिस्सा मिलेगा ही मिलेगा तीसरी बाद अब ये जो mother है adoptive mother हमने देखा था कि unmarried ही हो सकती है ना तो अब ये जो mother है married है unmarried है unchaste है इसने adultery कर ली या किसी और के साथ live-in relation में रहती है या remarry कर लेती है या कुछ भी करती है in fact अपना conversion कर लेती है अब ये हिंदू थी हिंदू से ये muslim बन गई तो ये जो सारी बाते है इस मा के right पे कोई भी effect नहीं डालती इस मा का ये बच्चा legitimate है illegitimate है कोई भी फरक नहीं पड़ता बस ये देखना है कि मा biological है या adoptive है दोनों को ही उनका right मुलेगा बाकी सारी बातों से कोई फरक नहीं पड़ता मा तो मा ही है ठीक है चाहे वो unmarried हो unchaste हो adultery करी हो live-in relation में रह रही हो दूसरे धर्म में चली गई हो that does not matter ठीक है all these things does not affect the right of the mother निसी बात clear है चाट में respond करते जाईए तक मुझे पता चलते रहे आप सबको समझ आ रहे दूसरी बात चलते हैं विडो पे सारे relation students हम P के देखेंगे P की property जो है ये succession में जा रही है तो P की mother के बारे में तो हमने देख लिया अब P की विडो के बारे में देखते हैं P की विडो को कितना शेर मिलेगा P की property से P की विडो को उतना ही शेर मिलेगा P की property से जितना उसके sun को दिया जाएगा यानकि इसके sun का और इसकी बीवी का जो शेर है वो equal रहेगा ठीक है तो share रहेगा जो विडो का इस equals to the sun इतनी सी बात clear अब ये बात तो आई जब इसकी एक ही विडो थी ठीक है जैसे कि हमने partition में क्या देखा था अगर एक बीवी है तो एक share अगर अलग अलग बीवी है तो सबको अलग अलग share जा रहा था है ना 1 by 3, 1 by 3 लेकिन succession में students ऐसा नहीं है जैसा partition में अगर एक से जादा बीवी है तो उनका अलग अलग share था succession में ऐसा नहीं है एक से जादा है तो हम उनको एक ही मानेंगे है ना हम उनको एक ही मानेंगे और उनको एक ही share मिलेगा जैसे कि 1 3rd या जो भी जो भी share बन रहा है वो दे दिया और ये आपस में बाट लेगी ठीक है तीनों को एक ही मानेंगे और तीनों का एक ही हिस्सा निकलेगा फिर आपस में ये तीनों हैं जो बाट लेंगी ये point clear है अब कुछ students सोच रहोंगे Hindu marriage में तीन बीवियां कहां से आ गई है ना भाई हमने कहा था कि monogammy का concept आया बाद में पर उससे polygammy का चल रहा था पर इसका मतलब ये नहीं है जो पहले से शादिया और रखिया वो invalid हो गएगी और पुरानी वाली तो validity है ना तो उनकी बात कर रहे हैं ठीक है चलिए this was about ये basics थे अब देखिए तब क्या होगा ये तो इनकी valid marriage है जब तो बात clear ये पी मर गया तो बचारी है तो इसकी के बाद P के death होगे यानि की यानि की P जो था ये दोनों थे कापल है ना लेकिन इनका क्या होगे दिवोर्स अब दिवोर्स हो गया तो ये husband wife रहे ही नहीं ये husband wife रहे ही नहीं अब ये husband wife रहे ही नहीं तो P की death भी हो जायागर दिवोर्स के बाद तो ये वारत जो उसकी पत्नी थी ही नहीं पहले दिवोर्स हो चुका है तो ये इसकी की विद्वा पी की विडो नहीं हो and she is not entitled to inherit his property ठीक है क्योंकि पहले ही डिवोर्स हो चुका है पहले ही रिष्टा खतम हो चुका है उसके बाद पी की डेथ ही तो ये इसकी विद्वा नहीं है क्योंकि इनका रिष्टा तो पहले ही खतम हो चुका है बाद तो तब होती न जब इसकी वो पत्नी होती और जब उसके पती की डेथ हो जाती इतना सा पॉइंट क्लियर है तो ये बात held हुई थी students रामकती versus महीला शामवती के case रामकती versus महीला शाम वती 2000 ठीक है सीधा सा लॉजिक आपको स्टुडेंस ये याद रखना है सीधा सा आपको ये लॉजिक रखना है कि विड़ो वही होगी जिसका P के साथ as a husband wife का रिष्टा होगा valid जिनकी marriage होगी valid marriage होगी जो valid wedded wife जो होगी वही विड़ो मानी जाएगी ठीक है अगर इनकी शादी declared void या voidable उसमें भी हमने का था कि हम उनके बच्चे को तो protect कर लेंगे लेकिन husband wife का कोई भी रिष्टा नहीं रहता है ना void में तो बिल्कुल ही रिष्टा नहीं है लेकिन voidable में जब तक उस शादी को voidable declare नहीं कराया जब तक नहीं कराया voidable declare तब तक वो valid रहती है है ना तो this you have to see की valid marriage होनी चाइए इन दोनों के बीच में तब ही और जो है विद्वावानी जाएगी अगर पहले ही divorce हो रखा है तो ये P की video नहीं होगी और ये inherit नहीं करेगी ये सब बात तो हो गए divorce की voidable marriage है तो W उसकी कभी wife थी नहीं तो video कैसे होगी voidable में जब तक voidable declare नहीं कराएंगे जब तक वो उसकी wife रहेगी valid रहती है क्योंकि तब तक marriage तो लेकिन हमने पढ़ाता section 10 भी पढ़ाता हमने उसके अंदर जहाँ पे separate रह रही थी अब देखें divorce तो हुआ नहीं है पर वो separate रह रही है तो अगर वो separate रह रही है और उस दौरान P की death हो जाती है अगर उस दौरान P की death हो जाती है तो फिर ये महिला उसकी widow ही भानी जाएगी and she will inherit ठीक है देखें voidable marriage जब तक voidable declare नहीं कराई जाती हो तो valid ही रहती है तो तब तो entitled होगी ना उसकी video होगी ठीक है चलिए अब चलते हैं daughter पे daughter सबसे बहली बात तो जिस daughter की बात की गई है ये natural और adoptive daughter की बात की गई है इसमें step daughter step daughter included नहीं है step daughter कौन हुई for example ये कोई महिला थी इनकी पहले से एक daughter है पहले से एक daughter है फिर इन्होंने बाद में इस P से शादी करी तो P की तो लड़की नहीं है ना ये तो डबलू की है तो इन दोनों के बीच का रिष्टा जो है ये P के लिए ये लड़की जो हुई step daughter में तो इस daughter में सिर्फ natural और adoptive daughter है step daughter included नहीं है क्योंकि ये महिला की पहले से ये daughter थी और बाद में इनकी P से शादी हुई तो इसका इसका जो हिस्सा बनता है वो अपने ओडिजिनल जो इनका फादर होगा पहले उनकी property से बनता है तो basically समझाने की बात ये है कि इन दोनों का relation step daughter का ये होती है step daughter तो step daughter इसमें included नहीं है ठीक है येस खरशना शीक्यान रीमारी अगर ये widow है और इनकी valid marriage है इसको inherit हो गई property ठीक है इसको inherit हो गई property तो ये बाद में रीमारी अगर करना चाहती है तो obviously कर सकती है क्योंकि एक बार इसको पहले लेकिन अगर ये पहले रीमारी कर लेती तो इसको कुछ नहीं विरता ठीक है अब देखिए step daughter include नहीं है और illegitimate daughter भी इसमें included नहीं है illegitimate daughter भी इसके अंदर included नहीं है क्यों? क्योंकि जैसे ये couple है तो ये जो daughter होगी हमेशे अपनी मा के लिए तो legitimate होगी लेकिन father के लिए ये illegitimate हो सकती है है ना? तो illegitimate daughter का अपने father की property में वो कुछ claim नहीं कर सकती illegitimate की बात कर रही हूँ मैं जिसको कोई भी protection अंडर section 16 of Hindu marriage act भी नहीं मिली है ना? जो बिलकुली illegitimate है जिसको section 16 के अंदर भी protect नहीं किया गया तो illegitimate daughter इधर included नहीं है लेकिन वो daughter जिसको अंडर section 16 प्रोटेक्ट कर लिया गया था जिसको deem कर लिया था थी तो वो illegitimate ही लेकिन जिसको deem कर लिया था legitimate जिसको deem कर लिया था legitimate वो covered है इधर वो covered है इधर ठीक है यह हमारे पास case law से आया था गुर्णाम सिंग versus पूरन सिंग ठीक है law में यह था basically कि illegitimate daughters जो है cover नहीं होगी लेकिन गुर्णाम सिंग versus पूरन सिंग के case में यह आया कि at least जो जिनको आपने deem कर लिया legitimate अंदर section 16 कम से कम उन्हें तो राइड क्लास में ठीक है तो illegitimate daughter जिनको बिल्कुली protection नहीं दी गई वो तो covered नहीं है लेकिन under section 16 जो deemed legitimate उनको है उनको cover कर लिया गया था उस case के बाद ठीक है अब बात करते हैं ठीक है I hope students आपको यह सब बाते clear हो रही होंगी बहुत असानी से समझाने की कोशिश करी हूं मैं डाइग्राम के तुरू ज हुआ किरो तुरू झरें झरें कशल कर दो कि देखिए अब हमने डॉटर की तो बात कर ली कौन कौन सी डॉटर है बायलोजिकल अडॉप्टिव लेजिटिमेट डॉटर नहीं है टीम लेजिटिमेट वाली लेकिन कवर हो जाती है उसके इसलोग की वज़े से अब देखिए अब हम फोर्थ पॉइंट पर चलते हैं तीम रिलेशन हमने देखे विडियो का मदर का और डॉटर का अब हम देख रहे हैं सन और डॉटर और प्री डिजीज सन यानि की प्री पी का येवला सन जो अल्रेडी जिसकी डेथ हो गई है उसके सन और उसके डॉटर के बारे में हम देख रहे हैं ठीक है इनकी टरन कब आएगी इनहेरिट करने की जब इनके फादर की डेथ हो गई होगी है ना जब इनके फादर की डेथ हो जाएगी अगर इनके फादर अला तो इसकी branches नहीं बनाई है, लेकिन ये sun diseased हो चुका है, इसलिए इसकी branches मैंने बनाई है, तो सबसे पहले point तो यही है, कि अगर कोई daughter है, और अगर कोई son है, तो वो इनहेरिट तभी कर सकते हैं directly, जब उनके पास inheritance चब आएगी, जब S की death हो चुकी होगी, अगर ये alive है, तो S कोई मिल जाता है, जैसे मैंने alive S बनाया है, तो मैं branches बनाती ही नहीं पर, क्योंकि ये diseased है, इसलिए मैंने इसकी branches बनाई, तब इनके पास आईगी, तो first point यही है, कि the turn of these two will only come when their father will die, इनके father की S की death होगी, bracket बनाया है ना मैंने, that means इसकी death होगी, ठीक है, ये तो simple सी बात है कि legally valid जो marriage है, उससे बैदा हुआ था, अगर S जो है, valid marriage का जो son है, अगर वो है, तो ये बात होगी है, ठीक है, लेकिन वहीं हम देखें, कि अगर ये S, P का वो बेटा हो था, जो की valid marriage से नहीं हुआ है, जो की valid marriage से नहीं हुआ है, जैसे मैंने आपको बताया ना भी वीडियो जो void marriage वाली video होगी, आपनी जिनकीiva जो declaration है, avoidable है ना, already declared हो चुकी है, kode के दवारा, किसी की marriage, void या avoidable, तो फिर उसमें, को फिर वाइव को कुछ नहीं मिलता, अब जब ये wife ही नहीं है, जब ये wife ही नहीं है, void оч première marriage है, अब जब ये wife ही नहीं है, वो भी declared है, अब ये wife ही न बच्चा हो जाता है, S इनी का बच्चा है, अब इसकी मदर को तो कुछ नहीं मिल रहा था, क्यों कि वोइड और वोइड बल, लेकिन जो अगर बच्चा है, तो उसका क्या होगा, अगर इनका सन है, तो उसका क्या होगा, देखे, अगर तो सन प्रोटेक्टेड है, अंडर सेक 16 deem legitimate तक नहीं वाना तो इसको कुछ नहीं मिलने वाला है ठीक है तो पताने की बात यह है कि अगर यह इस वाली category के अंदर fall होता है अगर यह pre disease जो sun happy का इस वाली category के अंदर fall होता है तब इसके पोता और पोती यह नहीं है क्योंकि P का सिर्फ इस के साथ connection था इस S के साथ connection था कोई बात नहीं को और तुझे section 16 में protection दे दी तू जिन्दा है तो तेरे को मैं तेरा share दे देता हूँ लेकिन तेरी ही death हो जाती है तो तेरे बात तेरे बेटा बेटी का मेर से कोई रिष्टा नहीं है क्योंकि ठीक है क्योंकि वो void और voidable marriage वाले लड़का था उनका ठीक है तो अगर S की death हो जाती है S की death हो जाती है ये वले S की जो इस वाले के अंदर deemed legitimate है इस वाले S की इस वाले बेटे की अगर death हो जाती है इसके बाद इसके बेटे और इसके बेटी का कोई भी claim नहीं ये दोनों कभी भी claim नहीं कर सकते P की property पे क्योंकि इनका P से तो कोई रिष्टा था ही नहीं क्योंकि इनके फादर का भी खुद भी आदा अधुरा ही रिष्टा था P से कोईड और वोइड़ेबल मारिज का बच्चा था तो अगर S जिन्दा होता तो S को तो इनहेरिट हो जाती property ठीक है लेकिन अब S की की death हो चुके है तो इसके बाद ये और ये claim नहीं कर सकते है अधर्वाइस जो legitimate अगर son है S अगर उसकी death हो गई है तो obviously उसके बाद ये और ये claim कर सकते है यह वला point clear यह वला point clear students okay now आज का lecture students हम यही पर wind up कर रहे है ठीक है अगर एक ही दिन में सारे relations पढ़ा दूंगी तो आपको mix up हो जाएगा ठीक है तो आज का lecture हम यही पर end कर रहे है ठीक है आज हमने चार relationships को समझा class 1 में mother, widow, daughter और son and daughter of pre-deceased son ठीक है तो यह concepts आप पढ़के आए class 1 का chart आप देखिए बनाने की कोशिश कीजिए इसे 3-4 भार practice करो आपको at least relations याद हो जाएगे और जो मैंने अभी fourth point समझाया थोड़ा सा technical था पर समझने की कोशिश करो कि अगर जिस पिता की death हुई है उसका बेटा जो है legitimate है तो कोई grandfathers लेकिन जिसकी death हुई है उसका जो बेटा था उसका जो बेटा था वो legitimate था नहीं पस उससे deem कर लिया कोटने legitimate under section 16 तो सिर्फ वो under section 16 वाले का ही जो मरे है उसका रिष्टा ही उससे ठीक नहीं है तो इसके बेटा-बेटी का क्या रिष्टा होगा उसकेस में उसके जो है वो अपने दादा से नहीं माँ सकते क्योंकि उनका अपने दादा से कोई relation है ही नहीं क्योंकि उनका जो father है वो भी खुद भी deemed legitimate था ठीक है इतनी सी बात clear हो गई I hope अप तो clear हो गया होगा आपको क्योंकि आपने legitimate क्या होता है यह सारी चीज़े पहले भी देखियोगी है हिंदू marriage act है ना तो इसके अंदर हमने last class में जो किया था वो किया था son and daughter of pre-diseased son यानि कि जो son है और जो son है तो इन दोनों के बारे में हमने बात की तो अभी जो हमारा five point है वो है son and daughter of son and daughter of pre-diseased daughter बस यहां son की जगा daughter आ जाए राइट बस यहां son की जगा daughter आ जाएगा और concept जो है legitimacy वाला जो मैंने आपको समझाया था कि भाई अगर legitimacy और illegitimacy वाला concept अगर apply होगा तो इन दोनों का personal relation है ठीक है अगर legitimate होगा यह ठीक है तो इन दोनों को मिल जाएगी आगे लेकिन यह जो है यह वाला relation ही हमारा illegitimate है तो इनको कुछ नहीं मिलेगा राइट अंडर section 16 वाला concept मैंने आपको समझाया था वही जो sons जो बेटे के बच्चों के साथ हो रहा था वही concept यहाँ पर डॉटर के बच्चों के साथ apply हो जाएगा ठीक है अब आगे इसमें important point यह है कि जो पी है उसके डॉटर के बच्चों के बारे में बात करें हैं अब यह जो डॉटर के यह जो child है यह दोनों child legitimate है या illegitimate है या इसके relation देख रहे हैं अब हम इससे इन दोनों child का लेजिटीमेसी है या इलेजिटीमेसी है यह एकदम इम्मेटीरिल है क्योंकि जैसा कि मैं हर बार आपको बोलती हूं कि यह मदर है मदर के लिए तो उसका चाइल लेजिटीमेट ही होता है तो यह वाला जो फैक्ट है यह इम्मेटीरिल है I hope 5th point यह clear हो गया होगा 4th point से similar ही है पस यह वाला जो concept था यह थोड़ा different था कि भई matter नहीं करता है यह legitimate हो या illegitimate हो क्योंकि मदर के लिए तो हर एक उसका चाइल legitimate ही होता है जो उसकी womb से जन लेता है 6th relationship में आए तो वो है widow of pre-diseased son और widow of pre-diseased son of pre-diseased pre-diseased son यानि कि इसका क्या मतलब है कि भई यह P है P के pre-diseased son यानि कि जिस son की death हो चुकी है उसकी widow और pre-diseased son के भी son भी pre-diseased है उसकी widow ठीक है यह दोनों point समझ में अब इसके बारे में क्या कहा गया है कि भई यह जो videos है ना यह तब videos होनी चाहिए जब succession open होता है यानि कि जब इस P की death हुई यानि कि जब इस P की death हुई तब यह दोनों widow होनी चाहिए अगर इन्होंने रीमारी कर रखी है यानि कि P से पहले इसकी death हो गई P से पहले उसकी sun की death हो गई और उसके बाद यह widow हो गई है ना पर अभी P तो जिन्दा है और इसने रीमारी कर लिया इसने रीमारी कर लिया अब बाद में P की पी death हो गई तब यह inherit नहीं करेगी क्योंकि इसने तो रीमारी कर लिया था तो पी की death हुई है तब यह widow होने चाहिए तब यह inherit करेंगे P की property को तो यह कुछ rules है you can write that यह दोनों है they must be widow when succession opens if यह दोनों अगर रीमारी कर लेती है before succession opens ठीक then they are not considered as widow right okay अच्छे यह तो बात हो गई कि इसके जब death हुई तब यह widow है या नहीं है उस पे लेकिन तब क्या होगा अगर s और यह w है यह divorced है ठीक है s और उसकी जो wife है वो divorced थे अब यह divorce जो है वो तो डिवोर्च होगी ना वो विड़ो थोड़ी ना है तो वो भी ही नहीं करेंगी कि वो तो पहले ही separate हो गए तो ना वो पहले ही divorce है तो वो तो विड़ो होगी ही नहीं लेकिन अगर इस son की wife जो है divorce नहीं हुआ था यह जो sons है इनकी wife जो थी separated है रही थी ठीक है separated है रही थी तो फिर यह inherit करेंगी ठीक है तो यह विड़ो ही consider की जाएंगी यानि कि जो हमने पहले विड़ो वाला concept देखा था बाकी सारा concept विड़ो वाला वही रहने वाला है ठीक है और बाकी वही है कि यह legitimate son है यह legitimate son है तो भाई इसकी विड़ो को मिलेगा यहाँ पर लेकिन यह son ही legitimate है तो इसकी विड़ो को भी नहीं मिलेगा क्योंकि son को भी हम इसी लिए दे रहे थे क्योंकि under section 16 इसका protection है तो बस इस son से ही relationship है अगर यह son illegitimate है illegitimate नहीं deemed illegitimate है section 16 के अंदर तो सिर्फ माना जाता है कि P का S से ही relationship है तो अगर यह वाला child है deemed legitimate है अगर यह और इसकी विड़ो है तो इसकी विड़ो को पुछ नहीं मिलेगा लेकिन अगर यह legitimate है तब ही इसकी विड़ो को inheritance में right मिलेगा इतनी सी बात clear है clear है तो चार्ट में होके लिखो आगे चलते है विड़ो वाला concept जो मैंने आपको पढ़ाया था वो same चलेगा legitimate, illegitimate वाला concept भी same चलता है हमेशा कि अगर legitimate है बिल्कुल तो उसके सारे relationships को उसके बेटे को, बेटी को, विड़ो को सबको right है inheritance का लेकिन वो खुद ही, अगर वो जो concept है हर जगा follow हुगा, ठीक है class 1 में भी class 2 में ठीक है clear है यह वाला point, विड़ो वाला respond कीजिए चार्ट में हाँ, deemed legitimate डॉटर को तो मिलेगा ही ना deemed legitimate son हो, चाहें डॉटर हो P का कोई भी child है, जो कि deemed legitimate है, उसका सिर्फ P से relationship है यही पर relationship खतम हो जाएगा, इस child के आगे वाली branches से P का कोई भी relationship नहीं, ठीक है, यह समझाना चारी ठीक है, okay हर्षन सो यही दो entries थी, जो रह गई थी, आगे चलते हैं section number 9 पे class 1 हमारा complete हो गया है, अब आगे चलते हैं section number 9 पे ठीक है, अभी तक हमने class 1 के अंदर बहुत सारे relationships पड़े थे, ठीक है बट उसमें कोई preference नहीं था, की भाई P है, इसकी widow भी है, इसकी mother भी है, इसका son भी है ठीक, इसका son भी है, या फिर इसकी daughter भी है, जो भी आगे का chart था, तो इन में कोई preference नहीं थी की भाई सबसे वहले mother जिन्दा है, तो mother को देखेंगे, उसको ही देदेंगे, ऐसा कुछ नहीं है, जो जो लोग जिन्दा है class 1 के, उनको हम देदेंगे property, ठीक है, लेकिन अगर class 1 में से कोई भी नहीं है, तो फिर हम चलेंगे class 2 पे, ठीक है, class 2 पे, अग class 2 में अलग-अलग entries दे रखी है, उधर preference दे रखी है, जिसे class 1 में कोई भी नहीं है, कोई भी relationship alive नहीं है, तो हम class 2 पे जाएंगे, class 2 में entries दे रखी है, 1, 2, 3, 4, ठीक है, जो पहली entry पे लोग दे रखे हैं, जैसे कि father दे रखा है, father को देखेंगे, अगर father alive है, तो यहीं पे सारी की सारी property father को मिल जाएगी, ठीक है, तो इसमें preference wise है, अगर father alive नहीं है, तो second entry पे देखेंगे, second entry पे अगर कोई भी alive है, तो उसको यह दे देगे, तो preference के हिसाब से चल रहा है, class 2, in class 1 में as such, ऐसा कोई भी preference नहीं है, जो जो alive है, उन सब को हम succession में property दे देगे, तो यहीं बात कह रहा है, section number 9, ठीक, ओके, यह तो इतना important नहीं था, लेकिन जो section number 10 है, जो अब हम करने वाले हैं, वो काफी ज़्यादा important है, क्योंकि वो कुछ rules को बताएगा, क कि किस हिसाब से distribution होगा, ठीक है, rules of, rules of distribution of property, of male use, ठीक, सबसे बहला point तो rule 1 जो है, वो videos की बात करें, वो किस की बात करें, videos की, videos की students जैसे कि मैंने आपको बताया था, कि जो partition जब हो रहा था, तब सारी videos को अलग-अलग separate share मिल रहा था, लेकिन मैंने आपको बताया था, जब हम succession करेंगे, अगर more than one video है, तो सभी को एक ही share मिलेगा, और एक ही share में से, जितने भी videos होंगे, वो आपस में बात लेगे, ठीक है, फॉर एक्जाम्पल, पी की, जो death हुई है, अब इसकी property succession में जानी है, अगर इसकी एक video है, ठीक है, जैसे ऐसे होता है, अगर चाहूँ, class 1 के हिसाब से बता रही हूँ, just example दे रही हूँ, बस आपको video का देखना है, तो P की जैसे separate property है, इसकी separate property है P की, उसका succession होना है, तो हम किसके बीच में करेंगे, 1, 2, 3, 4, यानि कि सब को 1 by 4, 1 by 4, 1 by 4, 1 by 4 दे देगे, ठीक है, लेकिन यहीं अगर P की बहुत सारी wives हो, अब देखें, 1, 2, 3, 4, 5, 6, हम ऐसे नहीं गिनेंगे, हम सारी videos को एक ही गिनेंगे, तो 1, 2, 3, 4, अब क्या share हुआ, 1 by 4, 1 by 4, 1 by 4, और इन तीनों videos का 1 by 4, ठीक है, इतनी सी बात clear है, और अब, rule 1 के अंदर, first point तो यही है कि भई, अगर more than one video है, तो सारी videos का share एक ही होगा, then वो आपस में बाट लेंगे, और दूसरी बात यही, कि जो video है, जो videos है, उनका share, उनके sun के बराबर होगा, ठीक है, videos का share, उनके sun के बराबर होगा, 1 by 4, 1 by 4, 1 by 4, 1 by 4, यह तो clear सी बात है, यही था rule 1, अगर हम rule 2 पे चलें, तो यह बात करता है, share of mother, यानि P की जो mother है, पी की जो mother है, उनका share कितना होगा, P की, pen का color change करती हूँ में, students जो उपर chart बना हुए है, उसी में समझा दोती हूँ, जो P की mother है, उसका share, sun के, P के sun के बराबर होगा, तो देखो, यही तो हो रहा है न, P की mother का share और P के sun का share बराबर है, ठीक है, rule 2, बस यही simple सी बात कहरा था, ठीक है, rule 3, जामाशने क red बराबर है, जामाशने कर दो dotर, यहीम्दि gü्हा mayoría यहीं दो देखिए P के जो son है और जो daughter है इनके जो further branches है इनको भी equal equally property मिलेगी this equals to this ठीक है यही simple सा rule 3 है rule 4 इसी को आगे further बता रहे है rule 4 बोल रहे है कि यह जो video है यहाँ पर ही जो video है video का share कितना होगा जो video है उसका share होगा is equals to the sun ठीक है तो जो sun का और जो video का share है वो equal होगा ठीक है यही छोटी सी बात rule 4 का है रहे है यहाँ तक सभी को clear है okay लिखो rules जो है यह आपको ज़्यादा डिफिकल्टी नहीं आई होगी क्यूंकि यह जब आप national partition कर रहे थे यह सब आप पहले से देख सुके हो जो basic सी चीज है सारी सबको बराबर-बराबर मिल रहा था mother को भी बच्चों को भी और video को भी बराबर मिल रहा था फिर इनकी जो आगे branches हैं उनको भी बराबर मिल रहा था और जो more than one videos है उसका भी मैं आपको पहली बता चुकी थी कि सबको जो succession है एक ही मिलता है, partition में अलग-अलग separate मिलता है Rule 4 को मैं आपको थोड़ा सा और explain कर अलग से एक मैं graph बना देती हूँ, उसमें सही नहीं बना था, Rule 4 को मैं आपको एक बार और explain कर देती हूँ, जैसे यह P है इसके video की बात की गई थी, इसके video को जो इसका son होगा, उसके बराबर ही share मिलेगा, ठीक है और ये भी है, कि भाई अगर ये son है, तो इसके video को भी कुछ ना कुछ मिलेगा, या ना, ये भी inherit करेगी, लेकिन यहीं अगर P की daughter होती, P की daughter होती, तो इसके husband होगी, जिसके death हुई है, वो P है, उसका son है, उसकी widow को मिलेगा, वो inherit करेगी, उसकी further branch भी inherit करेगी, लेकिन daughter के case में, अगर P की death होती है, इसके daughter के case में, यहाँ पर इनके जो husband है, वो inherit नहीं करेंगे, सिर्फ आगे की जो इसकी branch है, वो inherit करेगी, तो यह जो concept है, यह rule 4 में important है, इतनी सी बात clear है, अब मैं कुछ practical questions करवाना चाहूंगी, class 1 से related, so that आपको rules भी याद रहे, ठीक है, अब इसमें हमेशा separate property बाट रहे हैं, ठीक है, क्योंकि हम succession कर रहे हैं, notional partition नहीं कर रहे हैं, हम succession वाला rule अप्लाए कर रहे हैं, तो हम अजियूम करेंगे कि हम यह जो questions हैं, इनको solve करते वक्त हम क्या कर रहे हैं, सिर्फ separate share को बाट रहे हैं, ठीक है, कौन attempt करना चाहेगा इस question को, सबका share कितना कितना होगा, बताएए, माम, माम, M, S1, S2, D1 and D2 विल इंहरेट 1 by 1 by 6 and W and W2 together, they will inherit 1 by 6, that means individual, their share will be 1 by 3, ठीक है, ठीक है, मैं इसलिए यह वाइफ 1 और Wives 2 अलग-अलग ब्रॉख करती, बट आपके concepts clear है, तो आपको याद था, कि इन दोनों को एक ही मिलेगा, बाकि सबको भी clear हुआ न, मैंने कहा था, कि जो Wives होंगी, सबको एक ही share मिलेगा, देखे, इन्हें एक ही share मिला, लेकिन इन्होंने आपस में बाटा जब इसे, तो इनका 1 by 12, 1 by 12 आग, clear है न सबको? clear है, okay लिख दिया करो जल्दी से, हशना, is it clear? बाकि स्टुडेंट्स में हैं क्लास में, सीमा रिस्पॉंड करो, in the chart, ठीक है, आगे चलते हैं, everyone will attempt one question, now, this question, हर्षना बताएगी, यह A है, जिसकी death हुई है, चलिए, अब shares बताएगे, A की wife 1 है, यह wife 2 है, यह inka son है, यह inki daughter है, W2 जो है, यह inki void marriage है, A से, और under section 16 भी, कोई भी protection नहीं है, हर्षना, you will reply, unmute yourself, W1 and S, will get the share, 1 half, ठीक है, और वही अगर इसकी protection होती तो, इसको protection होती तो, तो W2 को नहीं मिलता, W1, S & D को मिल जाता है, 1 by 3, ठीक है, अब अगले question पर सलते हैं, Mute yourself everyone, Ma'am, Ma'am, क्या shares क्या distribute के थे? 1 by 3, क्यूंकि D under section 16 अगर protected है, तो मैंने आपको कहा था, जो child protected है, सिर्फ उसको मिल जाएगा, उसकी आगे की branches को नहीं मिलेगी, और wife का तो कोई status थाईन, मैं वापिस draw कर देती हूं No Ma'am, 1 by 3 तब मिलेगा, जब D को protection दी रही है, अगर protection नहीं दी होती तो, नहीं दी होती तो नहीं मिलता, उसका status तो 0 है न, सिर्फ हमने यह आपर deemed legitimate, जो under section 16 में आते हैं, उनको consider किया है, ठीक है? अगर protected नहीं होता तो उस बच्चे को नहीं मिलता न, नहीं, उसकी मदर तो, ठीक है, मैं वापिस draw कर देती हूं, हर्षना वैसे आपका answer right था, देखिए मैंने question लिखा था, कि marriage इन दोनों की void है, और under section 16 इनके child को भी कोई protection नहीं मिला है, ठीक है? तो अगर कोई protection नहीं मिला है D को under section 16, तो फिर इसको तो मिलेगा ही नहीं पहली बात, क्योंकि इनकी तो है वाइड, लेकिन इनके बच्चे को अगर protection मिली होती under section 16, तो इसको share मिल जाता, लेकिन क्योंकि इस situation में नहीं मिला है, तो इन दोनों को 1 by 2, 1 by 2 मिल जाएगा, वहीं अगर question होता, कि अगर D को under section 16 protection मिला है, तो इनका 1 by 3, 1 by 3, 1 by 3, वाइफ को तो तब भी कुछ नहीं मिला इस वाली, ठीक है? अब next question पर चलते हैं, next question में the other person will reply, Seema you can tell, चली, अब शेयस बताएगे, हांड रेस कर सकते हो आप, जिसको आता है, Seema, do you know the answer? चली, आप ही बताएगे, SNW1 will get the 1 by 2 share, ठीक है, और बाकियों को क्यों नहीं मिला? मैं वो concubine के illegitimate relationship है ना, तो इसलिए, तो अंडर section 7 भी हमें क्या काता, at least अगर बच्चे को भी protection चाहिए, तो ceremonies तो होनी चाहिए है ना, चाहिए void या voidable में भी आ रही है, अगर आपको child को भी in fact protection दिलानी है, है ना, तो हम void या voidable marriage को भी protect कर लेंगे, लेकिन ceremonies होनी चाहिए, तो पहली बात तो ये क्यों क्यों माइन है, शादी हुई ही नहीं है, तो under section 16 भी, ना तो इनको protection मिला है, ना इनके child को, ठीक है, तो only w1 और s जो है वो inherit करेंगे, ठीक है, ओके, now next question पर चलते हैं, क्छ परणेब बासे लुटने, जा जूदो है, ड़ा ना ओ सेंगत हैं? मैं पर खन् kind of और भाएंडोने, बादेबं हैं Testament. है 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 चले इसकांसर सोचे और बताइए शेयर सभी कि शेयर सetic आपलु व्ट फिर्फष Colonel मजों लुकर आपलु टॉर्बर्शल D1 D2 and widow of S will get 1 by 6 and and DS1 and DS2 will get 1 by 12 इसको कितना मिलेगा? इसको कितना मिलेगा? 1 by 6 yes ma'am 6 कोई और अटेंप्ट करना चाहेगा? जैसे आपने इन दोनों का बाटने के लिए जैसे आपने इन दोनों का बाटा पहले D3 का निकाला इसका जो सेपरेट शेर है क्योंकि इसकी डेथ हो गई है तो आगे बाट तो इसकी केस में क्या करोगे? मैं मैं इसका कुछ बच्चा निया तो इसका शेर अच्छा मैं इसकी मा को मिल जाएगा सोच लीजिए दो मिनट का टाइम लीजिए अपनी नोट्बुक में यू कन सॉल विट वैसे जिसने जो लास्ट में पॉइंट होला था वो ठीक था जिसमें W को फिर 1 by 12 और मिल जाएगा इसका अलब हो जाएगा इसको और मिल जाएगा ठीक है? तो अब किस-किस को कितने-कितने शेर मिल गए देखिए M को W को D1 को D2 को D3 को और S को पहले तो हम 1 by 6 शेर देदें ठीक है? फिर उसके बाद जैसे आपने बोला इने ठीक है? और इनका शेर बताइए 1 by 12 ठीक है? चलिए अब आपको Concepts क्लियर रहाए थी राइट? और Notional Partition ही आदे आपको अभी तो हम बात करें थे कि इनकी सेपरेट प्रॉपर्टी होती जिसकी डेथ हुई है अगर जिसकी डेथ हुई है उसकी सेपरेट प्रॉपर्टी नहीं होती तो आप Notional Partition करते हैं पहले Partition के Rules अप्लाय करते हैं फिर सेपरेट शेर मिलता है फिर जैसे अभी हमने Succession किया है वैसे आप Succession करते हैं अब फाइनली अब हम Class 2 Years पे चलते हैं Class 2 Years Class 2 Years बहुत सिंपल है कुछ भी confusion नहीं होने वाल है क्योंकि इसमें आधे Relationships तो यहीं है जो आप पहले पढ़ थे मैंने आपको कहा था कि चार Categories आपको याद हो तो मैंने आपको चार लगवाया था हूं चार Categories पे जिसमें मैंने आपको बोला था कि यह Class 2 में थे लिकिन 2005 में अमेंडमेंट हुई तो इनने Class 1 में डाल दिया पर इनने Class 2 से नहीं हटाया है ना? मैंने आपको बताया था तो आधे Relationships तो वहीं है तो इसकी Categories कोई बताना शाहेगा मुझे कौन-कौन आता है और कितनी Categories होती है Class 2 के अंदर? कितनी Entries है? कोई बताना शाहेगा कितनी Entries है Nine ठीक है नाइन Entries है और First कोई है? Father ठीक है Father यानि कि जिस Person की Death हुई है उसके Father देखिए जिस Person की Death हुई थी उसकी जो Mother है उनको तो हमने Class 1 में जगा दे दी लेकिन जो Father है उनको हमने Class 2 में डाला कितना Injustice है ठीक है ना? Injustice तो है ये बड़ जो है, Rule है देखो, अब ये Father कौन से है? जैसे Mother के में Rule चल रहा था, वैसे ही चलेगा Father कौन से है ये? बता सकता है कोई? Class 1 में कौन सी Mother की बात की थी हमने? Biological Father and Adopted Father ठीक है? Biological and Adopted Father और Excluded कौन से है? Step ठीक है? Step Father Excluded है Mother में भी एक Concept था, जो हमने पढ़ा था अगर दूसरे पॉइंट पर चले तो देखिए, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि Class 1 में अगर कोई भी relation होगा तो हम उसको दे देगे अगर Class 1 में हमें कोई भी alive नहीं मिलता तो हम Class 2 पे आएंगे ठीक है? अब देखेंगे कि P, K, Class 2 के अंदर कोई है? फादर है, फादर है तो सारी की सारी प्रॉपर्टी फादर को दी जाएगी है ना? Class 1 की तरह नहीं होगा कि जो जो लोग Class 1 में है दे दे नहीं, Class 2 में ऐसा होगा जो फोर्स नंबर पे उसको पहले देखेंगे ठीक है? वो alive है तो वही प्रॉपर्टी का सक्सेशन रुप जाएगा पूरी उसको मिल जाएगी वो alive नहीं है तो second entry को चलेगे, right? तो इस इसाब से चलेगा second entry में देखे तो है sons, daughter, son फिर है sons, daughter, daughter फिर है brother और फिर है sister ठीक है? देखे ये वली जो entry है sons, daughter, daughter इसको हमने 2005 में उठाकर class 1 के अंदर रख दिया ठीक है? class 1 के अंदर रख दिया जो मैं आपको पहली बता चुकी हूँ और ये भी हम पहली पढ़ चुके हैं कि जो son होगा, अगर उसके बच्चे हैं तो कैसे inherit होगा? उनको inherit हो जाएगा अगर उनके father जो है वो legitimate होगा यानि कि P के ठीक, तो ये relationships हम already पढ़ चुके हैं और ये जो ये वाला relationship है students ये उठाकर class 1 के अंदर आ चुका है, ठीक है? उसके बाद अगर हम brother और sister की बात करें यानिकी ठीक है, उसका जवाब मैं अभी देती हूँ देखिए जब कोई death होता है, जिस male की death होती है किसी भी male की death होती है तो उसका जो separate share है उसके succession की हिसाब से जायेगा न और class 1 के हिसाब से अगर हम देखें तो किसी male की death होती है तो क्या होता है उसकी mother को भी हिस्सा जाता है उसकी video को भी हिस्सा जाता है आगे जितनी branches हैं अब उस person की आगे की तो कोई branches थी नहीं सिर्फ w थी और mother थी तो class 1 में हमने उन डोनों के बीच में बटवारा कर दिया ठीक है? अगर हम brother sister की बात करें तो यानि कि P का brother और P की sister और class 2 में जिनको जगा दी गई है brother sister को utrine blood वाले utrine वाले blood के कोई भी relationship को class 2 के अंदर जगा नहीं दी गई है ठीक है तो अगर आपके पास half blood के जो brother है अगर half blood के जो relationships है उनको पहले preference दी जाएगी और उसके बाद sorry full blood के जो relationships है उनको पहले preference दी जाएगी then half blood के जो relationships है उनको बाद में second preference दी जाएगी यानि कि अगर कोई full blood से connected है P कोई brother sister है जो उसके father और mother दोनों common है तो ये वला brother क्या हुआ full blood हुआ तो इस full blood को पहले preference दी जाएगी right अगर ये नहीं है तो फिर half blood को preference दी जाएगी ठीक है और uterine blood की तो कोई जगाई नहीं है uterine blood की तो कोई जगाई नहीं है ये brother sister वाला point clear है third point पे चले तो इस पर वही बात की गई है first entry है daughter's son son उसके बाद की जो तीन entries है students वो 2005 में class 1 में जा चुकी है जो कि मैंना आपको class 1 में already बता दी है वो है daughters son daughters daughter daughter son daughter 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 ठीक है तो ये जो तीन relationship है you can see in the class 1 years वो मैंना आपको लिखवा दिये थे ठीक है अब entry number 4 पे चले तो यानी की भाई का लड़का बहन का लड़का ब्रदर्स डॉर्टर सिस्टर्स डॉर्टर देखे ब्रदर और जो सिस्टर थे यानी की पी के जो brother और सिस्टर थे उनको हमने पहले ही category number 2 के अंदर जगा देती थी लेकिन अगर वो भी नहीं है तो उनके जो son और जो उनके daughter है उनको हमने category 4 के अंदर रखा है और इस पे भी यही रूल चलेगा फिल ब्लड को प्रेफरेंस दी जाएगी ओवर हाफबलड और यूटर थी जगा नहीं है ठीक है फिफ्ट पॉइंट आ जाते है आपका दादा और दादी यानि कि P के जो दादा है और जो दादी है ठीक है P के जो दादा और दादी है यानि कि Father's Father Father's Mother Father's Father's and Father's Mother यानि कि दादा और दादी अब ये किन की बात की गई है कोई बता सकता है Unmute करके कौन से biological या फिर adoptive भी दादा दादी आ जाते हैं इसके अंदर जो adopted family से आते है वो भी आ जाते है नहीं पता देखिए इसमें biological जो दादा दादी है वो आएंगे adopted family वाले जो है वो आएंगे लेकिन अगर आपके step है तो वो नहीं आए ठीक है स्टेप है तो वो नहीं आएंगे ठीक है ओके ऑविसी बात है जब step father ही नहीं आते तो उनके मम्मी पापा तो क्या ही आए तो इसमें खाली biological वाले की बात की गई है या फिर अगर आपके adopted वाली family के जो है दादादी वो आ जाएंगे आपके अगर 6th century में देखें तो इधर बात किये father's widow father's widow अब आप सोच रहोगे father's widow कौन यानि की पी की जो death हुई है इसके father की widow अब यह कौन लगी आपको लग रहा हो गया इनकी mother लगी लेकिन यह इसकी step mother की बात की गई यह इसकी step mother की बात की गई ठीक है अब देखो फिर से injustice हो गया father के साथ पहली बात तो father को class 1 के अंदर रखा father को class 2 के अंदर रखा ठीक है और उसके बाद भी step mother को तो class 2 में जगा दे दी लेकिन step father को कोई जगा नहीं दी ठीक है हमेशा father के साथ injustice हो रहा है तो father की video यानि की हाँ पर step mother की बात की गई step mother की बात की गई ठीक है अब interesting point इसके अंदर यह है कि जो step mother है जो step mother है अगर इस step mother ने री मारी भी कर ली है step mother ने री मारी भी कर ली है तो भी step mother का जो हिस्सा है वो तो उसको दिया ही जाएगा ठीक है step mother ने अगर री मारी भी कर ली है पहले भी step थी कहां सगी थी अब री मारी कर लिया है तब भी कोई बात नी सगी तो है नी तो उसको तो दिया ही जाएगा चाहे उसको दूसरी शादी भी कर ली है तब भी ठीक है इसको आप रेफर कर सकते हो जया लक्ष्मी वर्सस गनेश ऐयर 1972 का case है जया लक्ष्मी वर्सस गनेश ऐयर 1972 ओके इसके बाद आती है six category में दो टाइप्स की विडियो है एक तो father की विडियो जो आपकी step mother है दूसरी आपकी brother की विडियो brother की विडियो ठीक है brother की विडियो और वो विडियो कब होनी चाहिए जब p की डेथ हो उस टाइम पे वो विडियो होनी चाहिए ठीक है obviously अगर इसने remarry करा ली तो यह विडियो तो है नहीं तो जब p की डेथ हुई है तब यह विडियो होनी चाहिए अब कौनसे brother की विडिय ब्रदर भी तो कई सारे होंगे ना, तो इसमें भी वही रूल चलेगा, जहांपे भी ब्रदर शिस्टर आजाए, हमेशा कुदी रूल लगा देना, कि फुल ब्लड जो है, उसको पहले प्रेफरेंस देंगे, फुल ब्लड वाले भाई की जो वाईफ है, उसको पहले देंगे देन, हाफ ब्लड वाले भाई की वीड़ो को, ठीक है, यह सिंपल सी चीज़े हैं, क्लास टू के अंदर, जाद कोई डिफिकल्टी आएगी नहीं आपको, सेवन्थ पॉइंट पे चले, सेवन्थ पॉइंट पे चले, तो आज आते हैं आपके फादर्स ब्रदर, फादर्स ब्रदर, फादर्स सिस्टर, फादर्स ब्रदर और फादर्स सिस्टर, तो देखें फादर के ब्रदर कौन हुए, यानि कि आप जो जिस पोसन की डेथ हुई है, पी की, उसके फादर के ब्रदर, यानि कि इसकी बुवा और ये जो हुए इसके ताउ या चाचा, ठीक है कोई भी, ठीक, तो फादर के ब्रदर और फादर के सिस्टर, ठीक है, अब ब्रदर सिस्टर आ गया, मैंने आपको कहा था, जहां कई भी ब्रदर सिस्टर दिख जा है, वहार रूल लगा देना, कि भई पहले जो बुवा तो बहुत सारी होती है न रिष्टदारी में भी, तो पहले फुल ब्लड वाली बुवा को प्रेफरेंस दी जाएगी, अगर वो नहीं है, तो फिर हाफ ब्लड वाले देखेंगे, यूट्राइन की तो कोई जगा ही नहीं है, यहाँ पे, ठीक है, I hope यह वली यानि की यह इसके मदर के फादर और मदर की मदर, यानि की P के नाना नानी आगए, एफ हैंट्री के अंधर, छीक है, अब यह भी स्टेप नहीं होंगे, छीक है, यह भी स्टेप नहीं होंगे बियलॉजिकल और अडॉप्टिट जो फैमिली है, उसके हो सकते हैं, step नहीं होंगे और दूसरी बात बहुत important चीज़ है यह वली तो mothers, mother, mothers, father अब देखे यह दोनों क्या है यह दोनों couple है यह दोनों क्या है यह दोनों couple है लिकिन इनकी जो शादी है उसमें इनके चाइल्ड को under section 16 protection मिला था तो मैंने आपको कहा था जब यह case हो under section 16 जब चाइल्ड को protection चलाओ तो branch यहीं कतम हो जाती इनका personal relationship होता है आगे जो branches है उनका इनसे कोई भी रिष्टा नहीं होता है ना? तो इस case में अगर P के जो नाननानी है इस वाले case में fall कर रहे है जिनसे उनकी mother under section 16 protected है यानि कि इनकी valid marriage नहीं है ठीक है? इनकी valid marriage नहीं थी जस्ट इनके चाइल्ड को protect किया गया था तो इस case में P का इनसे कोई रिष्टा नहीं है मैंने आपको कहा था इस case में इसका इस वाले बच्चे का under section 16 वाले बच्चे का अपने माबाप से personal रिष्टा होता है आगे branches में कोई रिष्टा नहीं होता है ये concept में आपको पहले भी बता चुकी हूँ तो अगर P की property जानी इसके नाना नानी को तो देखा जाएगा कि नाना नानी में valid marriage हो अगर इस तरह की marriage होगी जिसमें इनकी माँ कोई under section 16 protection मिली हुई है तो इस बच्चे की कोई भी property अपने नाना नानी को नहीं जाएगी ठीक है तो valid marriage वाले नाना नानी होगी चाहिए तभी eighth category के अंदर नाना नानी को property जाएगी ठीक है उसके बाद ninth point पे चले तो ninth point आता है mother के brother यानि की mama मासी भी आगए mother's sister ठीक है अब brother sister दिख गए है तो कौन सा rule लगा हो full blood को preference दी जाएगी फिर half blood ठीक है uterine blood की कोई भी जगा नहीं है I hope आपको ये topic समझ आ गया होगा सबसे पहले आपने father की बात की father कौन से होने चाहिए biological या adoptive step father की कोई भी जगा नहीं है उसके बाद second category और जो third category थी उसके आदे से जादर relationship class 1 के अंदर जा चुके हैं जो बचे हैं वो है brother और sister ठीक है brother और sister आ गए तो हम जो भाई बहन है पहले देखेंगे full blood के हैं तो ठीक है और फिर half blood पे भेज़ देंगे फिर हमने fourth point देखा brother और sister भी नहीं है तो देखेंगे brother और sister के बच्चे हैं अगर बच्चे हैं तो ठीक है अब कौन से बच्चे है full blood वाले भाई के बच्चे हैं यह half blood वाले भाई के बच्चे हैं यहाँ पे भी यही वाला rule चलेगा उसके बाद दाद दाधी देखेंगे कि biological यानि कि natural family वाले होने चाहिए आपके doctor family वाले भी हो सकते हैं लेकिन आपके step नहीं होगे ठीक है उसके बाद six point आया जिसके अंदर आपके father की video यानि कि step mother को भी जगा देदी गई 6th entry के अंदर और जो भाई की video है brothers जो video है उसको भी जगा देगी देखो अब brother आ गया brother देखते फुल ब्लड और हाफ ब्लड वाला concept लगा देना अब step mother ने मैंने आपके बताया था step mother ने अगर दूसरी शादी भी कर ली है तब भी step mother को उसका share देदेंगे और ये बात है ल मशी में वर्सिस गणेश है हीया 1972 डिक के जाया वाला concept इसके अंदर लगा दिया, then eighth category आगई P, नानानी की, अब ये भी वैसे ही है, जैसे चल रहा है कि biological adoptive, और जो step है, वो excluded होंगे, right, और इसके अंदर एक और concept है, जो कि पहले से चला आ रहे है, कि भई, अगर valid marriage है नानानी की, तब ही आएगे, otherwise नानानी, जो आपकी mother है, उसको ही section 16 में protection मिली हुई है, तो उनका नानानी का connection सिर्फ आपकी mother से आप से कोई नहीं है, तो आपकी property आपके नानानी को उस case में नहीं जाएगी, right, फिर ninth category आजाती है, जो मैंने आपको भी screen पर भी लिखा हुआ है, mother's brother या mother's sister, यानि कि mama, जो mama और जो मास्ती है, उनकी तो जब brother और sister दिखिया, तो full blood और half blood का हमने relationship लगा दिया, कोई doubt है, class 2 है और इसमें, अगर है, तो repeat करने के लिख सकते हो, चार्ट में, otherwise agnate और cognate देख लेता है जल्दी लिको चार्ट के अंदर students, I am waiting, no doubt, okay, आगे सलते हैं, ठीक है, agnate और cognate को ही बता सकते हैं, मैंने आपको starting में भी बताया था, जब हम basics कर रहे था, students की agnate और cognate कौन होते हैं, कोई बता सकते हैं, raise your hands, layman language में बताईए, बहुत simple है, raise your hands, इसी को भी नी पता, always, Yamini, yes, Yamini, the magnet means when two ears are wholly related through male, and cognate, even when one ear is between them female, then they are considered as cognate, ठीक है, for example, कोई line आ रही है, उसमें सारे relationships आपके male से आ रहे हैं, यानि कि sun, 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 यानि कि male से आ रहे हैं, अगर आपके relationships आ रहे के सारे, तो वो होगे agnate, ठीक है, उस line में कहीं पर भी बीच में, अगर intervene कर जाए female, तो वो cognate की line बन जाएगी आगे से, ठीक है, तो जो relationships आपके male के थरू आ रहे हैं, वो होते हैं, आपके agnates, और जो relationships आपके female के थरू आते हैं, वो होते हैं, कोगनेट, कोई आप example दे सकते हो, example दीजे यामिनी, agnates का, I am a relationship between grandfather and son through father, या, ठीक है, यानि की for example, ठीक, तो ये देखिए, male के थरू आया, फिर father का, फिर ये male के थरू ये relationship चल रहे हैं, that means, ये agnate relationships हैं, ठीक है, इसका मतलब ये नहीं है कि agnate female नहीं हो सकती है, agnate एक female भी हो सकती है, ठीक है, लेकिन उसके through नहीं आया होना ची ये relationship, are you getting the concept, for example, अगर मैं आपको समझाना चाहूं, तो S, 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 हो सकता है, इसको S, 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 D, देखिए, इनको तो class 1 के अंदर ये hairs हैं, वैसे तो already है, इनको भी class 2 के अंदर हैं ये, देखिए, ये son से आया, ये भी रिष्टा son, ये भी male चल रहा है, अब देखिए, S, S, S के son भी है, और daughter भी है, ठीक है, पर ये relationship, ये और ये जो relationship आये, ये तो male के थ्रू ही आये न, तो ये जो daughter है, ये भी agnate हो सकती है, ठीक है, लेकिन जरूरी ये है कि जो relationship चल रहे हैं, वो male के थ्रू आगे भढ़ रहे हैं, जो generations आगे आ रहे हैं, वो male के थ्रू आ रहे हैं, ठीक है, वो generations थो हो सकता है, daughter भी हो वीच में, लेकिन daughter के थ्रू तो नहीं हो रहा न, ये मतलब male के थ्रू ये relationships आगे चल रहे हैं, agnate एक female भी हो सकती है, cognate का example कोई देना चाहेगा? mom relationship between paternal grandfather and son through mother graph बनाई है ff d one second किसने जवाब दिया है yamini okay अच्छा मैं एक और graph पनाती, मुझे बताईगा, वो agnate है या cognate है, ठीक है? झाल झाल चलिए बताईए पी के ये कौन है और पी के ये कौन है माम जो सिस्टर के थू जा रहे हैं देयर कोगनेट रिलेशेशिप थू प्रदर एंड एसेस देयर एगनेट ठीक है गुड तो एगनेट और कौनेट का जो कौनसेप्ट है बहुत सिंपल है जो मेल के थू रिलेशेशिप आगे बढ़ रहे हैं स्टुडेंस वो एगनेट हैं और जो फीमेल के थू रिलेशेशिप आ रहे हैं सिस्टर आ गई ना यहां पर फीमेल आ गई फीमेल के जो आगे डॉटर यह सन है यह फीमेल के थू आ गए तो यह कॉगनेट हो ठीक है एगनेट और कॉगनेट होते क्या हैं यह क्लियर है सभी को बाकी भी रिस्पॉंड कीजिए यामिनी को तो समझ आ गया बाकियों को समझ आया है कि नहीं लास्ट टॉपिक है यह आज का उसके बाद एंड करेंगे नेक्स लेक्चर के अंदर कॉंटिन्यू करेंगे राई देखे एगनेट अब कौन होते है जो आपके नीचे जनरेशन जा रही है वो या उपर जो जा रही है या कोलेटरल जो जा रही है वो बताईये तो तीन टाइपस के एगनेट्स हो सकते हैं वो resposta दिसेंड़न्स भी हो सकते हैं असेंडेंट्स भी हो सकते हैं और क sought लाटरल भी हो सकते हैं ठीक है कैसे देखिए यह पी है जो इसके नीचे वाली जनरेशन जो मैंने अभी आपको ग्राफ बनवाया था तेखिए यह तो हो गए डिसेंडेंस ठीक यह हो गए असेंडेंस और को लाटरल क्या होते हैं जो साइड वाय साइड हो आपकी फॉर एक्जामपल देखिए यह इसके फादर है फादर के फादर और फादर के फादर के फादर ठीक है एफ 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 के दो संस्ते यह और यह ठीक है फिर इनका बेटा और इनका बेटा इनका बेटा और इनका बेटा ठीक है वैसे और आप देखोगे तो यह आपस में कजन जाए है ना पर है तब ये coda смотрите को लाट्रल ठीक है है तो ये उसक्राइब को लाट्र पिड को लाट्रल समझ सादा है डोलाट्र लेगनेट समझ आया इस दिखु बेल के तुरिए रहा था फादर फादर और फिर यह भी कॉमन है देखिए एगनेट्स जो होते हैं थ्री टाइप्स के होते हैं एक आपके होते हैं डिसेंडेंस असेंडेंस और एक होते हैं जो मेल के तुरू रिलेशनशिप्स आ रहे होते हैं मेल के तुरू यानि की ग्रेट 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 ग्रान्ट फादर है ठीक है उनके दो बेटे हैं फादर ब्रदर अब देखिए एक ही डाय तूँ यह एक है जो यह सारे रिलेशनशिप चल रहे है कि मेल के तुरू चल रहे है यानि कि फादर, whilst, father, fathers, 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 fathers का एक और बेटा फिर इनका बेटा फिर इनका बेटा वैसे आपध looking तो यह आमने सामने आएंगे एकदम सायिए लेकिन कजंस कैसे है एक मेल के थुरू ये रिलेशन्शिप्स आ रहे हैं तो ये हैं एगनेट्स लेकिन ये कोलाटरल एगनेट्स है अब क्लियर है हर्षना बड़े बड़े जो परिवार होते हैं जैसे कि ये ग्रेट ग्रेट ग्रांट फादर है उनके दो बेटे एक ये और एक ये फिर इनका बेटा हुआ इनका बेटा हुआ इनका बेटा है तो ये आपस में कजन्स पर ये कोलाटरल एगनेट्स है ठीक है? अब तीन टाइप के हमने एगनेट्स देखे एक डिसेंडन्स यानि की उपर की जनरेशन एक ascendance यानि कि नीचे की generation और एक होते हैं आपके collateral ठीक है लेकिन लेकिन class 1 में भी कोई नहीं है class 2 में भी कोई नहीं बचा alive तो हम agnates देख लेंगे और इसकी कोई limit नहीं होती जिसे class 1 के अंदर तो हमने limit डाली हुँ ना कि 3 generation तक के almost रखे में है तो class 2 के अंदर पर agnates की कौन होगा क्योंकि अगर father है तो उन्हें तो class 2 में ही मिल जाएगा और अगर दादा दादी भी है तो उन्हें class 2 अब उपर कौन ही बचा होगा है तो फिर भी पर दादा है तो देखेंगे हम ठीक है वो भी agnates है उनके उपर भी है तो भी हम देखेंगे जिस limit तक जाना है और नीचे की साइड भी जिस limit तक जाना है वहीं जाना है बस कोई alive मिल जाए और collateral भी जिस limit तक जाना है जा सकते हैं कोई limit set नहीं है लेकिन ऐसा नहीं है कि जो जो है सब को बाट देंगे जिससे class 2 के अंदर हो रहा था जो की सबसे ज़्यादा past का near relationship मिल जाएगा near relation मिल जाएगा उसको ही हम दे देंगे और इसी पर stop हो जाएगा ठीक है यह है एगनेट्स का concept जादा कुछ है नहीं इसमें यह है कि तीन तरीके के अगनेट्स है उपर की generation भी नीचे की generation भी और आपके collateral और कोई limit नहीं है जहां तक भी रिष्टदार मिल जाए वहीं है ना class 1 और class 2 के अंदर क्योंकि कोई जिंदा मिलानी हमें तो एगनेट्स पे आगए हम देख लेते हैं जिस limit तक मिल जाए मिल जाए और जो सबसे past का होगा उसे दे देगे ठीक है अब देखे एगनेट्स में भी कोई नहीं है तो हम चले जाएंगे cognates पे एगनेट्स पे भी नह जैसे कि मैंने अभी आपको example दिया कि एक ही जो sister है उसके तुरू जो आगे relationships आ रहे हैं branches आ रही है तो वो सारे हो गए cognates ठीक है वो सारे हो गए cognates क्योंकि वो एक female के तुरू relationships आ रहे हैं राइट देखा था कि male अगर interstate death हो जाए तो फिर उनका succession कैसे होगा separate property का तो उसमे हमने देखा कि class 1 में उचेर्स दे रखें, class 2 में दे रखें, सबसे पहले हम class 1 को देखेंगे, then हम class 2 को देखेंगे, then हम ignite देखेंगे, then cognate and then finally अगर कोई भी नहीं होगा तो estate यानि की government के पास चली जाएगी वो property, तो लेकिन वो male की बात हो रही थी regarding male की separate property, लेकिन अगर female क की death हो जाती है, interstate, तो फिर उनकी property किसके पास जाएगी succession में, तो उसकी entries अलग है, जो हम section 14 onwards देखेंगे, right, चलिए start करते है, finally female के regard, तो सबसे बहले हम section 14 की बात करें तो, section 14 की अगर हम बात करें, So can anybody tell me section 14 क्या कहता है, section 14 क्या कहता है, you can just unmute yourself and speak, I hope you all are sitting with the bearer, Ma'am, at the time when this succession, Hindu succession ad came into course, if any woman is in possession of any property, it will be deemed or considered as his absolute property, ठीक है, उनका property पे absolute right होगा, ठीक, लेकिन, absolute right नहीं होगा, इसका कोई कुछ contrary भी दिया हुए section 14 में, कब नहीं होगा absolute right, क्या restrictions लगाए जा सकते हैं, female पे उसकी property के regarding, माम, section 14, subsection 2, पोसे लिमिटेशन, हम, बताईये, माम, if there is no pre-existing right with respect to the property we are talking about, then, then, her interest will remain limited only, ऐसा हो सकते हैं, कोई gift, will, या court के decree के through, जो मतलब female को अगर कोई property आई हो, और वो gift या will देते समय है, उसमें कुछ conditions डाल दी हो, कुछ restrictions लगा दी हो, कुछ restrictions लगा दी हो, तो इस तरीकी की जो restrictions है, वो लगाई जा सकते हैं, otherwise, general rule is this, general rule यही है कि female की property जो है, उसका absolute right रहेगा, ठीक है, लेकिन absolute right तो अगर gift के या will के, मतलब जो भी conditions है, उसके अंदर रख दी गई है, तो restrictions भी impose किये जा सकते हैं, ठीक, यह तो बात आ गई, अगर उसके पास property है तो, लेकिन female के पास, एक female के पास property आएगी कहां से, main sources क्या रहते हैं, main sources क्या रहते हैं, या तो उसे अपने parents के पास से आएगी, है न, या तो उसे अपने husband की sides से आएगी, ठीक, husband, in-laws जो हैं, उनकी sides से आएगी, या फिर उसको gift के थुरू कोई property आई हो, will के थुरू कोई property आई हो, self-owned property हो, यही तो ways होते हैं न, तो यह उसके बास property है, female की separate property है, इस पे इसका absolute right है, absolute right को लेकिन restrict किया जा सकता है, ठीक है, now, देखिए बात हो गई कि absolute right है, ठीक, absolute right है, separate property है, लेकिन अगर इस female की death हो गई, तो इसके पास जो property है, उसका क्या होगा, female के बाद इसकी property किस-किस के पास जाएगी, जो इसे हमने male में देखा, class 1 में देखेंगे, mother है, widow है, बच्चे है, son है, daughter है, उनके आगे generations देखेंगे, ऐसे हम female में किस-किस को देखेंगे, अब वो देखेंगे, ठीक, section 15 यही कह रहा है कि जो entries है, उसके इसाब से जाएगी property, तो कौन-कौन सी entries है, कितनी entries हैं और कौन-कौन सी हैं, बता सकते हूँ, फॉर्स एंट्री कौन सी है, बताईया, unmute yourself and speak, देखेंगे, son, daughter, और कोई भी आता है कि MC No.1 ने? अगर son और daughter की death हो गई है, यह pre-diseased है, तो उनके भी son and daughter of pre-diseased son and daughter, फिर यहां आ जाते हैं husband के hairs, mother and father, जन्रल रूल तो यही है कि इन पाच्व एंट्री के हिसाब से चलेंगे, जैसे हम क्लास 2 में चल रहे हैं कि सिर्फ एंट्री को देखेंगे, अगर कोई भी अलाइव है तो उसके पास चली जाएगी प्रॉप्टी, देन उन में से कोई भी नहीं है तो हम एंट्री 2 पे देखेंगे, एंट्री 3, 4, 5, जनरली तो ऐसा ही चलता है लेकिन सेक्शन 15 में हम एक और बात कहीं वह हम बाद में देखेंगे, क्या चीज़ है ठीक पर उससे पहले हम यह समझते हैं कि सीमेल के रिगार्डिंग यह कौन सा सन है, यह कौन सा डॉटर है ठीक है तो रिलेशिंस को समझते हैं को बता सकते हैं कौन से संथा तो हो finally कौन कौन से संथा की बात हो दो अंदेगि है और मदिड़ और इल्लेजिटिमेट लिए तो इसके अंदर सब आ जाते हैं बायलोजिकल, अडॉप्टिव, लेकिन कौन नहीं आता? कौन नहीं आता? और डॉटर में भी आसा ही है? ठीक, तो यानिकी, स्टेप सन, स्टेप डॉटर, ये दोनों जो हैं, इंक्लूडड नहीं हैं, ठीक? ओके, अगर हम बात करें, इनके, इनके सन और डॉटर नहीं है, प्री डीसीज़ है, पहले उनकी डेथ हो चुकी है, यानि की, चले, अब इनकी बात हो रही है, कि भाई, एंट्री वन तो ये थे, सन, डॉटर, हजबन, है ना? एंट्री वन के, फर्स पॉइंट में ही आते है, सन, डॉटर, हजबन, अब लेकिन, अगर सन की भी डेथ हो गई है, डॉटर की भी डेथ हो गई है, तो आगे हम इनके सन और इनके डॉटर देखेंगे, तो इनका रिलेशनशिप कैसे होना चाहिए, इस पीमेल से, माम, देखो, मैंने आपको एक कॉंसेप्ट समझाया था, जैसे ये कोई कापल है, ठीक, इनके चाइल्ड को प्रोटेक्शन मिली है, अंडर सेक्शन सिक्स्टीन, अंडर सेक्शन सिक्स्टीन, तो ये इनका पॉर्सनल रिलेशनशिप रहता है, इनके आगे वली प्रांचिस से, इनका कोई रिष्टा नहीं है, तो इधर भी यही फॉलो होगा, ठीक, इधर भी यही फॉलो होगा, कि भाई, अगर ये जो है, जो प्री डिजीज़ है, ये इसको खुदी अंडर सेक्शन सिक्शन सिक् इस फीमेल के साथ नहीं है, तो अगर इनके खुद के पेरेंट्स ही अंडर सेक्शन 16 वाले प्रोटेक्शन में फॉल करते हैं, तो फिर इनका कोई भी रिलेशनशिप नहीं है इस फीमेल से, क्योंकि इनका रिलेशनशिप यहाँ पॉर्सनल होगा, ठीक है? इतनी इसी बात सही है, और इधर भी यही कॉंसेप्ट फॉलो होता है, जो कॉंसेप्ट इधर फॉलो हो रहा है, इनका एफ के साथ कोई रिष्टा नहीं है, वो ही कंसेप्ट इनकी ब्रांच में भी फॉलो हो रहा है, कि अगर सन का, कि यह वाला डॉटर या यह वाला चाइ तो इनका रिष्टा सिर्फ अपने माबाप के साथ है, उपर वाले इसके फीमेल के साथ नहीं है, ठीक है, ये कॉंसेप्ट हम पहले भी समझ चुके हैं, थोड़ी कॉंपलेक्स हैं, बट आपको आपको अब तक समझ आ गयो है, ठीक है, जहां पे अपने सेक्शन सिक्स्टीन वाली प्रोटेक्शन आ जाती है, उसके बाद जो ब्रांचे होती है, उनका पॉर्सनल कोई रिलेशन्चिप नहीं होता, सेक्शन सिक्स्टीन वाले बच्चे का सिर्फ अपने मदब फादर से पॉर्सनल रिलेशन्चिप होता है, ठीक है, और कोई भी जनेरेशन का पॉर्सनल रिलेशन्चिप होता है, ठीक है? Ma'am, that means कि अगर SS and SD, जो है, grand children, whether they are legitimate or illegitimate, मतलब वो inherit नहीं करेंगी? उनकी अगर parents ही deemed legitimate वाली category में, तब नहीं करेंगी, ठीक है? अगर उनके parents, F की, जो है, valid marriage से हुए है, तब वो आगे वाले children, जो है, inherit करेंगी, ठीक है? Ma'am, लेकिन जो इसकी definition है, इसमें Succession Act में दिया है 3J, उसमें प्रोवाइजो में डाला है कि provided that illegitimate children shall be deemed to be related to their mothers and to one another and their legitimate descendants shall be deemed to be related to them. देखिए, इसका ये मतलब है, जैसे कि मैंने आपको समझाया आओ, दो ये हैं इसको कटकर दो, daughter और son, ठीक है? ये है, deemed legitimate, तो इनका जो रिष्टा है, सिर्फ अपनी मा के साथ है, ठीक है? और अगर इनके जो illegitimate child है, D.K. या इसके, तो इनका रिष्टा is related to them only, not to this female, ठीक है? समझाया इस डाइग्राम से, फिर समझाती मैं आपको. देखिए, अगर ये जो pre-diseased है, ये जो child है, under section 16 protected है, तो इनका relationship है with their mother, तो ये अपनी female के साथ इनका personal relationship है. further, अगर ये legitimate, अगर ये भी, मतलब इनकी शादी भी void थी, और ये इनका बर्त हुआ इस वाली marriage से, void marriage से, under section 16 protected है, then they are connected to their mother or their father. इनका आगे वाली branches से कोई भी relationship, यानि कि ये दोनों का relationship सिर्फ अपनी mother से है, इनके आगे वाली further branches का कोई भी relationship नहीं है, ऐसी उनके बच्चों का है, अगर ये भी under section 16 वाली category के अंदर fall करे है, तो इनका personal relationship सिर्फ अपने parents से है, ठीक है, इस से नहीं, ठीक है, उनका ये कहने का मतलब है, ये जो बच्चे हैं, अगर section 16 से हुआ है, तो इनका personal relationship है with their mother, not आगे की generations का, ठीक है, इतनी सी बात है, इसको आप वीद करोगे over the time, ठीक है, पहले वले lectures के अंदर भी हमने ये concept किया है, बार बा, ठीक है, ऐसा मत सोचना कि ये खाली female में हो रहा है, ऐसा male में भी हो रहा था, ठीक है, ऐसा हर जगा होगा, जहां पे भी under section 16 वाली बात आ जाएगी न, तो वो जो बच्चा है, उसका personal relationship सिर्फ अपने parents से होगा फर्दर आगे वली बांचिस का कोई भी relationship नहीं होगा उसके grand parents से, ठीक है, आगे वली बांचिस में भी यही rule फॉल होगा, कि अगर वो बच्चे है, खुद हो under section 16 में protected है, तो उनका relationship भी सिर्फ अपने मातापिता से होगा, mother and father से होगा, उपर वली बांचिस से कोही नहीं हो अगर वो under section 16 वाली category में fall करते है, ठीक है, I hope यह वाला point अब बहुत अच्छे से clear होगा, ठीक है, अच्छा, हमने बात कली son की, daughter की, son and daughter of free deceased daughter, और son की, ठीक है, अब रहा गए husband, यहाँ पर कौन से husband की बात की गई है, obviously, जो divorced नहीं हो, ठीक है, जो legally wedded husband थे, legally wedded husband थे, उनकी बात हो रही है यहाँ ठीक है, divorce वाले जो husband है, वो नहीं आएंगे, right, void वाले भी नहीं आएंगे, voidable वाले आ सकते हैं, जब तक उन्होंने declare नहीं कर आई है, क्योंकि वो तो valid ही रहती है, जब तक declare नहीं कर रहा हो, ठ तो simple सी बात है, इसके अंदर कि जो husband है, वो कौन सा, legal husband, legally wedded husband, ठीक है, divorce वगेरा, जैसे वो वीडियो में चल रहा था ना, concept, वहीं आपे, अब husband में आ जाएगा, कि भाई, legally wedded जो husband था, वो, divorce वाल husband नहीं, ठीक है, दूसरी बाद, अब आगे चलते हैं, husband के hairs थे, फिर उसके बाद, mother and father आ जाते हैं, इस point को हम बाद में समझेंगे, ठीक है, कि husband के hairs क्यों बोल रहा है, अभी के लिए बस इतना समझ लो, कि first entry में कोई नहीं है, तो husband की side जो है, देखेंगे, कि husband के hairs हैं कोई, ठीक, फिर आगे third entry आ जाती है, mother and father, ठीक, mother and father, तो इसमें कौन से mother and father की बात की गई है, बताईये, biological and adaptive, ठीक है, कौन कौन included है, यानि की 3rd entry के अंदर, सिर्फ 3rd entry के अंदर mother father में किसको नहीं रखा गया step father and step mother को, ठीक है, तो जो mother और जो father है, adoptive हो सकते हैं, biological हो सकते है, step father और step mother को इसमें exclude करके रखा गया, 3rd entry में उनको include नहीं किया है, ठीक है, यानि की 3rd entry के इसकी बाद करें, female की है, अब यह जो female है, अब यह दोनो legally wedded couple है, valid marriage है, और valid marriage है, तो यह child भी legitimate है, यह child भी legitimate है, तो अगर यह legitimate है, तो दोनों को property जा सकती है, mother को और father को, लेकिन अगर यह child illegitimate है, अगर यह child illegitimate है ना, तो सिर्फ mother को जाएगी, ना, वाइसा वर्सा चलेगा, चिक, मदर को ही जाएगी, क्योंकि मदर में हमने क्या पढ़ा था, मदर के लिए तो legitimate ही रहते हैं, ना, फादर के लिए illegitimate होता है, मदर के लिए legitimate और illegitimate बराबर है, ना, यही पढ़ा था ना, भी हमने, हाँ, जब हमने son and daughter की बात की थी female के, तो यहाँ भी एक हिसाप से उसका वाइसा वर्सा concept ही है, कि बहुत मदर के लिए जो illegitimate अगर फीमेल होगी, तो मदर को भी property आएगी, ठीक है, तो यह simple सी बात है, अब आगे चले अगर, फोर्थ entry में क्या है और फिफ्थ entry में, ठीक, की बहुत फर्स्ट entry में भी कोई नहीं मिला, सेकिंड एंटरी में भी कोई नहीं है, थर्ड में भी कोई नहीं है, तो फॉर्थ में हम देखेंगे father के hairs हैं क्या, उनको मिल गई, अगर वो भी नहीं तो mother के hairs के पास जाएगी ठीक है अब देखिए लेकिन general rule तो यही है कि हमेशा entry by entry ही जाएगा first को जाएगी फिर second को जाएगी फिर third को जाएगी फोर्ट को जाएगी फिस्ट को जाएगी लेकिन इसका exception है कि कभी कभी हम बीच के entries जो है उसको skip कर सकते हैं क समझा सकते क्या exception है किसी को पता हो तो कि भाई property सीधा first entry में जाने के बाद sona और daughter नहीं है तो सीधा fourth entry में चली गएगी ऐसा हो सकता है मैं मैं फिट falls under subsection 2 हाँ बताईए क्या कहता है subsection 2 की तो बात कर रहे है मैं उसमें डिपेंड कहते है कि वो किस सोर्स से आरही है अगर पादर इन लौ से आरही है या फिर पादर से मताब अब सेक्शिन तू लौस ए सेस कि आप सही बाद वो फादर और मदर तो उसकी बाद वो फिर्स एंट्री के बाद डिरेक्ट बीच के एंट्री स्किपो के वो यह सो फादर के पास जाएगी यानि कि फोर्थ एंट्री już if source of the property is from a husband and father-in-law then after the first entry if there are no heirs present in the first entry then the property will go to the Heirs of the female ठीक है, इपने सी बात क्लियर है, देखिए, फर्स्ट एंट्री में गई वो प्रॉपर्टी, उसका सन है, डॉटर है, हजबन है, तो यही बात खतम हो जाएगी, है ना, लेकिन उसके सन डॉटर है ही नी, सिर्फ और सिर्फ हजबन है, तो क्या होगा, उसका सोर्स देखेंगे प्रॉपर्टी का, कि वो प्रॉपर्टी उसके पस आई कहां से, फॉर से, अगर वो प्रॉपर्टी उसके फादर से उससे आई है, है ना, उसके फादर से आई है, तो वो उधर ही चली जाएगी, यानि कि जहां से प्रॉपर्टी आई है, वो उसी तरफ जाएगी, अगर फ के बीच में जो प्रॉपर्टी है वो डिस्ट्रिब्यूट हो जाएगी यह तो सिंपल सी बात है इतना सा पॉइंट क्लियर है तो इसमें बेसिकली सोर्स देखा जाएगा ठीक है इट इस जनरल रूल की एंट्री बाइंट्री चलेंगे पर वहीं सब सेक्शन टू और फिफ्टीन में यह भी कहा है कि हम सोर्स को भी देख सकते हैं प्रॉपर्टी के अगर इसके अंदर दॉटर संडॉटर है ही नहीं तो हम सोर्स देखेंगे प्रॉपर्टी अगर फादर से आई है तो यहां पर फॉर्थ एंट्री में चली जाएगी इनको स्किप करते हुए ठीक है कि फादर के हेर्स के पास जाएगी अगर मदर की साइड से प्रॉपर्टी उसे आई थी तो मदर की हेर्स के पास चली जाएगी यह बीच के skip हो जाएंगे, ठीक है, ऐसे आपका source देखा जाएगा, बहुत simple सा concept ही, ठीक है, चलिए, तो female का जो था, यह काफी जदा असान था as compared to the male, ठीक है, male वाले के अंदर class 1, class 2, then agnate, then cognate, ठीक है, उसके comparison में जो female succession है, female interstate succession है, यह काफी जदा simple था, ठीक है, अब कुछ छोटे-छोटे concept हैं, कुछ छोटे-छोटे concept हैं, जो रहे गए हैं, जैसे section 19, यह तो आप लोग भी मुझे बता सकते हैं, बताइए section 19 क्या गहता है, बता सकते हैं, या मिनी बताईए, माम, टू successors, अफ़ प्रपर्टी दिवाल्स अपन टू successors, थें यह दे विल टेक प्रपर्टी पर कैपिता, मीन्स इन इक्वल शेर, देखिये, common and joint tenant, मुझे थोड़ा पढ़ना होगा, चलिए, देखिये, son, son, और daughter, ठीख, son, son, daughter, अब देखिये, अगर इन्हें पर कैपिता जो इनकी शेर्स हैं, वो कितने होगे? 1 by 3 each, तो यह क्ये है? पर कैपिता, ठीक है? और further, जब इनका शेर इनके आगे वाली प्रांचे में, अगर जब डिस्टिब्यूट हो जाता है, तो इनके शेर्स कितने हो जाते हैं? पर strips हो जाते हैं, ठीक है? पर strips हो जाते हैं, इतनी सी बात है इसके अंदर, although इसके अंदर और tenant in common है tenant, joint tenant भी है but that is not important, important although ये भी नहीं था per capita per strips, ठीक है but skip नहीं किया, although पता चलिए आपको क्या होता है 20 बहुत जादे important है section 20 ठीक है, ये आपको समझने में भी असानी होगी, क्योंकि जब हमने partition देखा था, उसमें भी हमने देखा था right of, बताईए किसकी बात कर रही है, किसके right की बात कर रही है child in room हम तो क्या concept है ये आपर वही partition वाला same concept है yes बताईए थोड़े explain कीजिये maam, when the succession opens, the child is in womb and subsequently he is born alive that is the main condition okay, देखे and he will also succeed देखे पहली बात तो, कि जब इसकी death हो रही थी इसकी death हुई, तो इसकी जो wife थी, ये pregnant थी ठीक है, और ये alive born हुआ, कि जो child था, ये alive born हुआ ठीक है, तो फिर, जब अगर ये womb में है देखे, पहले तो problem होती थी है ना, चलिए उसको छोड़िया आपको partition वाले में, although मैं समझा चुकियो अभी confused नहीं हो ना simple सी बात समझो, जब PK death हुई, उसकी wife जो है pregnant थी, उसकी womb में जो है child था ठीक है, उसकी womb में child था और उसका birth हो जाता है alive तो जब वो बच्चा womb में होता है और succession हो रही है तो हम उसका share निकाल देंगे हम उसका share निकाल देंगे जब वो बच्चा womb में है तो अगर succession हो रही है तो हम उसका share निकाल देंगे लेकिन इधर हमने बात की कि जब यह alive, इसका birth होता है. अगर यह इसका birth नहीं होता, four से कोई miss happening हो जाती है, तब क्या होगा, इसका share तो हमने reserve किया हुआ है न, पर कोई miss happening हो गई. तो फिर क्या होगा? Mom, it will be divided among the remaining. इसका जो share है miss happening हो गई, इसका birth नहीं हुआ चाइल का, तो फिर जो hairs है, उन्हें further division हो जाएगा, जो remaining hairs है, उसमें ही further division हो जाएगा, ठीक है, ठीक, तो important बात है ये है, कि जब इसकी death हुई, तब W pregnant होनी चाहिए, at the time of the death of P, जो interstate की death हुई है, ठीक है, दूसरी बात, alive अगर हुआ है, तो ठीक है, ठीक है, अगर हमने reserve करके नहीं रखा उसका share, तो वो child भी open करा सकता है, succession को, ठीक है, अब आते हैं 20 पे, sorry 21, 20 हमने किया, 21 पे आते है, 21 क्या कहते हैं, इता सकते हैं, Ma'am, if two persons died together, then it is a presumption with respect to the fact that who survives whom? Explain की जे से किसी example से, Ma'am, suppose A and B both are brothers and they died in car accident, exact time of death of both of them cannot be anticipated, then it will be deemed that whoever was the younger, suppose B was the younger one, he will be deemed as, have we survived, that he survived, ठीक है, तो बाक्यों के लिए भी मैं सजाती हूं, for a simple example देकर, यामिन वालाई ग्जांपल मैं सम्झाती हूं, इस दो brothers है, A and B, ठीक है, इनकी for say, किसी accident तोगेरा में death हो गई है, ठीक है, या तो इनका time पता चल जाए death का, है ना, तो तो हमें presumption लगाने की जुरत ही नहीं है, कि किसकी death पहले हूई, किसकी बाद पता चल जाते है ना, डॉक्टर सोगेर से, कि A का इस time पर death हूई, अगर पता लग रहा है उनकी time का, time of the death, तो फिर हमको तो presumption यूज़ करने की जुरत है नहीं 21 की, presumption हम कहां यूज़ करेंगे, जब हमें इनके death का time भी पता नहीं चल रहा, और इनकी A की साथ simultaneously इनकी death हूई है, तो हम presumption लगाएंगे section 21 का, हम ये मानेंगे कि जो elder था, उसकी death पहले हुई है, और जो younger है, वो उस time पर survive कर रहा था, तो हम इसमें presumption लगा लगा लेंगे, जो elder है, उसकी death पहले हुई है, और जो younger है, वो survive कर रहा है, ठीक है, बहुत simple सी बात है, ठीक है, अब जो important है, वो है 22, 2, right of preemption, right of preemption होता क्या है, right of preemption क्या होता है, explain कीजिये कोई, raise कीजिये, hand अगर किसी, बोलिये, A, B and C, they are co-share-ers, and A want, property is still joint, A want to sell his share, then B and C, has a preferential right to ask A, that instead of selling it to some outsider, sell it to us, ठीक है, ठीक है, लेकिन, ये तो हो गई first, सभी को बाकी सबको समझ आया, preferential right देंगे हम, बाकी जो, for example, यामिनी ने जो example दिया, देखो, screen पे भी आप यही example ले सकते हो, A, B, C, ठीक है, फ़र से ये brothers है, अब A को जो अपना share है, वो sell करना है, तो instead of selling it to the outsider, B और C के पास, पहले preferential right रहेगा, that if they want to buy the share of A, they can buy the share of A, simple concept है, लिकिन यहां पे अगर court का जो है, court का रोल आ गया, तब क्या होगा, court ने अगर कोई consideration फिक्स कर दी है, माम, then B and C are obliged to pay that consideration, if they don't agree to it, then they can't claim the right of preemption, ठीक है, और दूसरी बात, बहुत सारे जो हैं, B है, C है, D है, E है, अब इन सब को चीहे, एक अशे है, तो किसको मिलेगा? माम, जो सबसे जादा पैसे देगा, ठीक है, जो सबसे जादा पैसे देगा, उसे ही मिलेगा, हाँ, यही लिखा है, ठीक है, तो यह सिंपल सा कॉनसेप्ट है, कि भाई, किसी बाहर वाले को बेचने से अच्छा, तुम हमें ही दे दो अपना शे, ठीक है, और अगर बहुत सारे, B, C, D, E, B, C, D, E, बहुत सारे है, तो भाई, आपस में जगडा वह रहा है, कौन लेगा, कौन लेगा, तो वही मिलेगा, जो जादा पैसे देगा, उसे, जो जादा कंसिट्रेशन देगा, उसे ही मिलेगा, तो यह प्रियम्शन है, ठीक है, राइट ओफ प्रियम्शन, ठीक है, तो इस पर आप अपना शॉर्ट नोट अगेरा भी प्रिपेर कर सकते हो, इन यार नोट, ठीक है, क्योंकि यह बहुत इंपॉर्टन एक टॉपिक है, ठीक है, शॉर्ट नोट टाइप में पूछ लिया जाते है, अब चलते है 23 पे, अब चलते है 23 पे, मुझे डाउट है, मैं इन एक बात बोले कि उनका A और B C का जॉइंट है प्रोपर्टी, तब ही यह राइट अराइज होगा, या पिर अगर उनकी प्रोपर्टी सपरेट यह तो भी राइट है, अगर उनकी प्रोपर्टी सब देखिए, एक और एक्जांपल देती हूँ, A, B and C, ठीक है, जॉइंट है तब भी देखिए, इनकी प्रोपर्टी एड्जेसंट है, ठीक है, इनकी प्रोपर्टी एड्जेसंट है, ठीक है, ऐसर है तो थे, कि property adjacent है तो क्या है ना कि B अपनी जो यह वाली property है यह sell करना चाहता है तो preferential right A और C को मिलेगा ठीक है preferential right A और C को मिलेगा इनकी adjacent property ठीक है अब that means कि division हो गया था उनकी property का partition हो उनका share तो उन्हें पता है ना कभी तो वह sell कर रहा है partition नहीं होता तो कैसे sell करता अपना हिस्सा जो है अगर 20 situation में कि partition property का अगर तो भी right है और अगर property joint है तो भी right है property अगर joint है देखिए दो concept है फॉर से वह एक ही घर के अंदर रहे रहे हैं एक ही घर के अंदर वो रहे रहे हैं चलिए इसको बाद में समझते हैं पहले 23 समझते हैं यह बात करते है ड्वेलिंग हाउस की से आपसको समझ आ जा जाए है ड्वेलिंग हाउस के अंदर क्या 23 के अंदर क्या चीज थी बता सकते है कोई है तो बताइए यह मिन हमेर ड्वेलिंग आउस के partition से रिलेटेट था कि अगर एक property ऐसी है joint property joint Hindu family property ऐसी है जिसमें की अगर जाप क्योंकि हमें पते की पहले विबमन को right निए says right to seek partition अगर दूसरी male heirs अगर partition seek करेंगे then only she will get her share in the partition ठीक है तर प्रीविय्स अक्षिन मुम्हीर्टे से ठीके धर जेमॉर्टेसिर लिगरे वो फिमेल यह रहे हैं ऑर एक्षिमेल रहे हैं तो मैम तो एक्षिन केहां र पारिष घीक कि एप जैसे family अगर रहती है, for example, यह बॉक्सडरॉ केस को consider गरों की एक flat, इक property है, आपने देखाओगा family है की घर में रहती है, ना, brothers रहे हैं, दो, तीन, Hindu joint family है, ना, रहे रहे हैं, ठीक है, और उसमें female भी रहे है, ना, तो क्या था, यह जो dwelling house है, उसका अब partition करने के लिए इसमें लगा रखी थी, ठीक है, अब देखे, यह हिस्सा है, यही बट जाएगा, अगर घर है, वो ही बट जाएगा, तो रहेंगे का लोग, एक तरीके से joint family को protect करने की कोशिश की गई थी, कि भई, आप अपने, जो है, right enjoy कर सकते हो, रह सकते हो, dwelling house में, आप unmarried हो, जब तक रह सक ली थी, उसको protect करने के लिए, क्योंकि भई, सब लोग उस घर में रह रहे हैं, यह partition होगा, sell हो जाएगी, प्रॉप्टी वो कहा रहे हो, तो basically उसको protect करने के लिए रखा गया था, लेकिन अब यह नहीं है, यह repeal हो चुका है, 2005 में, क्योंकि अब मैंने आपको बताया कि female का अब ही एक absolute right है, वो dwelling house के अंदर भी partition जो है, claim भी गर सकती है, तो absolute right आ गया, तो 23 जो है, यह हट चुका है, although जो पहले था, वो यही ता dwelling house को protect करने के लिए, क्योंकि एक ही घर में रह रहे हैं हो, तो फिर वो भई कहां रहे हैं, तो उसको protect करने के लिए section 23 डाला गया था, अब यह नहीं है, confuse मत होना, बट मैं आपको समझाना चाहती थी concept तो इसलिए मैं आपको यह बताया, ठीक है, अब देखे हम बार बार बात कर रहे हैं, male की, female की, उनको property मिलेगी, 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 हो सकता है, अब crime patrol का scene दिमाग मेला, हो सकता है, अब यह किसी को जान that person will be disqualified from inheritance, good Amini, बाकी सब जो है, वो भी respond कीजे भई, अच्छा, ठीक है, okay, I saw that, चलिए, okay, यामिनी, यह वाला जो exception है, यह कहां दे रखाया है, मम 25, ठीक है, क्या कहता है, कि जो murderer है, जो murderer है, वो disqualified है, ठीक है, लेकिन यह एक और बात कह रहा है, कि कोई person, जैसे यह father है, अभी तो disease निया मारा निया अभी से, अभी यह father है, है ना, एक तो इसका बेटा हा, खुद murder कर रहा है, है ना, तो यह S जो है, disqualified हो जाएगा, जैसे अभी तो इसका बेट कर रहा है, कि मार, मार, मेर फादर को मारते हैं, ना, कि भई, किसी और को भी तो भी तो इसका बेट कि अपने फादर को मानने के लिए, तब के S डिस्कॉलिफाइड होगा, तो चाहें यह murder हो, abetter हो, that doesn't matter, पर यह सब चीज़े कर रहा है, तो यह डिस्कॉलिफाइड है, जब बटवारा होगा ना, F की प्रॉपर्टी में है, तो हम इसको कुछ नहीं देंगे, बाकी सब जो है, जो बाकी सब संस हैं, और जो हायर्स हैं, जो क्लास्स हैं, उनके हिसाब से, डिवाइड हो जाया, ठीक है, तो यह तो सिंपल सा है, लेकिन कर अचुछ की बात कर, बॉ木 जो फिर से यह P है, यह कॉट परसन है, यह P का सन है और इसने अपने अपको पन्वोर्ट कर लिया है, ठीक है, इसने अपने आपको, convert कर लिया है, मुस्लिम में, ठीक है, तो जो इसके आगे, जो further branches है, ठीक है, इसने अपने आपको convert किया मुस्लिम, और फिर इसने शादी कर ली, और फिर इसको S1 और S2, दो संस हुए, तो अब ये इसकी property में claim नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये किसके child है, ये हैं convert descendants के, ठीक, convert के descendants हैं ये, तो इसलिए ये disqualified है, समझाया, देखिए, S ने अपने आपको मुस्लिम में convert किया, उसके बाद शादी कर ली, तो उसके बाद S1 और S2 हुए, ठीक है, अब ये 26 इसको disqualify नहीं कर रहा, ये 26 इसके descendants को disqualify कर रहा है, S1 और S2 को, ठीक है, लेकिन मेरे को एक और बात बताईए, आप, जिसे ये P है, P की 1st December 2020 को death हुए, ठीक है, example इस सेम, कि S ने convert किया, खुद को मुस्लिम में, S ने convert किया, खुद को मुस्लिम में, फिर इसकी शादी हो गई, तो फिर इसके दो चाइल हुए, S1, S2, लेकिन इन दोनों ने, इन दोनों ने अपने आपको, इन दोनों ने अपने आपको इस 1st December से पहले ही, यानि कि, for example, August में ही, August में ही, या December से कभी भी पहले, इनों ने अपने आपको हिंदू में कनवर्ट कराते हैं, फिर subsequently क्या हुआ, 1st December को 2020 में, जब यह हिंदू में कनवर्ट हो गए, तो उसके बाद भी की डेथ हो गई, तो फिर क्या होगा? तो देखिए, इसमें ज़्याद कॉंपलेक्स ना करते हुए, मैं आपको सिंपल चीज बताती हुँ, जब पी के डेथ होगी, तब देखा जाएगा कि भाई, यह हिंदू थे, या मुस्क्लिन थे, अगर पी के डेथ के वाग, अगर यह हिंदू है, यानि कि उससे पहले यह तो भाई, इनको मिलेगा कुछ, अदर्वाइस, यह अगर नहीं है हिंदू, तो यह डिस्कौलिफाइड है, और याद रखना कि यह इसके सन की बात नहीं कर रहा, इसके सन के आगे ब्रांचिस की बात कर रहा है, 26, ठीक है, अब देखो, यह तो हमने अलग-अलग तरीके के disqualifications देखे, 27 के कहता है, माम, हरशना is asking for the permission to join in, यह लोग लेट आते हैं, बीच-बीच में आते हैं, मेरे को यह सब देखना वड़ता है, चलिए, ठीक है, 27 कॉंटिन्यू कीजिए, काथी, 27, हाँ, अभी तक हमने देखा 25, 26, जो disqualifications की बात करता है, देखे, अब यह लोग disqualify हो गए, तो हम इनको क्या presume करेंगे, जो सक्सेशन में जाएगी प्रॉपर्टी, तो हम इनको क्या presume करेंगे, Baby, Anha, Pre-Diseased, ठीक है? पर एग् adaptsloris, यह इक्जम्पल दात करें, 27 को, क्या आढर्स्टांड करों, 27 को स्मास्टान करें, 27 से बहुत चिर्मपल है, For example, P, which is interstate death, S1, S2, S3. So, tell us about this example, what does 27 mean? Mom, if S1 is falling in disqualification, then it will be deemed that S1's death is before P. Yes, okay. So, we will not do that. We will believe that he has already three diseases, he doesn't exist, he has already died. And the rest of us, we will distribute it properly. Okay, there is another disqualification. Now there is no disqualification, but it happens. So, which is disqualification? Disease Deformity. Okay. तो अगर, जैसे हमने murderer को तो बोला disqualified है, ठीक है? किसी converts की, जो converts हो गए है, other religion के अंदर, तो उनकी जो branches है, वो भी दूसरे religion की है, तो वो disqualified है. लेकिन अगर किसी हाज को कोई defect है, कोई disease है, तो वो disqualified अब नहीं है. ठीक है? It is not a disqualification. उसको उसका share मिलेगा ही, मिलेगा. देखिए, अब कोई भी नहीं है. Class 1 भी नहीं है, Class 2 भी नहीं है, Agnate नहीं है, Cognate नहीं है. ऐसे ही females की, पांचों की, पांचों entry में से कोई भी नहीं है. तो फिर क्या होगा? Mom, repeat the question please. कोई भी नहीं है. For example, P जो male है, interstate उसकी death हुई है. Class 1 में हमने देखा कोई नहीं है. Class 2 में हमने देखा कोई नहीं है. Agnate और Cognate भी नहीं है, तो क्या होगा? Then property will go to the government, ST. Okay, ST, यानि की government के पास चली जाएगी. यही कहता है, 29. Estete का यानि की मतलब है government. ठीक है, देखा ना हमने कोई भी है नहीं भाई, दूर दूर तक कांदान में, Class 1 है, Class 2 नहीं है. Agnate, Cognate, सब देखे ऐसी. हमने females की भी पांचों entry में से सब देख लिया, कोई भी नहीं है, ना माता की साइड के hairs है, ना पिता की साइड के hairs है, ना in-laws, husband की साइड के hairs भी कोई भी नहीं है, तो estate में चली जाएगी वह property. अब देखे हमने इतना पूरा बड़ा act पड़ा, किस चीज के कारण हुआ, क्यूंकि भाई, will नहीं थी, है ना, property की will नहीं थी. तो अगर will होती, तो क्या होता? Will होती, तो क्या होता? Testamentary succession. Testamentary succession हो जाता, काम असान हो जाता, भाई, जो succession, जो act हो लगाने की सुरत नहीं पड़ा. ठीक है, तो 30 भाई बात कर है, जो हमने starting में defines पड़ी थी, कि भाई, Testamentary succession, for example, अगर will है, तो directly will है, उसकी separate property, तो चली जाएगी, और 29 के अंदर हमने देखा, कि estate यानि की government के पास चली जाएगी, और 28 के अंदर हमने देखा, कि भाई को disease है, defect है, तो यह अब एक disqualification नहीं है, उसको उसका share निलेगा ही, मिलेगा, और 27 की अगर हम बात करें, तो यह जो सारी disqualifications हमने देखी, तो उसके अंदर बताया है कि जह हो disqualified person है, उसको हम मान के चलेंगे, वो pre-diseased है, जो interstate की death हुई है, उससे हम पहले ही मान के चलेंगे, कि उससे पहले ही वो pre-diseased है, ठीक है? So students, this was all about the Hindu succession app, right? I hope आप सबको बहुत अच्छे से clear हो गया होगा, from next lecture we'll start Muslim law.